Hey guys, what's up? कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आज के इस अमेजिंग से सेशन में। वन शॉट रिविजनरी सीरीज में इनकम टैक्स हम लोगों का कंप्लीट हो चुका है और GST की रिविजनरी सीरीज आज से स्टार्ट हो रही है। Today is the first session और आज जो टॉपिक्स हम लोग कवर करेंगे वो होगा supply under GST, charge under GST, composition levy, place of supply, exemptions and time of supply. तो छह टॉपिक्स हम लोग यहां पर कवर करने वाले हैं, बहुत मजा आएगा। Notes आप लोग वीडियो में दिए हुए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर सकते हो। ये हम लोगों का आगे का रिविजनरी शेड्यूल है, इसको आप लोग अपने स्क्रीन पर देख सकते हो, जिससे अगर आप लोगों को आगे की कुछ प्लानिंग करनी हो कि पहले से रिवाइज वगैरह करके आना हो तो आप लोग उसके हिसाब से अपना शेड्यूल बना सकते हो। स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी अनाउंसमेंट आपके जूनियर्स के लिए। अगर आप किसी जूनियर को जानते हो जो CA Foundation दिसंबर 24 की तैयारी करने वाला है तो Ekagrata दो दो बैचेस लेकर आ रहा है। फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल से CA Foundation दिसंबर 24 के बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। अगर आप लाइव ज्वाइन करना चाहते हैं तो you'll get it at 9,999 in which you'll get access to all the educators, right? और अगर आप offline face to face Indore में करना चाहते हो तो the price is 24,999। बाकी डिटेल्स आप लोगों के सामने है। ये अगर आपके कोई भी दूर के रिश्तेदार और छोटे-छोटे भाई बहन या छोटे-छोटे दोस्त या छोटे-छोटे क्रशेस होंगे जिनको आप बताना चाहो तो आप उनके सामने बता सकते हो। ये सारी डिटेल्स आप लोग अपने स्क्रीन पर देख सकते हो। Let's get started. अब सुनो मेरी बात, सप्लाई अंडर GST, राइट? ये एक ऐसा सेक्शन है, सेक्शन नंबर 7, जिसमें इतनी सारी चीजें हैं, इतनी सारी चीजें हैं कि उनको पढ़ते पढ़ते, समझते समझते, दिमाग लगाते लगाते दिमाग खराब ही हो जाता है, राइट? तो अब मैंने आप लोगों का काम आसान किया है और ऐसे आसान किया है कि मैंने एक बहुत बड़ा सा चार्ट बना दिया है, ठीक है? एक कॉम्प्रिहेंसिव चार्ट बना दिया है सेक्शन 7 का कि अगर आप लोगों ने ये वाला चार्ट पढ़ लिया तो आपको इससे रिलेटेड, अब इसके अंदर कई सारे क्लैरिफिकेशंस भी आए, इसके अंदर कई सारे एग्जांपल्स भी आए, बहुत सारी चीजें आई हैं and each of those things have been incorporated in this chart, ठीक है? Each of those things has been incorporated in this chart. आप लोग देख सकते हो बहुत कॉम्प्रिहेंसिव, अभी अभी तो दिखाई भी नहीं दे रहा होगा ये, ठीक है? तो अगर मैं आप लोगों को ओपन करके दिखाऊं तो ये सेक्शन 7, ठीक है? अब सेक्शन 7 के अंदर यहाँ पर आपके पास आता है चार सबसेक्शंस हैं, 1, ठीक, फिर 1A, फिर ये आपका आता है 2 और उसके बाद आता है 3, ठीक है? अब अगर हम लोग 1 पे आते हैं तो 1 का मतलब होता है सप्लाई इंक्लूड्स, सप्लाई इंक्लूड्स के अंदर ए, डबल ए, बी और उसके बाद आता है सी, ठीक है? तो एक एक चीज, जो भी चीज आप लोग सोच सकते हो सेक्शन 7 में जो भी हम लोगों ने पढ़ा हुआ है वो सारी की सारी चीजें यहां पर ऑलरेडी इंक्लूडेड हैं, ठीक है? आओ हम लोग इसका रिविजन स्टार्ट करते हैं, ठीक है? तो सप्लाई के अंदर हम लोग सबसे पहले बात करेंगे सबसेक्शन 1 के बारे में। सप्लाई सबसेक्शन 1 क्या कहता है, सप्लाई में क्या-क्या आता है। सबसेक्शन 1A क्या कहता है कि सप्लाई तो आ गया एज पर सबसेक्शन 1, तो सबसेक्शन 1A बोलता है कि कौन सी वाली सप्लाई को सप्लाई ऑफ गुड्स मानना है और कौन सी वाली सप्लाई को सप्लाई ऑफ सर्विसेज मानना है। फिर सबसेक्शन 2 क्या कहता है कि इन इन चीजों को ना तो सप्लाई ऑफ गुड्स मानना है ना तो सप्लाई ऑफ सर्विसेज मानना है। और सबसेक्शन 3 कहता है कि हमारे पास, सरकार कहती है कि हमारे पास पावर है, हम आगे चलकर कभी भी कुछ भी कर सकते हैं, बेसिकली शॉर्ट में, ठीक है।
हम लोग सबसेक्शन 1 के बारे में बात करने जा रहे हैं, सप्लाई इंक्लूड्स। अब इसके अंदर सबसे पहला जो क्लॉज आता है वो है क्लॉज ए। तो supply includes all forms of supply of goods और सर्विसेज और both such as sale, transfer, barter, exchange, licence, rental, lease, disposal. ठीक है, अब मेरे को आप लोग एक बात बताओ, ये आठ चीजें, क्या ये आठ चीजें सिर्फ एक्सक्लूसिव हैं या आठ चीजें सिर्फ इलस्ट्रेटिव हैं? तो ये आठ चीजें सिर्फ इलस्ट्रेटिव हैं। ठीक है, मेड और agreed to be made by a person, यहां पर पर्सन क्या हो जाता है? टैक्सेबल पर्सन हो जाता है। टैक्सेबल पर्सन मतलब कौन? A person who is liable to be registered under the GST act. तो GST में अगर आपको रजिस्ट्रेशन, GST में अगर आपकी टर्नओवर 40 लाख क्रॉस कर जाती है, अगर आप गुड्स के सप्लायर हो या अगर आप सर्विसेज के सप्लायर हो, तो आपके सर, अगर आपकी टर्नओवर 20 लाख क्रॉस कर जाती है तो you become liable to get yourself registered under GST. फिर आपने रजिस्ट्रेशन कराया हो चाहे ना कराया हो, आप liable to, liable for registration हो गए, and once you are liable for registration आप टैक्सेबल पर्सन में आ गए, और वही टैक्सेबल पर्सन, उसी टैक्सेबल पर्सन के बारे में यहां पर बात की जा रही है। ठीक है, तो मेड और agreed to be made for a consideration, for a consideration in the course or furtherance of business, made or agreed to be made for a consideration in the course or furtherance of business. अब कंसिडरेशन को लेकर यहां पर कई सारी चीजों के बारे में बात की जाएगी। सबसे पहली बात, डिपॉजिट्स। जो सिक्योरिटी डिपॉजिट होता है, क्या उसको कंसिडरेशन माना जाता है? तो द आंसर इज नो। जब तक वो जब तक उस डिपॉजिट को आप अप्लाई नहीं कर लेते एज कंसिडरेशन, तब तक डिपॉजिट को कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा। दूसरा, art work sent to gallery. मैं पेंटर हूं, मैं एक गैलरी में अपना आर्ट वर्क भेज रहा हूं, क्या इसको सप्लाई मान लिया जाएगा? क्या इसमें कोई कंसिडरेशन है? नहीं। कंसिडरेशन कब होगी? जब उस गैलरी से कोई बंदा आकर, कोई अमीर बंदा आकर मेरी पेंटिंग खरीदेगा और मेरे को पैसे देगा, तभी उसको सप्लाई बोला जाएगा। तो this is not considered, not a consideration unless purchased. दूसरा, डोनेशन। अगर मैं डोनेशन देता हूं किसी चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन को, तो उसमें तो कंसिडरेशन तभी मानी जाएगी जब वो चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन मेरे बिजनेस के लिए कोई प्रमोशनल एक्टिविटी करेगी, मतलब there has to be a certain quid pro quo, right. और उसके बाद हमारे पास आता है नो क्लेम बोनस। तो अगर मेरे पास इंश्योरेंस क्लेम है और मैं उसका क्लेम नहीं, मेरे पास इंश्योरेंस है और मैं उसका क्लेम नहीं लेता हूं साल भर के लिए, तो उसके रिन्यूअल पर जो मेरे को डिस्काउंट मिलता है, जिसको हम नो क्लेम बोनस कहते हैं, तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि no claim bonus is a consideration for me not to claim any insurance? The answer is no, क्योंकि कोई ऑब्लिगेशन नहीं रहती है for me to not claim any insurance, right. तो ऑब्लिगेशन एब्सेंट है, तो इसलिए नो क्लेम बोनस को कंसिडरेशन नहीं बोला जाता है। एंड लास्ट अपना आ जाता है in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। तो सेवन वन ए आप लोगों का यहां पर क्लियर हो गया है। सेवन वन डबल ए में बात की जाती है कि अगर कोई अनइनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशंस हैं या बॉडीज हैं जो अपने मेंबर्स को कोई भी गुड्स या सर्विसेज सप्लाई कर रही हैं फॉर अ कंसिडरेशन, उसको भी सप्लाई मान लिया जाएगा। ठीक है, तो याद रखना सबसेक्शन 1 हम लोग कर रहे हैं, दैट इज सप्लाई इंक्लूड्स। अब सप्लाई इंक्लूड्स में क्लॉज ए है, क्लॉज डबल ए है, तो any supply by unincorporated associations और बॉडीज टू देयर मेंबर्स, चाहे गुड्स हो, एयर कंडीशनर्स वगैरह हो, चाहे सर्विसेज हो, कि आपकी बिजली का बिल हम लोग भर देते हैं, इसको सप्लाई मान लिया जाता है। उसके बाद हम आते हैं सेक्शन सेवन वन बी में, जो कि बात करता है इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज के बारे में।
इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज है, फॉर अ कंसिडरेशन है, तो चाहे ये बिजनेस पर्पस हो चाहे बिजनेस पर्पस के लिए नहीं हो, इसको फिर भी सप्लाई मान लिया जाएगा। ठीक है, तो यूजुअली सप्लाई हम कब मानते हैं? जब कंसिडरेशन भी होता है और बिजनेस पर्पस भी होता है। लेकिन ये जो सेवन वन बी है, इसने कहा कि अगर आप सर्विसेज को इंपोर्ट कर रहे हो, import of services not goods, अगर आप सर्विसेज को इंपोर्ट कर रहे हो, कंसिडरेशन दे रहे हो, तो चाहे वो, चाहे वो बिजनेस पर्पस के लिए है चाहे वो बिजनेस पर्पस के लिए नहीं है, उसको हम लोग, उसको हम लोग क्या करेंगे, उसको हम लोग सप्लाई मान लेंगे, उसको हम लोग सप्लाई मान लेंगे। फिर सेवन वन सी, सेवन वन सी बात करता है उन सभी एक्टिविटीज के बारे में जो अगर आपने विदाउट कंसिडरेशन भी अंडरटेक की तब भी उसको सप्लाई मान लिया जाएगा। ठीक है, तो देखो सप्लाई में हम लोग क्या देखते हैं, हम लोग देखते हैं कि कंसिडरेशन होना चाहिए, in the course of furtherance of business होना चाहिए। तो सेवन वन बी ने तो कहा कि whether in the course of furtherance of business और नॉट, ठीक, अगर इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज हो रही है कंसिडरेशन के लिए तो इसको सप्लाई हम मान लेंगे। सेवन वन सी कह रहा है कि भाई एक Schedule 1 है, उसके अंदर चार एक्टिविटीज मेंशन है, ये चार एक्टिविटीज अगर बिना कंसिडरेशन के भी होती हैं तो भी उसको सप्लाई मान लिया जाता है। ठीक है, तो activities in Schedule 1 undertaken without consideration, इसको भी सप्लाई मान लिया जाएगा क्योंकि ये चल के आ रहा है, सब सेक्शन 1 का ही पार्ट चल रहा है। ठीक है, आप लोग देख सकते हो यहाँ पर डार्क में आप लोगों को सब सेक्शन 1 भी दिख रहा है। सब सेक्शन 1 के अंदर सप्लाई इंक्लूड्स है, सप्लाई इंक्लूड्स के अंदर क्लॉज सी है, क्लॉज सी में लिखा हुआ आ रहा है activities in Schedule 1 undertaken without consideration. ठीक है, अब सबसे पहला पैरा जो इसमें है वो है परमानेंट ट्रांसफर या डिस्पोजल। किस चीज का? बिजनेस एसेट्स का, उन बिजनेस एसेट्स का जिन पर आईटीसी आप अवेल कर चुके हो। अगर कोई ऐसे एसेट्स हैं, अगर कोई ऐसे एसेट्स हैं जिन पर आईटीसी आपने अवेल नहीं की है या जिन पर आईटीसी ब्लॉक्ड है और उन बिजनेस एसेट्स को आप ट्रांसफर करते हो, परमानेंटली ट्रांसफर या डिस्पोज ऑफ करते हो विदाउट कंसिडरेशन, तो क्या उसको सप्लाई माना जाएगा? उसको सप्लाई बिल्कुल नहीं माना जाएगा। ठीक है, तो विदाउट कंसिडरेशन परमानेंटली आपने अगर अपने किसी भी बिजनेस एसेट का ट्रांसफर किया या उसका डिस्पोजल किया तो उसको सप्लाई तभी माना जाएगा अगर उस पर आपने आईटीसी क्लेम की हुई है तो। ठीक है, पैरा टू, पैरा टू में बात होती है transactions between related persons and distinct persons as per section 25। तो रिलेटेड पर्संस के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो रिलेटेड पर्संस का मतलब क्या होता है? तो वो लोग रिलेटेड बोले जाते हैं अगर वो एक दूसरे के बिजनेस में एक कंट्रोल वाली पोजीशन होल्ड करके रखते हैं, वो पार्टनर्स हैं, लीगल पार्टनर्स हैं। अगर वो एम्प्लॉयर एम्प्लॉय हैं तो वो रिलेटेड पर्संस हो जाते हैं। लेकिन एम्प्लॉयर एम्प्लॉय के केस में कुछ कंसिडरेशंस हम लोगों को ध्यान में रखनी होंगी। अगर सर्विस दी जा रही है इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट, मैं कहीं पर नौकरी कर रहा हूं तो मैं वहां पर सर्विस दे रहा हूं, वो मेरे को सैलरी दे रहे हैं, तो ये सैलरी जीएसटी के स्कोप से बाहर है। ठीक है, तो सैलरी भी मिलेगी, परक्विजिट भी मिलेगा, सैलरी परक्विजिट दोनों ही चीजें जीएसटी के स्कोप से बाहर है। ठीक है, तो इसको सप्लाई नहीं माना जाएगा। अगर एम्प्लॉयर मुझे गिफ्ट्स देता है, अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को गिफ्ट्स देता है, पचास हजार रुपए तक की मॉनेटरी वैल्यू है तो उसको सप्लाई नहीं माना जाएगा। अगर पचास हजार से ज्यादा की वैल्यू है तो इसको सप्लाई मान लिया जाएगा। ठीक है, ये तो हो गया एम्प्लॉयर एम्प्लॉय। आओ, अगर दो लोग एक दूसरे के बिजनेसेस में सिग्निफिकेंट स्टॉक ओनरशिप कर रहे हैं, यानी 25% या उससे ज्यादा की स्टॉक होल्डिंग है, तो फिर वो बंदा मेरा, वो कंपनी मेरे लिए रिलेटेड पर्सन हो जाएगी। अगर दो लोगों का एक दूसरे के ऊपर डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कंट्रोल है तो ये भी रिलेटेड पर्संस हो जाएंगे। अगर दो लोग किसी थर्ड पार्टी के कंट्रोल में हैं तो ये दो आपस में रिलेटेड पर्संस हो जाएंगे। अगर ये दो लोग मिलकर किसी थर्ड पार्टी को कंट्रोल करते हैं तो ये भी दो लोग आपस में रिलेटेड पर्संस हो जाएंगे। और अगर ये लोग फैमिली मेंबर्स हैं तो भी ये रिलेटेड पर्संस हो जाएंगे। फैमिली मेंबर्स में कौन-कौन लोग आते हैं? स्पाउस और चिल्ड्रन तो हमेशा ही आ जाते हैं, लेकिन पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स और सिबलिंग्स तभी आते हैं अगर वो लोग होलली या मेनली डिपेंडेंट हैं आपके ऊपर तो। ठीक है, तो ये तो हो गई रिलेटेड पर्संस वाली बात। अब distinct persons as per section 25 के बारे में हम लोग यहां पर बात करते हैं। Distinct persons as per section 25 का मतलब क्या है? वो सारी एक ही बिजनेस की वो सभी एस्टैब्लिशमेंट्स जिनका अलग-अलग रजिस्ट्रेशन हुआ हुआ है। तो GST में जो रजिस्ट्रेशन होता है वो स्टेट वाइज रजिस्ट्रेशन होता है और on the basis of PAN होता है। तो मेरे को अगर एक स्टेट में मेरी मल्टीपल एस्टैब्लिशमेंट्स हैं तो मुझे उनमें रजिस्ट्रेशन कराने की कोई जरूरत नहीं होती है, एक रजिस्ट्रेशन काफी है। लेकिन फिर भी अगर मैं चाहूं तो एक स्टेट के अंदर अपनी मल्टीपल एस्टैब्लिशमेंट्स के लिए मैं मल्टीपल रजिस्ट्रेशन ऑब्टेन कर सकता हूं। अगर मैं एक स्टेट के अंदर अपनी मल्टीपल एस्टैब्लिशमेंट्स के लिए एक ही रजिस्ट्रेशन लगता, रखता हूं तो ये सभी एस्टैब्लिशमेंट्स आपस में रिलेटेड पर्संस नहीं, डिस्टिंक्ट पर्संस नहीं कहलाएंगी। लेकिन अगर एक ही स्टेट के अंदर मैं अपनी मल्टीपल एस्टैब्लिशमेंट्स के लिए मल्टीपल रजिस्ट्रेशंस भी ले लेता हूं तो ये सभी एस्टैब्लिशमेंट्स एक स्टेट में होते हुए भी डिस्टिंक्ट पर्संस कहलाएंगी। शॉर्ट में बोलूं तो अगर अलग-अलग रजिस्ट्रेशंस हैं, अगर अलग-अलग रजिस्ट्रेशंस हैं तो ऑर्गेनाइज, तो एंटिटी, तो वो जो एस्टैब्लिशमेंट्स हैं वो डिस्टिंक्ट पर्संस कहलाती हैं। ठीक है, अगर मान लो मेरे पास अलग-अलग स्टेट्स में एस्टैब्लिशमेंट्स हैं, एक ब्रांच उत्तर प्रदेश में, दूसरी ब्रांच कर्नाटका में है, तो उत्तर प्रदेश वाली ब्रांच अगर रजिस्टर्ड है, कर्नाटका वाली branch even if it is not registered, फिर भी ये उत्तर प्रदेश और कर्नाटका वाली ब्रांचेस डिस्टिंक्ट पर्संस कहलाएंगी, डिस्टिंक्ट एस्टैब्लिशमेंट्स कहलाएंगी। 25(4 क्या कहता है कि हर registration whether in one और मल्टीपल स्टेट्स उसको हम लोग डिस्टिंक्ट पर्सन बोलेंगे अगर वो रजिस्टर्ड है तो। ठीक है, एवरी रजिस्ट्रेशन, ध्यान देना, every registration, each registration whether in one और multiple states is treated as a distinct person. 25(5 क्या कहता है, establishments in different states are treated as belonging to distinct persons. एक रजिस्टर्ड है, दूसरी रजिस्टर्ड नहीं है, तो भी उनको डिस्टिंक्ट पर्संस माना जाएगा। अब इसके अंदर दो केसेस हमारे आ जाते हैं। एक तो आता है कि अगर रजिस्टर्ड रेस्टोरेंट है, ठीक है, रजिस्टर्ड रेस्टोरेंट है एक स्टेट में, महाराष्ट्र में रजिस्टर्ड रेस्टोरेंट है और उत्तराखंड में एक अनरजिस्टर्ड लिकर शॉप है, ठीक है, तो रजिस्टर्ड रेस्टोरेंट, रेस्टोरेंट महाराष्ट्र से अगर उत्तराखंड में कोई सप्लाई दी जाएगी तो उसको, उसको सप्लाई माना जाएगा या नहीं माना जाएगा। ठीक है, लिकर शॉप उत्तराखंड में है, लिकर शॉप उत्तराखंड में है, लिकर शॉप का रजिस्ट्रेशन कराने की कोई जरूरत ही नहीं है। ठीक है, तो इसको फिर भी सप्लाई माना जाएगा क्योंकि हम लोगों ने बात की एक ही कंपनी की दो एस्टैब्लिशमेंट्स हैं, एक स्टेट में रजिस्टर्ड है, दूसरे स्टेट में रजिस्टर्ड नहीं भी है, तब भी इनको डिस्टिंक्ट एस्टैब्लिशमेंट्स मान लिया जाएगा। दूसरा, स्टॉक ट्रांसफर्स, अगर एक ब्रांच अपनी एक कंपनी में एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच पे आप स्टॉक को ट्रांसफर कर रहे हो विदाउट कंसिडरेशन, तो फिर क्या होगा? अगर इन ब्रांचेस के सेपरेट GST रजिस्ट्रेशंस हैं तब तो सप्लाई मान लिया जाएगा, क्योंकि ट्रांजैक्शन बिटवीन डिस्टिंक्ट पर्संस हो जाएगा वो। लेकिन अगर सेम ब्रांचेस, सेम स्टेट के अंदर ब्रांचेस हैं और उस स्टेट का एक ही रजिस्ट्रेशन है, मतलब हर ब्रांच का अलग-अलग रजिस्ट्रेशन नहीं है, तो इसको सप्लाई नहीं माना जाएगा, तो इसको सप्लाई नहीं माना जाएगा। इससे हमारा पैरा 2 कंप्लीट हो गया, transactions between related persons and distinct persons between, uh, distinct persons as per section 25। अगर ये विदाउट कंसिडरेशन, uh, uh, ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं फिर भी उसको सप्लाई मान लिया जाएगा। पैरा 3 बात करता है प्रिंसिपल टू एजेंट और वाइस वर्सा, और ये बात करता है सप्लाई ऑफ गुड्स के बारे में, ठीक है। ये बात करता है सिंपली सप्लाई ऑफ गुड्स के बारे में। तो अगर प्रिंसिपल ने एजेंट को सप्लाई ऑफ गुड्स किया विदाउट कंसिडरेशन और एजेंट ने आगे प्रिंसिपल के बिहाफ पर बेचा, या फिर एजेंट ने प्रिंसिपल के बिहाफ पर गुड्स खरीदे और एजेंट ने प्रिंसिपल को उन गुड्स को भेजा विदाउट कंसिडरेशन, तो इसको सप्लाई माना जाएगा या नहीं माना जाएगा, ये हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सोल क्राइटेरिया डिसाइडिंग, uh, डिसाइडिंग फैक्टर जो होता है वो ये होता है कि जो इनवॉइस है वो एजेंट के नाम पर है या नहीं। अगर इनवॉइस एजेंट के नाम पे है तब तो ये सप्लाई है, मतलब जो प्रिंसिपल ने एजेंट को भेजा वो भी सप्लाई था, even if it was without consideration, ठीक है। लेकिन अगर, अगर एजेंट के नाम पर बिल नहीं है तो प्रिंसिपल ने एजेंट को अगर बिना कंसिडरेशन के सामान भेजा तो उसको सप्लाई नहीं माना जाएगा, ठीक है। अब यहां पर एक डेल क्रेडिट एजेंट का केस है जिसको हम लोग यहां पर समझते हैं। तो डेल क्रेडिट एजेंट बेसिकली होता क्या है, एक ऐसा एजेंट होता है जो, अ, अपने प्रिंसिपल को गारंटी करता है कि अगर बायर से माल, अ, अगर बायर से पैसा नहीं आया तो उसकी भरपाई मैं आपको करूंगा, ठीक है। तो डेल क्रेडिट एजेंट और बाकी एजेंट्स में क्या फर्क होता है, डेल क्रेडिट एजेंट ये इंश्योर करता है अपने प्रिंसिपल को कि आप बिल्कुल चिंता मत करिए, मैं आपके बिहाफ पर माल बेच रहा हूं, अगर कहीं से किसी कस्टमर से पैसा नहीं मिला तो उसकी भरपाई मैं अपने जेब से आपको कर दूंगा, ठीक है। अब डेल क्रेडिट एजेंट भी पैरा 3 ऑफ Schedule 1 के हिसाब से एजेंट माना जाएगा या नहीं माना जाएगा, ये फिर से डिपेंड उसी पर करेगा कि ये डेल क्रेडिट एजेंट इनवॉइस अपने नाम पर बना रहा है या प्रिंसिपल के नाम पर बना रहा है। अगर ये डेल क्रेडिट एजेंट इनवॉइस अपने नाम पर बना रहा है तब तो ये पैरा 3 Schedule 1 के हिसाब से एजेंट है, अदरवाइज ये पैरा 3 Schedule 1 के हिसाब से एजेंट नहीं है, ठीक है। अब सुनो, अगर ये पैरा 3 Schedule 1 के हिसाब से एजेंट नहीं है, अगर ये पैरा 3 Schedule 1 के हिसाब से एजेंट नहीं है और ये रेसिपिएंट को, ये रेसिपिएंट को, तीन पार्टीज है ना, प्रिंसिपल, एजेंट और रेसिपिएंट, ठीक है। प्रिंसिपल एजेंट को भेज रहा है, एजेंट रेसिपिएंट को बेच रहा है, राइट। तो अगर ये जो एजेंट है ये पैरा 3 Schedule 1 वाला एजेंट नहीं है, मतलब ये अपने नाम पर बिल नहीं बना रहा है, ठीक है, और ये बंदा रेसिपिएंट है, इसने क्या किया, एजेंट ने क्या किया, डेल क्रेडिट एजेंट ने इसको एक शॉर्ट टर्म लोन दे दिया, इसको शॉर्ट टर्म लोन दे दिया। तो अब क्या ये इससे इंटरेस्ट कलेक्ट करेगा? बिल्कुल, रेसिपिएंट से इंटरेस्ट मिलेगा। क्या ये इंटरेस्ट गुड्स की वैल्यू को अफेक्ट करेगा? तो the answer is not at all, ठीक है। ये सेपरेट, ये सेपरेट सप्लाई माना जाएगा। डीसीए ने जो रेसिपिएंट को शॉर्ट टर्म लोन दिया वो एक सेपरेट सप्लाई माना जाएगा और ये गुड्स की वैल्यू को अफेक्ट नहीं होगा, ठीक है, नहीं करेगा। लेकिन अगर मान लो डीसीए एक एजेंट है as per para 3 of schedule 1, अब as per para 3 of schedule 1 क्या एजेंट होने का मतलब क्या हुआ कि डीसीए ने अपने नाम पर इनवॉइस बनाई, ठीक है। फिर से तीन लोग हैं, principal, agent, del credit agent और रेसिपिएंट। अब अगर डीसीए ने इसको रेसिपिएंट को शॉर्ट टर्म लोन दिया तो जो भी इंटरेस्ट चार्ज होगा वो इंटरेस्ट गुड्स की वैल्यू में ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो interest charge by DCA is included in the value of goods supplied by the DCA to the recipient, ठीक है। ये हो गया डेल क्रेडिट एजेंट वाला। पैरा 3 हमारा यहां पर आकर कंप्लीट हो जाता है। Para four, para four, para four, para four, अरे पैरा 4 भी तो है भाई, कहां गया पैरा 4? ये रहा पैरा 4, ठीक है। पैरा 4, पैरा 4 में क्या चीज है, तुम जाओ यार, हाँ पैरा 4 में क्या चीज है? पैरा 4 है इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज। अगर आप सर्विसेज को इंपोर्ट कर रहे हो विदाउट कंसिडरेशन, ऑफ कोर्स, क्योंकि हम लोग Schedule 1 में चल रहे हैं तो Schedule 1 में ऑफ कोर्स विदाउट कंसिडरेशन वाली बात हो रही है। तो अगर इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज हो रही है विदाउट कंसिडरेशन हो रही है, कहां से हो रही है? या तो रिलेटेड पर्सन से हो रही है या तो अपनी ही कंपनी की डिस्टिंक्ट एस्टैब्लिशमेंट से हो रही है, इन the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस हो रही है, तो इसको भी सप्लाई मान लिया जाएगा, ठीक है। तो इंपोर्ट ऑफ सर्विस से लेकर एक तो सेवन वन बी था, सेवन वन बी कहता है कि अगर आपने इंपोर्ट की सर्विस कंसिडरेशन दी तो चाहे वो बिजनेस के लिए हो चाहे बिजनेस के लिए नहीं हो, उसको सप्लाई माना जाएगा। जो पैरा 4 ऑफ Schedule 1 है वो क्या कहता है कि अगर आपने सर्विसेज को इंपोर्ट किया, कंसिडरेशन नहीं दी, बिजनेस पर्पस होना चाहिए। अब इंपोर्ट कहां से किया, या तो रिलेटेड पर्सन से किया या तो distinct establishment of the same company से किया, तो ये सप्लाई माना जाएगा, अदरवाइज ये सप्लाई नहीं माना जाएगा, ठीक है। तो सेक्शन 7 का सब सेक्शन 1 यानी सप्लाई इंक्लूड्स, उसके चारों क्लॉजेस हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, ए, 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 बी और सी, ठीक है। I hope आप लोगों को मजा आ रहा होगा। आओ हम लोग आ जाते हैं अब सब सेक्शन 1ए पर, ठीक है। सब सेक्शन 1ए क्या कहता है कि सब सेक्शन 1 में तो तुमने ये डिसाइड कर लिया, सब सेक्शन 1 में तुमने डिसाइड कर लिया कि सप्लाई है क्या, ठीक है। सबसेक्शन 1ए कहता है कि सबसेक्शन 1 में तुमने डिसाइड कर लिया कि सप्लाई है क्या। अब सप्लाई ऑफ गुड्स होगा या सप्लाई ऑफ सर्विसेज होगा वो मैं बताऊंगा, वो मैं बताऊंगा, ठीक है। तो supply as per section 7(1 to be considered as either supply of goods और supply of services as per schedule 2। अब Schedule 2 में क्या क्या चीजें हैं? Schedule 2 में अच्छी खासी चीजें, काफी सारी चीजें, बड़ा मजा आएगा। देखो सबसे पहला जो इसके अंदर एंट्री है वो है 1A। वो कह रहा है अगर गुड्स का टाइटल ट्रांसफर कर रहे हो तो इसको सप्लाई ऑफ गुड्स बोला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरी कह रहा है अगर आप गुड्स को यूज करने के लिए दे रहे हो, गुड्स का टाइटल ट्रांसफर नहीं कर रहे हो, बस गुड्स को यूज करने के लिए दे रहे हो, तो इसको सप्लाई ऑफ सर्विसेज कहा जाएगा। तीसरा 1C कहता है कि अगर आप गुड्स का टाइटल ट्रांसफर कर रहे हो लेकिन वो एक फ्यूचर डेट पर करोगे, आप गुड्स का टाइटल ट्रांसफर करोगे लेकिन वो एक फ्यूचर डेट पर करोगे जब बाकी सारा का सारा पेमेंट आ जाएगा, जैसे sale of goods on return और अप्रूवल बेसिस हो गया या हायर परचेज हो गया, तो यहां पर गुड्स का पोजीशन अभी दे दिया गया लेकिन टाइटल बाद में ट्रांसफर होगा जब सारा का सारा पेमेंट आ जाएगा, तो इसको भी सप्लाई ऑफ गुड्स ही बोला जाएगा। Common sense.
Next, any lease, tenancy, easement to occupy, to licence to occupy land. अगर जमीन को किराए पर दिया तो वो बेसिकली आपका सप्लाई ऑफ सर्विसेज हो जाएगा, ठीक है। जमीन की, अगर सेल ऑफ बिल्डिंग या लैंड अगर होता है, अगर लैंड को बेच रहे हो या बिल्डिंग को बेच रहे हो तो उस पर GST नहीं लगता। शेड्यूल 3 में वो साफ-साफ लिखा हुआ है भाई, लैंड बिल्डिंग की सेल को ना तो सप्लाई ऑफ गुड्स मानना है ना तो सप्लाई ऑफ सर्विसेज मानना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका सप्लाई ऑफ सर्विसेज। 2B पर आओ। 2B क्या कहता है? Any lease और letting out of building including a commercial, industrial और रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स फॉर बिजनेस और कॉमर्स होली और पार्टली। बेसिकली अगर आपने बिल्डिंग को किराए पर दिया तो इसको भी सप्लाई ऑफ सर्विसेज ही माना जाएगा, ठीक है। तीसरा पैरा, तीसरी एंट्री जो इसमें वो क्या कहती है? एनी ट्रीटमेंट और process which is applied to another person's goods, ठीक है। तो कपड़ा खरीदा, कपड़ा खरीदने के बाद आप दुकान पे चले गए डाई करवाने के लिए, तो दुकानदार ने जो आपके कपड़े को डाई किया, दुकानदार ने जो आपके कपड़े को डाई किया, उसने आपके गुड्स पर कोई एक ट्रीटमेंट किया, तो वो दुकानदार डाई करने वाला आपको क्या दे रहा है? डाई नहीं बेच रहा है, सर्विसेज दे रहा है, तो उसको सप्लाई ऑफ सर्विसेज बोला जाएगा। फोर ए, फोर ए बात करता है कि अगर मेरे बिजनेस एसेट्स को मैं यूज कर रहा हूं, ठीक है, अगर बिजनेस एसेट्स को मैं डिस्पोज ऑफ कर रहा हूं या ट्रांसफर कर रहा हूं, जिससे अब ये मेरे बिजनेस एसेट्स का पार्ट फॉर्म नहीं करेगा, तो इसको सप्लाई ऑफ गुड्स माना जाएगा। फोर बी कहता है कि मेरे बिजनेस एसेट्स को अगर मैं प्राइवेट यूज के लिए रख रहा हूं फॉर the timing, या किसी और को यूज करने के लिए दे रहा हूं, या किसी और को यूज करने के लिए दे रहा हूं, तो इसको सप्लाई ऑफ सर्विसेज माना जाएगा, इसको सप्लाई ऑफ सर्विसेज माना जाएगा। फोर सी ए कहता है कि अगर मैं टैक्सेबल पर्सन अब नहीं रहा, अगर मैं बिजनेस कर रहा हूं और मैं टैक्सेबल पर्सन नहीं रहा, तो जिस दिन मैं टैक्सेबल पर्सन नहीं रहूँगा उससे जस्ट पहले मान लिया जाएगा कि मेरे एसेट्स में जितना भी स्टॉक था वो पूरा का पूरा बिक चुका है और इसको सप्लाई ऑफ गुड्स बोला जाएगा, इसको सप्लाई ऑफ गुड्स बोला जाएगा। इसके दो एक्सेप्शंस हैं। अगर मैंने अपना बिजनेस ट्रांसफर कर दिया एज अ गोइंग कंसर्न, तो फिर ऐसा नहीं होगा कि मेरे टैक्सेबल पर्सन सीज करने से जस्ट पहले पूरा का पूरा माल बिका हुआ मान लिया जाएगा, या फिर अगर मेरा कोई पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव बिजनेस को कैरी फॉरवर्ड कर रहा है तब भी ये, अ, सप्लाई ऑफ गुड्स नहीं माना जाएगा, ठीक है। मतलब तब भी ये नहीं माना जाएगा कि मेरे, अ, टैक्सेबल पर्सन सीज होने से जस्ट पहले पूरा का पूरा माल बिक गया, ठीक है। अब आओ यहां पर ये जो पैरा 5 है इसमें जितनी भी एक्टिविटीज लिस्टेड है वो सारी की सारी सप्लाई ऑफ सर्विसेज मानी जाएँगी, ठीक है, वो सारी की सारी एक्टिविटीज सप्लाई ऑफ सर्विसेज मानी जाएँगी। आओ देखो, सबसे पहला रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, सबसे पहला हो गया रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, सीधी सी बात है, this is the supply of service. Construction of a complex building, civil structure और अ पार्ट देयरऑफ, कंस्ट्रक्शन, ये भी सप्लाई ऑफ सर्विस हो गया। टेम्पररी ट्रांसफर और परमिटिंग यूज और enjoyment of any intellectual property right, ठीक है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का अगर आप टेम्पररी ट्रांसफर कर रहे हो, ये यूज करने के लिए उसको परमिशन दे रहे हो, तो ये भी सप्लाई ऑफ सर्विसेज हो गया। Development, design, programming, customization, adaptation, upgradation, enhancement, implementation of IT software, तो अगर आप कोई भी, अ, IT software develop वगैरह करवा रहे हो तो ये भी सप्लाई ऑफ सर्विसेज हो गया। <coughs> अब ये है सबसे इंपॉर्टेंट, Agreeing to the obligation to refrain from an act or to tolerate an act or a situation or to do an act. मैं अग्री कर रहा हूं, मेरे ऊपर अब एक ऑब्लिगेशन है, किन चीजों के लिए? तीन चीजों के लिए, या तो कुछ काम ना करने की, रिफ्रेन फ्रॉम एन एक्ट, या तो किसी का एक्ट को टॉलरेट करने की, टॉलरेट एन एक्ट और अ सिचुएशन, या तो कोई काम करने की, और टू डू एन एक्ट। ठीक है, अब इससे रिलेटेड एक क्लैरिफिकेशन भी आया था, ठीक है, इससे रिलेटेड एक क्लैरिफिकेशन भी आया था। उस क्लैरिफिकेशन में बहुत सारी चीजें मेंशन थी, बहुत सारे एग्जांपल्स और केसेस वगैरह सारे के सारे मेंशन थे। उन केसेस की समरी, पूरा समराइज जिस्ट मैं अब आप लोगों के साथ यहां पर शेयर करने जा रहा हूं। तो रिफ्रेन फ्रॉम एन एक्ट के कुछ एग्जांपल्स उन लोगों ने दिए थे कि non compete agreement. Non compete agreement मतलब किसी बिजनेस मैन ने अपने एम्प्लॉय को बोल दिया कि भाई तू यहां से तो छोड़कर जा रहा है, लेकिन आप किसी और के यहां जाकर ये वाला काम मत करियो और उसके लिए ये ले पचास लाख रुपए। ठीक है, तो अब ये जो पचास लाख रुपया लिया, ये नॉन कंपीट अग्रीमेंट है। This, uh, this, uh, this provision of service by the employee to the employer is not in the nature of employment. ठीक है, ये एक सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा और इस नॉन कंपीट अग्रीमेंट को सप्लाई ऑफ सर्विसेज माना जाएगा और टैक्सेबिलिटी आएगी, क्योंकि अब एम्प्लॉई के पास जो भी एम्प्लॉई है, जो भी बंदा है, जो पहले एम्प्लॉई था, अब उसके ऊपर ऑब्लिगेशन है to refrain from working in a similar industry. ठीक है, दूसरा एग्जांपल है builder refrains from constructing to provide sunlight to protect sunlight to the neighbours. ठीक है, तो इसमें हम लोगों ने बात की थी कि अगर कोई एक बिल्डर है, उसके पास दस माले बनाने की परमिशन है, लेकिन अगल बगल के लोगों ने कहा कि यार चार माले पर रुक जाओ, ऊपर छह माले और बना लोगे तो हमारे यहाँ धूप नहीं आएगी, तो वो रुक गया, उसने पैसे लिए और वो रुक गया, तो he agreed to refrain from an act. और तीसरा एग्जाम्पल था contractor refrains from construction during school hours. इसमें हम लोगों ने बात की थी कि स्कूल वालों ने कॉन्ट्रैक्टर से कहा कि यार स्कूल के पास बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन दोपहर को दो बजे तक रोक दो, क्योंकि स्कूल में आवाज आती है, बच्चे डिस्टर्ब होते हैं, तो पैसे लिए, तो यहां पर भी आ गया अग्री फ्रॉम, यहां पर भी ऑब्लिगेशन है to refrain from an act. ठीक है, तो ये सारे के ये तीन आपके पास एग्जांपल्स आ गए to refrain from an act, right. Tolerate an act और सिचुएशन, अब इसके बेसिस पर बहुत सारे केसेस हैं जो इस क्लैरिफिकेशन में मेंशन थे। ठीक है, तो tolerate an act and situation के सबसे पहले तो एग्जांपल्स देखते हैं। <coughs> तो सबसे पहला है कि शॉपकीपर ने एक हॉकर को, एक वेंडर को, एक ठेले वाले को परमिशन दे दिया है कि हाँ ठीक है, जो कॉमन पेवमेंट है वहां पर आकर तुम अपनी दुकान चला सकते हो, इसके लिए पैसे ले लिए, तो ये हमने टॉलरेट कर लिया कि हमारी ही दुकान के प्रेमिसेस में एक ठेले वाला भी आकर अपनी दुकान लगा रहा है। और दूसरा एग्जांपल है RWA tolerating morning prayer sounds by neighbouring school, के रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन थी, उसके बगल में स्कूल था, स्कूल में रोज सुबह असेंबली होती थी, रोज सुबह वो असेंबली में प्रेयर करते थे, लाउड स्पीकर पे प्रेयर होती थी, तो आरडब्ल्यूए वालों को दिक्कत होने लग गई, स्कूल वालों ने आरडब्ल्यूए को पैसे दिए, अब आरडब्ल्यूए इस चीज को टॉलरेट कर रहे हैं। ठीक है, अब इससे रिलेटेड हमारे पास आते हैं बहुत सारे केसेस।
ठीक है, इससे रिलेटेड हमारे पास आते हैं बहुत सारे केसेस। अब ये जो केसेस मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं, कुछ केसेस जो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं, ये केसेस होंगे नॉट अ सप्लाई। उस क्लैरिफिकेशन में मेंशन है और क्लैरिफिकेशन के अंदर बहुत सारी चीजें बहुत पूरे लॉजिक के साथ सब कुछ दिया हुआ है। ठीक है, तो वो क्लैरिफिकेशन हम लोगों ने अपनी रेगुलर क्लासेस में डिस्कस किया ही हुआ है, तो यहां पर फिर से उसके बारे में डिटेल में बात करने का कोई सेंस नहीं है। We'll just talk about the gist के किन किन ट्रांजैक्शंस को क्या क्या बोला हुआ है। तो अब मैं कुछ आप लोगों को केसेस बताऊंगा जो उस क्लैरिफिकेशन के हिसाब से सप्लाई नहीं है। ठीक है, सबसे पहली चीज लिक्विडेटेड डैमेजेस। तो लिक्विडेटेड डैमेजेस आपके सप्लाई नहीं है, देखो ये सारे हो गए नॉट अ सप्लाई। ठीक है, लिक्विडेटेड डैमेजेस पे आते हैं। तो damage to property, negligence, piracy, unauthorised use of trade name, copyright etcetera. ठीक है, तो अगर मेरी प्रॉपर्टी आप डैमेज कर रहे हो, पायरेसी कर रहे हो मेरे लिए, और मतलब मेरी किसी पिक्चर वगैरह की आप पायरेसी कर रहे हो और उसका मेरे को आप डैमेज दे दे रहे हो, ठीक है, तो हम ये नहीं बोलेंगे कि मैंने सह लिया कि आपने मेरी पायरेसी की। ठीक है, मैं सह, सहा हुआ नहीं माना जाऊंगा, तो आप जो मेरे को दे रहे हो इसको सप्लाई नहीं माना जाएगा, ये कॉम्पनसेटरी इन नेचर होगा। ठीक, penalty for delayed construction of houses, मकान बनाने का कॉन्ट्रैक्ट दिया था और कहा था कि भैया अगर चार महीने के अंदर अंदर मकान नहीं बना पाए तो फिर उसके बाद अगर जितना भी होगा तो हम पेनल्टी लेंगे तुमसे, ठीक है, या तुम्हारी फीस में से वो पैसा काट देंगे। तो वो जो फीस में से पैसा काटा जा रहा है, ये नहीं बोला जाएगा कि I am obligated to tolerate this act, ये कॉम्पनसेटरी नेचर है, इसलिए इसको सप्लाई नहीं माना जाएगा। फोरफीचर ऑफ एडवांस मनी, इसको भी सप्लाई नहीं माना जाएगा। Forfeiture of earnest money by builder of by bidder of natural resources, ठीक है, तो नेचुरल रिसोर्सेज वाले बिडर ने कहा कि मैं हाँ हाँ मैं करूंगा, और बेसिकली तो ये क्या होता है कि जो नेचुरल रिसोर्सेज होती है उस वो कोई भी नहीं खोद सकता, तो उसके लिए सरकार से आपको परमिशन मिलती है, ठीक है, उसके लिए आपको सरकार से परमिशन मिलती है। तो सरकार से आपने परमिशन लेके खुदाई शुरू की और कुछ आपको अर्नेस्ट मनी मिला था, वो अर्नेस्ट मनी आपने, वो अर्नेस्ट मनी सरकार ने फोरफीट कर लिया, ठीक है, वो सरकार ने फोरफीट कर लिया। तो इसका मतलब ये नहीं है कि सरकार सह रही है तो इसको भी सप्लाई नहीं माना जाएगा, ठीक है। चेक डिसऑनर फाइन या पेनल्टी, इसको भी सप्लाई नहीं माना जाएगा। Penalty for violation of law, इसको भी सप्लाई नहीं माना जाएगा। Penalty for excess mining over permissible limit, तो वही वाली बात होती है, जो नेचुरल माइनिंग की मेरे पास जितना परमिशन मिली हुई है उससे ज्यादा मैं माइनिंग कर रहा हूं और उसके लिए अगर मैं सरकार को कुछ दे रहा हूं तो ये नहीं बोला जाएगा कि सरकार इज टॉलरेटिंग दिस एक्ट, तो ये नॉट अ सप्लाई हो जाएगा। फोरफीचर ऑफ सैलरी और payment of bond amount from employee for leaving earlier than the minimum agreed period, ठीक है। तो इन सारी चीजों के बारे में डिटेल डिस्कशन हम लोगों का ऑलरेडी हुआ है रेगुलर क्लासेस में। अभी मैं आप लोगों को सिर्फ ये ये ट्रांजैक्शंस बता रहा हूँ क्योंकि ये ट्रांजैक्शंस आपको याद रख के जाने होंगे। इन ट्रांजैक्शंस के बेसिस पर एमसीक्यू में भी कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं और डिस्क्रिप्टिव में भी कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, ठीक है। अब इन इन ट्रांजैक्शंस के पीछे के जो एक्सप्लेनेशंस हैं वो आप लोग उस डिटेल जहां से भी आप लोगों ने पढ़ाई की है वहां से आप लोग पढ़ोगे, लेकिन ये ट्रांजैक्शंस कुछ इंपॉर्टेंट ट्रांजैक्शंस हैं, ठीक है। तो ये हो गए नॉट अ सप्लाई। अब कुछ और केसेस के बारे में बात करूंगा, वो क्लैरिफिकेशन के हिसाब से सप्लाई है, जैसे penalty for not making the payment on time when it is as per contract, तो ये सारे के सारे देखो आप ये सप्लाई है।
ठीक है, तो क्लैरिफिकेशन के हिसाब से ये चीजें सप्लाई है। Penalty for not making the payment of time, payment on time, अगर आपने टाइमली पेमेंट नहीं किया और उसके लिए पेनल्टी लगाई जा रही है तो इसको सप्लाई मान लिया जाएगा। Forfeiture of ticket amount for not showing up, ticket आपने खरीद दिया, आप गए नहीं, बाद में आपने कहा अरे यार मैं जा नहीं पाया, कैंसिल कर दो, एयरलाइंस ने टिकट का अमाउंट फोरफीट कर लिया, ये सप्लाई है। ठीक है, forfeiture of security deposit for getting tickets cancelled, तो ये भी आपके मिनिमम जो कैंसिलेशन चार्जेस होते हैं ये भी आपका सप्लाई हो जाता है। Early termination fee of lease, आपने कोई चीज लीज पर ली और, अ, सपोज 10 साल की लीज थी, आप 8 साल बाद चले गए, आपने कहा यार बस अब मेरे को खत्म करनी है लीज, तो 2 साल के लीज का किराया देने से बच जाएगा, तो यहाँ पर एक टर्मिनेशन फी लगेगी आपकी, इसको भी सप्लाई माना जाएगा। Pre payment charges for loans by banks, तो अगर आपने बैंक से कोई लोन लिया है, उस लोन को आप, अ, टेन्योर के पहले पहले पे कर देते हो तो बैंक आपसे प्री पेमेंट चार्जेस लेते हैं, इसको भी सप्लाई माना जाता है। लेट फी और पेनल्टी फॉर इलेक्ट्रिसिटी, वाटर या टेलीकम्युनिकेशन, इसको भी सप्लाई माना जाता है। इन सभी केसेस में, अ, जो भी अग्रीव्ड पार्टी है that is, that has an obligation to tolerate an act और अ सिचुएशन। ठीक है, this is as per the clarification. Cancellation charges of train tickets, flight tickets, ये भी आपका सप्लाई मान लिया जाता है। फिक्स्ड चार्जेस फॉर इलेक्ट्रिसिटी, तो fixed charges for electricity basically इसमें चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन ये एग्जेम्प्ट है क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी ही एग्जेम्प्ट होती है, तो इसमें GST होता ही नहीं है। ठीक है, ये तो हो गई सारी की सारी सप्लाई वाली चीज है। ठीक है, तो agreeing to the obligation to refrain from an act हम लोगों ने डिस्कस कर लिया, टॉलरेट एन एक्ट और अ सिचुएशन डिस्कस कर लिया, क्लैरिफिकेशन अभी भी चल रहा है, डू एन एक्ट के बारे में अब हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो डू एन एक्ट से रिलेटेड जो एग्जांपल दिया हुआ है वो ये है, factory agreeing to install zero emission equipment. इसमें हम लोगों ने बात की थी कि एक फैक्ट्री है, उसमें से धुआँ निकलता है, इवन दो धुआँ परमिसेबल लिमिट के अंदर अंदर निकलता है, फिर भी अगल बगल वाले घरों ने कहा कि आप अपनी फैक्ट्री में जीरो एमिशन इक्विपमेंट लगा लीजिए जिससे इतना भी धुआँ ना निकले, हमारी हवा स्वच्छ रहे। ठीक है, तो फैक्ट्री वाले ने कर दिया, तो, तो factory was, uh, under an obligation to do an act, तो इसलिए ये वाला भी सप्लाई हो जाएगा। ठीक है, और उसके बाद हम कर रहे हैं वही पैरा 5 कर रहे हैं। ठीक है, Schedule 2 कर रहे हैं, ध्यान ध्यान रखना, हम Schedule 2 कर रहे हैं। Schedule 2 के अंदर क्या है कि इन इन एक्टिविटीज को सप्लाई ऑफ गुड्स या सप्लाई ऑफ सर्विसेज माना जाएगा, और उसके अंदर हम एंट्री 5 कर रहे हैं। एंट्री 5 के अंदर सारी की सारी चीजें जो भी हैं वो सप्लाई ऑफ सर्विसेज हैं। उसके अंदर एक चीज ये थी agreeing to the obligation, agreeing to the obligation to refrain from an act, to tolerate an act और अ सिचुएशन और टू डू एन एक्ट। ठीक है, इसको भी सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा, लेकिन इसके अंदर कुछ क्लैरिफिकेशन था, हम उस क्लैरिफिकेशन में बह गए थे। ठीक है, तो हम कर रहे हैं अभी भी एंट्री नंबर 5, और ये वाली जो चीज अभी हाईलाइटेड आप लोगों को आपके स्क्रीन पर दिख रही है, ये भी है supply of service. Transfer of right to use any goods for purchase, uh, for, uh, for any purpose for cash, deferred payment or other valuable consideration. मतलब मेरे गुड्स का यूज करने की मैं आपको परमिशन दे रहा हूं और मैं आपसे कंसिडरेशन ले रहा हूं, इसको भी सप्लाई ऑफ सर्विसेज मान लिया जाएगा। तो ये एंट्री 5 का सारा का सारा सप्लाई ऑफ सर्विसेज है। ठीक है, एंट्री 6 Schedule 2 के अंदर एंट्री 6 है, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट और रेस्टोरेंट सर्विसेज, इन दोनों ही चीजों को सप्लाई ऑफ सर्विसेज मान लिया जाएगा। ठीक है, इससे हमारी Schedule 2 वाली सारी की सारी चीजें कंप्लीट हो जाती हैं। तो सब सेक्शन 1 कंप्लीट हो गया, 1A कंप्लीट हो गया। अब आ जाओ सब सेक्शन 2 पर। सब सेक्शन 2 कहता है कि इन इन चीजों को ना तो सप्लाई ऑफ गुड्स मानेंगे और ना ही सप्लाई ऑफ सर्विसेज मानेंगे। इसके अंदर दो क्लॉजेस हैं, activities treat neither treated as supply of goods nor as supply of services. इसके अंदर एक तो 72A है और दूसरा 72B है। 72A कहता है कि Schedule 3 के अंदर जितनी भी एक्टिविटीज हैं उनको ना तो सप्लाई ऑफ गुड्स मानेंगे ना तो सप्लाई ऑफ सर्विसेज मानेंगे। Schedule 3 में बोला गया है, सबसे पहली जो एंट्री है वो ये है services by an employee to the employer in the course of और इन रिलेशन टू एम्प्लॉयमेंट। तो इसके बारे में हम लोगों ने कई बार बात की है कि एम्प्लॉयर एम्प्लॉय भले ही रिलेटेड पर्संस हैं, लेकिन एम्प्लॉय जो सर्विसेज दे रहा है उसके बदले जो एम्प्लॉयर उसको सैलरी दे रहा है उस पर GST नहीं लगता है। ठीक है, लेकिन प्रीमेच्योर टर्मिनेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट इसको सप्लाई नहीं माना जाएगा। प्रीमेच्योर टर्मिनेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट इसको सप्लाई नहीं माना जाएगा। नॉन कंपीट पेमेंट्स इसको सप्लाई माना जाएगा। ठीक है, तो जो प्रीमेच्योर टर्मिनेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट होता है वो in the course of, uh, employment हो जाता है। प्रीमेच्योर टर्मिनेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का मतलब क्या हो गया कि एम्प्लॉयर ने कहा कि भैया तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट 10 साल के लिए था कि तुम हमारे यहाँ नौकरी करोगे, लेकिन हम तुमको अब नौकरी पर नहीं रख सकते, हम तुमको 2 साल के अंदर अंदर ही निकाल रहे हैं, 8 साल का पेमेंट का कुछ कॉम्पनसेशन हम तुमको दे रहे हैं। ठीक है, तो ये in the course of employment ही माना जाता है और इसको, इस पर GST नहीं लगता, इसको सप्लाई नहीं माना जाता। लेकिन अगर एम्प्लॉई छोड़कर जाता है और एम्प्लॉयर उससे कहता है कि सुनो तुम छोड़ के तो जा रहे हो लेकिन हमारी कंपीटिंग इंडस्ट्री में काम मत करना, तो ये नॉन कंपीट पेमेंट हो गया, इसको सप्लाई मान लिया जाता है। कैजुअल वर्कर्स के बारे में अगर हम लोग बात करें तो जो कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं या जो सर्विस सिक्योरिटी सर्विसेज प्रोवाइडिंग वाली कंपनीज होती हैं वो कई बार कैजुअल वर्कर्स को अपने यहाँ हायर कर लेती हैं, तो उनको भी जो भी सैलरी वगैरह देती हैं उसको भी पेरोल वाला ही माना जाता है, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप मान लिया जाता है। तो जो कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट वाली कंपनीज हैं वो अगर अपने कैजुअल लेबरर्स को पैसा दे रही हैं उस पर GST नहीं लगता। एंड सिमिलरली जो security provide, provide, security services provide करने वाली कंपनीज होती हैं वो अगर अपने कैजुअल वर्कर्स को कुछ भी पैसा दे रही हैं तो उस पर भी GST नहीं लगता है। तो पेमेंट बाय कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्टर्स और security companies to casual workers not a supply. लेकिन payment by clients to construction contractors और security companies who provide casual workers, ये सप्लाई है। मैंने अगर किसी कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्टर को हायर किया है कि तुम मेरे लिए बिल्डिंग बना दो, ठीक है, और मैं उस कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्टर को पैसा दे रहा हूं, तो ये तो सप्लाई है ना। अब वो कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्टर कैजुअल वर्कर से मेरा काम करवाए या परमानेंट एम्प्लॉय से मेरा काम करवाए, उससे मेरे को क्या ही फर्क पड़ता है। ठीक है, आओ डायरेक्टर्स के बारे में बात करते हैं। जो होल टाइम या एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स होते हैं, अगर उनको एम्प्लॉइज माना जा रहा है तो फिर जितना उनको पेमेंट दिया जाएगा उसको सप्लाई नहीं माना जाएगा। ठीक है, लेकिन अगर उनको एम्प्लॉय नहीं माना जा रहा है, अगर उनको एम्प्लॉय नहीं माना जा रहा है तो जो उनको पेमेंट दिया जाएगा उस पर GST लगेगा।
तो इसमें मैं आप लोगों को हमेशा एक एग्जांपल देता हूं, जब हम लोग अनअकैडमी में थे तो अंशुल सर एक डायरेक्टर भी थे, अनअकैडमी CA कैटेगरी के डायरेक्टर भी थे, और अंशुल सर एक एजुकेटर भी थे। तो उनके दो कॉन्ट्रैक्ट्स थे विद अनअकैडमी, एक एजुकेटर कॉन्ट्रैक्ट था और एक डायरेक्टर वाला कॉन्ट्रैक्ट था। ठीक है, डायरेक्टर वाला कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप में आता था, तो जितना पैसा अंशुल सर को अनअकैडमी उसके लिए देती थी उस पर कोई GST नहीं लगता था, लेकिन जो अनअकैडमी के साथ अंशुल सर का एजुकेटर वाला कॉन्ट्रैक्ट था उस पर GST लग जाता था। अगर कोई इंडिपेंडेंट या नॉमिनी या नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है तो उसको जो भी पैसा मिलेगा उस पर उसको सप्लाई माना जाएगा, उस पर GST लगेगा। लेकिन इस पर जो GST होता है वो रिवर्स चार्ज में लगता है, मतलब कंपनी को ही GST पे करना होता है। रिवर्स चार्ज के बारे में हम लोग और डिटेल में चैप्टर 3, मतलब यहाँ पर चार्ज ऑफ GST वाले चैप्टर में बात करेंगे, जिसका रिविजन, अ, होगा, आगे होगा। ठीक है, चलो तो अब यहाँ पर Schedule 3 के अंदर एंट्री नंबर 2 पर हम लोग आ जा रहे हैं, और एंट्री नंबर 2 है services by any court और tribunal established under any law for the timing in force. तो अगर कोई कोर्ट या ट्रिब्यूनल आपको कोई सर्विस दे रही है तो उसको ना तो सप्लाई ऑफ गुड्स बोलेंगे, ना तो सप्लाई ऑफ सर्विसेज बोलेंगे। एंट्री नंबर 3, इसमें वही है, अ, एमपी एमएलए वगैरह वाली चीजें, ठीक है। Functions performed by the member of parliaments, member of state legislatures, member of panchayats, member of municipalities, member of other local authorities. फिर एक ये हो गया यहाँ पर 3B, duties performed by any person who holds any post in pursuance of the provisions of the constitu-, uh, constitution in that capacity. और 3C हो गया duties performed by any person as a chairperson or member or a director in a body established by a central government or a state government or local authority and who is not deemed as an employee before the commencement of this clause. Basically MP, MLA, government वाले अगर आपको कोई भी सर्विस दे रहे हैं तो ना तो उसको सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाता है, ना तो उसको सप्लाई ऑफ गुड्स माना जाता है। एंट्री नंबर 4 पर आते हैं। एंट्री नंबर 4 कहती है कि services of funeral, burial, crematorium और mortuary including transportation of the deceased. ठीक है, तो फ्यूनरल क्या होता है? जला देना। बेरियल क्या होता है? दफना देना। क्रेमेटोरियम क्या होता है? जहां पर जलाया जाता है। और मॉर्चरी क्या होती है? जहां पर डेड बॉडी स्टोर की जाती है। और अगर डेड लोगों को ट्रांसपोर्ट भी किया जा रहा है तो ये सारी की सारी जो सर्विसेज होती हैं इसको ना तो सप्लाई ऑफ गुड्स बोला जाएगा, ना ही सप्लाई ऑफ सर्विसेज बोला जाएगा। उसके बाद आता है आपका एंट्री नंबर 5। एंट्री नंबर 5 बात करती है sale of land and sale of building के बारे में। तो सेल ऑफ लैंड और सेल ऑफ बिल्डिंग पर वैसे भी GST नहीं लगता है। अगर कंस्ट्रक्शन के ड्यूरिंग बिल्डिंग आपने बेच दी, अगर आपने कंस्ट्रक्शन के ड्यूरिंग बिल्डिंग बेच दी तब तो कंस्ट्रक्शन सर्विसेज हो गई, तो इसको सप्लाई ऑफ सर्विसेज मान लिया जाता है एज पर Schedule 2, जिसका रिवीजन अभी अभी हम लोगों ने किया है। लेकिन अगर कंस्ट्रक्शन कंप्लीशन सर्टिफिकेट के बाद आपने बिल्डिंग बेची है तो इसको सप्लाई नहीं माना जाता है। टेनेंसी राइट्स से रिलेटेड एक क्लैरिफिकेशन आया था यहाँ पर। तो ट्रांसफर ऑफ टेनेंसी राइट्स, अगर आप टेनेंसी राइट्स को कंसिडरेशन के लिए लेते हो तो इसको सप्लाई माना जाता है।
इवन दो यहाँ पर स्टैम्प ड्यूटी और रजिस्ट्रेशन चार्जेस दिए जाते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं हो गया कि ये सप्लाई ऑफ, ये सेल ऑफ लैंड या सेल ऑफ बिल्डिंग हो रहा है तो इस पे GST आप ना लगाओ, ठीक है। आप टेनेंसी राइट दे रहे हो, टेनेंसी राइट देते समय just because stamp duty registration, stamp duty लग रही है और रजिस्ट्रेशन चार्जेस लग रहे हैं, इसका मतलब ये उसी कैपेसिटी में नहीं आ जाता है जिस कैपेसिटी में सेल ऑफ लैंड और सेल ऑफ बिल्डिंग होता है, तो इसको सप्लाई माना जाता है, ठीक है। अब अगर आपने ट्रांसफर ऑफ टेनेंसी राइट्स किया, टेनेंसी राइट्स को ट्रांसफर किया किसी नए टेनेंट को अगेंस्ट, अगेंस्ट टेनेंसी प्रीमियम, तो ये भी आपका टैक्सेबल हो जाता है। और इसमें कुछ एग्जेम्पशंस हैं। Grant of tenancy rights in residential dwelling for use as residential dwelling against tenancy premium और periodic rent और both। तो residential dwelling में अगर आपने tenancy right दिए तो ये आपका exempt हो जाता है। और अगर outgoing tenant किसी दूसरे tenant को देकर जाता है, services provided by outgoing tenant by surrendering the tenancy rights against a portion of the tenancy premium, तो ये भी आपका GST के लिए liable हो जाता है, ये भी आपका GST के लिए liable हो जाता है। अब आओ यहां पर हम लोग बात करते हैं एंट्री नंबर सिक्स के बारे में। एंट्री नंबर सिक्स कहती है actionable claims other than specified actionable claims. इस वाले पॉइंट में अमेंडमेंट आया हुआ है। पहले क्या था? पहले था actionable claims other than lottery betting और गैम्बलिंग, ठीक है। लेकिन अब यहां पर तीन एक्शनेबल क्लेम्स को और जोड़ दिया गया है, अदर दैन करके तीन एक्शनेबल क्लेम्स को और जोड़ दिया गया है। मतलब क्या हुआ? एक्शनेबल क्लेम्स जो भी होते हैं उनको ना तो सप्लाई ऑफ गुड्स माना जाएगा, ना ही सप्लाई ऑफ सर्विसेज माना जाएगा, राइट। क्योंकि हम लोग बात कर रहे हैं शेड्यूल थ्री के बारे में। Other than lottery betting gambling था, मतलब लॉटरी बेटिंग गैम्बलिंग को सप्लाई माना जाएगा, ठीक है। आगे चलकर हम लोग देखेंगे कि एक्शनेबल क्लेम्स को गुड्स की डेफिनेशन में रखा गया है, तो लॉटरी बेटिंग गैम्बलिंग भी सप्लाई ऑफ गुड्स हो जाते थे, ठीक है। लेकिन अब यहां पर उन तीन के अलावा तीन और एक्शनेबल क्लेम्स को जोड़ दिया गया है। तो instead of writing other than all six, यहां पर लिखा गया है other than specified actionable claims, ठीक है। आओ एक एक चीज करके समझते हैं। सबसे पहले एक्शनेबल क्लेम का मतलब क्या होता है, तो हिंदी में इसका सिंपल सा मतलब मैंने आप लोगों को बताया था। अगर आप किसी क्लेम को, अगर आप कोई चीज कह रहे हो कि इसने मेरा पैसा खाया हुआ है और आप उसके अगेंस्ट लीगल एक्शन ले सकते हो, तो वो एक एक्शनेबल क्लेम है, ठीक है। एकदम सिंपल हिंदी है, एकदम सिंपल हिंदी है कि अगर आपका पैसा किसी ने खाया हुआ है और आपके पास प्रूफ है, आप उसके अगेंस्ट लीगल एक्शन ले सकते हो, तो वो एक एक्शनेबल क्लेम हो जाता है। कौन कौन से स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स हैं जो कि अब टैक्सेबिलिटी के GST के परव्यू में आ गए हैं? सबसे पहला है बेटिंग, जो कि पहले भी था। फिर आ गया है कसिनोज, तो कसिनोज नया है। फिर है गैम्बलिंग, जो पहले भी था। फिर हॉर्स रेसिंग, हॉर्स रेसिंग नया है। और फिर हमारे पास है लॉटरिंग, लॉटरीज, जो भी, जो कि पहले भी था, और अब नया जो आया है वो है ऑनलाइन मनी गेमिंग, ठीक है। ऑनलाइन गेम्स आप खेलते हो, उससे आप पैसा कमाते हो, तो वो अब आपका एक्शनेबल क्लेम है, और वो ऐसा एक्शनेबल क्लेम है कि उसको सप्लाई माना जाएगा, ठीक है। नॉर्मली एक्शनेबल क्लेम, कोई भी एक्शनेबल क्लेम होता है उसको ना तो सप्लाई ऑफ गुड्स माना जाता है, ना ही सप्लाई ऑफ सर्विसेज माना जाता है, except for these six: betting, casinos, gambling, horse racing, lottery and online money gaming.
अब ऑनलाइन मनी गेमिंग की यहां पर डेफिनेशन दी हुई है। Online games, online money gaming का मतलब क्या है? Online games where players pay और deposit money in expectation of winning money और other valuables including virtual digital assets. ठीक है, तो यहां पर क्या हो गया, ऐसे गेम्स जिनमें आप ऑनलाइन अपना पैसा डिपॉजिट करते हो इस एक्सपेक्टेशन के साथ कि आप इस गेम में मनी जीतोगे। ठीक है, अब पैसा जीतोगे तो पैसा तो जीतोगे ही जीतोगे, लेकिन अभी रिसेंटली क्या हुआ है, पिछले दो साल से जो क्रिप्टो करेंसीज और एनएफटीज का मार्केट है वो भी बहुत तेजी से बूम कर रहा है। ठीक है, बहुत तेजी से बूम कर रहा है, मतलब more and more and more and more people are getting to know about crypto currencies, more and more people are getting to know about bitcoins and all that, more and more people are getting to know about NFTs, non fungible tokens. ठीक है, अब ये क्रिप्टो करेंसी क्या होती है, एनएफटीज क्या होते हैं, इसके बारे में अगर हम लोग बात करने लग जाएंगे तो अननेसेसरीली बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा। बेसिकली क्रिप्टो करेंसीज को और एनएफटीज को भी यहाँ पर इंक्लूड किया हुआ है। मतलब अगर आप किसी ऑनलाइन गेम में पार्टिसिपेट करते हो और आप उस गेम से बिटकॉइन जीतते हो तो आप ये नहीं कह सकते कि अरे मैंने पैसा कहां जीता, मैंने तो बिटकॉइन जीता। ठीक है, तो इस पर GST नहीं लगना चाहिए। सरकार कहती है नहीं, ये जो बिटकॉइन है, ये जो इथीरियम है, ये जो सोलाना है, ये जो एनएफटीज हैं, ये सारे के सारे हो जाएंगे वर्चुअल डिजिटल एसेट्स। ये सारे के सारे क्या हो जाएंगे, ये सारे के सारे हो जाएंगे आपके वर्चुअल डिजिटल एसेट्स। तो ऑनलाइन मनी गेमिंग में कौन कौन से गेम्स डाले गए हैं? Online games where players pay और deposit in expectation of winning money, या तो पैसा जीत रहे हो तब तो कोई पंगा ही नहीं है, और other valuables including virtual digital assets. ठीक है, वर्चुअल डिजिटल एसेट्स में क्या क्या, एक सिंपल भाषा में digital representation of value that can be trade और stored electronically including crypto currencies and NFTs. ठीक है, तो it is broadly defined and subject to GST if involved in the specified actionable claims, right. अब इसकी वजह से जो सप्लायर की डेफिनेशन है उसमें भी अमेंडमेंट आया है, और सप्लायर की डेफिनेशन में सिंपली ये बोल दिया है कि अगर कोई एक ऐसा बंदा है जो इस टाइप के वर्चुअल डिजिटल एसेट्स की फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है, या इस टाइप के स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स को प्रोवाइड कर रहा है, तो वो भी अब सप्लायर होगा। तो the definition now includes those who arrange और supply specified actionable claims via digital और electronic platforms, making them liable to GST. ठीक है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है आप लोगों के लिए। GST अमेंडमेंट एक्ट आया था, उस अमेंडमेंट एक्ट के तहत ये वाला अमेंडमेंट आ चुका है। ठीक है, तो एक्शनेबल क्लेम्स में एक्शनेबल क्लेम्स ना तो सप्लाई ऑफ गुड्स है ना ही सप्लाई ऑफ सर्विसेज है, लेकिन एक्शनेबल क्लेम्स में पहले सिर्फ तीन एक्सेप्शंस थे, लॉटरी, बेटिंग और गैम्बलिंग। ठीक है, सिर्फ लॉटरी, बेटिंग और गैम्बलिंग पहले GST के लिए लायबल होते थे, लेकिन अब छह है। ठीक है, अब यहां पर बेटिंग, कसिनोज, हॉर्स रेसेस और ऑनलाइन, सॉरी बेटिंग तो पहले से था, कसिनोज, हॉर्स रेसेस और ऑनलाइन मनी गेमिंग को, ऑनलाइन मनी गेमिंग को भी इंक्लूड कर दिया है। ठीक है, और ऑनलाइन मनी गेमिंग का क्या क्या मतलब है उसको हम लोग यहां पर डिस्कस कर चुके हैं, राइट।
ओके, सेवन टू ए में तो शेड्यूल थ्री आया था, सेवन टू बी बड़ा सिंपल सा है, एक्टिविटीज और transactions by central government, state government, local authorities as public authorities notified by government, ये वो ये सारी भी चीजें क्या हो जाती हैं, ये ना तो सप्लाई ऑफ गुड्स मानी जाएंगी ना ही सप्लाई ऑफ सर्विसेज मानी जाएंगी। नोटिफाइड सर्विसेज कौन सी हैं? पंचायत वाली और म्यूनिसिपैलिटीज वाली। अब यहां पर देखो, grant of alcoholic liquor licence, अगर अल्कोहलिक लिकर लाइसेंस कोई भी स्टेट किसी भी दुकानदार को प्रोवाइड कर रही है तो क्या उसको सप्लाई माना जाएगा? Supply by way of grant of alcoholic liquor licence by state governments, तो इसको सप्लाई नहीं माना जाएगा। Alcoholic liquor for human consumption GST के स्कोप से बाहर है, ठीक है। बाकी सारे लाइसेंसेस को बिल्कुल सप्लाई माना जाएगा, उस पर जीएसटी पेबल होगा, ठीक है। Services provided by the government, अगर सर्विसेज किसको दी जा रही है, गवर्नमेंट सर्विस दे रही है किसको, बिजनेस एंटिटीज को सर्विसेज दे रही है by way of granting privileges, licences वगैरह वगैरह, तो इसको ये टैक्सेबल तो है लेकिन ये लायबल टू रिवर्स चार्ज भी है, क्योंकि बिजनेस एंटिटीज अब इस पर रिवर्स चार्ज पर जीएसटी पे करेंगी, ठीक है। कुछ और नॉन सप्लाईज हैं जिनको क्लैरिफिकेशन के जरिए सरकार ने नोटिफाई किया हुआ है, ठीक है। अभी तक हम लोग वही बात कर रहे हैं, सेक्शन सेवन सबसेक्शन टू के बारे में बात कर रहे हैं। सेक्शन सेवन सबसेक्शन टू में हम लोगों ने टू ए देख लिया, ठीक है। सब सेक्शन सेवन सबसेक्शन टू में हम लोगों ने टू ए देख लिया जिसमें शेड्यूल थ्री की कई सारी एक्टिविटीज देखी, टू बी देख लिया जिसमें सरकार के बहुत सारे फंक्शंस देख लिया। अब टू से बाहर आ जाओ, लेकिन कुछ non supplies by way of clarification भी प्रोवाइडेड है, उन नॉन सप्लाईज को हम लोग यहां पर देखते हैं। Inter state movement of conveyances, अगर एक स्टेट से दूसरी स्टेट में कन्वेयंसेस मूव हो रहे हैं तो क्या होगा, involves trucks, buses, trains, buses, trucks, tankers, trailers, vessels, containers, aircrafts for carrying goods और पैसेंजर्स और बोथ और फॉर रिपेयर एंड मेंटेनेंस, ठीक है। अब यहां पर क्या हो गया, इसको ना तो सप्लाई ऑफ गुड्स माना जाएगा ना ही सप्लाई ऑफ सर्विसेज माना माना जाएगा, जीएसटी इस पर नहीं लगेगा। लेकिन हाँ, रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस के लिए जो पैसा दिया जाएगा, जो रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस के लिए पैसा दिया जाएगा उस पर जीएसटी बिल्कुल लग जाएगा, ठीक है। रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस के लिए जो पैसा दिया जाएगा उस पर जीएसटी बिल्कुल लग जाएगा। Similarly inter state movements of rigs, tools, spares, goods on wheels वगैरह, ये भी आपके इन पर भी जीएसटी वगैरह नहीं लगेगा, ठीक है। तो ना तो सप्लाई ऑफ गुड्स होगा ना ही सप्लाई ऑफ सर्विसेज बोला जाएगा, राइट। लास्ट में आता है हमारे पास सेक्शन सेवन सब सेक्शन थ्री, ठीक है, सेक्शन सेवन सब सेक्शन थ्री, और यहां पर सरकार कहती है कि हम कभी भी, हमारे पास पावर है, काउंसिल की रिकमेंडेशंस के बेसिस पर हम कभी भी कह देंगे कि इस वाली सप्लाई को सप्लाई ऑफ गुड्स मानो, सर्विसेज नहीं, और इस वाली सप्लाई को सप्लाई ऑफ सर्विसेज मानो, गुड्स नहीं, ठीक है। ये था आपके पास पूरा का पूरा सेक्शन सेवन सप्लाई का रिविजन। आई होप आप लोगों को सेक्शन सेवन के रिवीजन में मजा आ रहा होगा, ठीक है। तो the entire section seven is incorporated in just one chart, और आप लोग देख सकते होगे इसकी कॉम्प्रिहेंसिवनेस, ठीक है। तो I have included every example, every clarification, every point of confusion that there could be जो आप लास्ट मोमेंट पर अगर रिवाइज करोगे तो आपका काम अच्छे से हो जाएगा। ठीक है, हम लोगों को यहाँ पर इसको रिवाइज करने में 42 43 मिनट्स लगे, अभी 46 मिनट्स की यहाँ पर वीडियो आप लोगों की चल चुकी है अभी तक। ठीक है, लेकिन शुरू के 2-3 मिनट मैंने कुछ इंट्रोडक्शन वगैरह भी दिया था, तो दैट इज इट, राइट। तो ये आप लोग कभी भी देख सकते हो, इसको सुन सकते हो, और ये चार्ट आप लोग, आप लोगों के पास है, आप लोग इसको डाउनलोड कर ही सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है। ठीक है, सेक्शन 7 यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद बची हुई चीजों पर आते हैं, गुड्स की डेफिनेशन को एनालाइज करते हैं। गुड्स की डेफिनेशन को एनालाइज करते हैं। तो देखो गुड्स में क्या होगा, क्या मूवेबल प्रॉपर्टी को गुड बोला, गुड्स बोला जाएगा? बिल्कुल, इसको गुड्स बोला जाएगा। Must be capable of being bought and sold, immovable property इसमें से एक्सक्लूडेड हो जाती है। क्या मनी को गुड्स बोला जाएगा? बिल्कुल भी नहीं, ये गुड्स की डेफिनेशन से एक्सप्लिसिटली एक्सक्लूड किया हुआ है। क्या सिक्योरिटीज को गुड्स बोला जाएगा? बिल्कुल भी नहीं, ये भी एक्सक्लूड किया हुआ है। ठीक है, तो प्रिंसिपल टू प्रिंसिपल बेसिस पर अगर सिक्योरिटीज के ट्रांजैक्शंस होंगे तो उसको GST के परव्यू से बाहर रखा गया है। एक्शनेबल क्लेम्स, ठीक है, एक्शनेबल क्लेम्स, यस, ये गुड्स की डेफिनेशन में आ जाते हैं। ठीक है, एक्शनेबल क्लेम्स जो है वो गुड्स की डेफिनेशन में आ जाते हैं, लेकिन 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 However, certain actionable claims like betting, casinos, gambling, horse race, lotteries and online money are subject to GST. ठीक है, तो यहां पर क्या हो गया कि ये एक्शनेबल क्लेम्स जो हैं ये वैसे तो गुड्स की डेफिनेशन में आते हैं, लेकिन अभी अभी हम लोगों ने शेड्यूल 3 देखा और शेड्यूल 3 में हम लोगों ने क्या देखा कि एक्शनेबल क्लेम्स ना तो सप्लाई ऑफ सर्विसेज माने जाएंगे ना तो सप्लाई ऑफ गुड्स माने जाएंगे, लेकिन उसके एक्सेप्शंस हैं ये छह, betting, casinos, gambling, horse racing, lottery and online money gaming, इन पर GST लगेगा। ग्रोइंग क्रॉप्स को गुड्स माना जाएगा क्या? यस, लेकिन severability is a crucial element for consideration. बेचने से पहले उसको जमीन से उखाड़ कर बेचना होगा। स्टैंडिंग ट्रीज को गुड्स की डेफिनेशन में नहीं रखा गया है, लेकिन स्टैंडिंग टिम्बर को गुड्स की डेफिनेशन में रखा गया है क्योंकि यहां पर भी सेवरेबिलिटी आ जाती है। ठीक है, आओ सर्विसेज को थोड़ा सा एनालाइज करते हैं। जनरल डेफिनेशन क्या है? Anything other than goods, money और सिक्योरिटीज। तो आप लोग देख सकते हो मनी और सिक्योरिटीज जो है वो ना तो गुड्स होगी ना तो सर्विसेज होगी, right. Includes activities relating to the use of money और its conversion with a separate consideration. ठीक है, तो यूज ऑफ मनी का मतलब क्या हो गया? अगर मैंने बैंक में पैसा जमा किया और उसके लिए बैंक मेरे को कंसिडरेशन देगा बाय वे ऑफ इंटरेस्ट, तो इसको सर्विसेज डेफिनेटली माना जाएगा। ठीक है, कॉमन अंडरस्टैंडिंग ऑफ सर्विस है economic activity that is intangible, not stored, does not result in ownership. ठीक है, this is consumed at the point of sale, but इसका बेनिफिट जो है वो लंबे समय तक रह सकता है। आओ ट्रांजैक्शंस इन मनी के बारे में बात करते हैं। प्योर ट्रांजैक्शन इन मनी तो ना तो गुड्स है ना तो सर्विस है, लेकिन मनी में अगर मनी का यूज करने के लिए कोई ट्रांजैक्शन हो रहा है जिसके लिए सेपरेट कंसिडरेशन चार्ज की जा रही है तो इसको सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा। ठीक है, तो if a separate fees charge for the conversion और change in the form, currency और डिनोमिनेशन, तो ये सप्लाई होगा। <coughs> डायरेक्ट एक्सचेंज और चेंज विदाउट फी, ये सप्लाई बिल्कुल भी नहीं होगा। मैंने आपको 2000 का नोट दिया, आपने मेरे को पांच पांच सौ के चार नोट दे दिए, बिल्कुल भी सप्लाई नहीं है। मैंने आपको 2000 का नोट दिया, आपने मेरे को 1900 रुपए दे दिए, उसके बदले छुट्टे 1900 रुपए दे दिए, और ये कन्वर्जन करने के लिए आपने 100 रुपए की फीस काट ली, इस पर GST लगेगा।
Direct money transactions without a fee are not services, those with fee are subject to GST. Bank interest बिल्कुल उसमें आ जाता है, सर्विसेज में आ जाता है, एक्सक्लूजन में नहीं है। Depositing money in a bank is considered a supply of service because the bank pays interest. Personal money transfers बिल्कुल भी नहीं है, सर्विस नहीं है, <clears throat> तो ये एक्सक्लूड हो जाएगा। Money given without charging anything, that is a father giving money to his children, is not considered as a service. Security transactions, ठीक है, तो अगर ब्रोकरेज सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, जैसे ग्रो जीरोधा वगैरह, उन पर मैं शेयर्स खरीद रहा हूं, वो लोग क्या कर रहे हैं, शेयर्स खरीदने के लिए ब्रोकरेज सर्विसेज ले रहे हैं, ब्रोकरेज ले रहे हैं, तो ये ब्रोकरेज पे GST लगेगा, लेकिन शेयर्स खरीदने पर कोई GST नहीं होगा। डायरेक्ट ट्रांजैक्शन इन सिक्योरिटीज आपका सर्विस से एक्सक्लूडेड होता है। तो transactions transactions in securities are not services, but brokerage services facilitating these transactions are, ठीक है। ऑलराइट, आगे चलते हैं। अब देखो एक और अमेंडमेंट यहां पर आया हुआ है, एक और सर्कुलर आया है। This is a very important amendment, ठीक है। बेसिकली तीन अमेंडमेंट्स हैं सप्लाई वाले चैप्टर में, ठीक है, तीन अमेंडमेंट्स हैं। एक अमेंडमेंट हम लोगों ने वहीं पर देख लिया एक्शनेबल क्लेम्स के अंदर, जो स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स है उसमें तीन एक्शनेबल क्लेम्स को जोड़ा गया है। Online money gaming, virtual digital assets के बारे में हम लोगों ने बात की। दो और सर्कुलर्स हैं जो कि आपके सप्लाई के चैप्टर के अंदर अमेंडमेंट्स की तरह से यहाँ पर आए हुए हैं, उनमें से एक अमेंडमेंट ये है, आओ इसको देखते हैं। तो clarification on taxability of shares held in a subsidiary company by holding company, ठीक है। एक होल्डिंग कंपनी के पास सब्सिडियरी कंपनी में उसके शेयर्स हैं, ठीक है। सपोज एक ए लिमिटेड है, सब होल्डिंग कंपनी है, बी लिमिटेड एक सब्सिडियरी कंपनी है। ऑब्वियसली ए लिमिटेड के पास बी लिमिटेड के शेयर्स होंगे, ठीक। Securities are considered as neither goods nor services as per section 252 and 202 of the CGST Act 2017. Further, no services being provided by the holding company to the subsidiary merely by holding the shares of the subsidiary company unless there's a separate supply of services in accordance with section 7 of the CGST Act. Hence, the activity of holding of shares of subsidiary company by the holding company per se cannot be treated as supply of services and cannot be taxed under GST. ठीक है, तो यहां पर यह सवाल उठा था कि होल्डिंग कंपनी के पास सब्सिडियरी कंपनी के शेयर्स हैं, तो क्या होल्डिंग कंपनी सब्सिडियरी को कोई सप्लाई दे रही है, कोई सर्विसेज वगैरह दे रही है? कुछ भी नहीं दे रही है। तो सिंपल सा क्लैरिफिकेशन है, कह रहा है अगर होल्डिंग कंपनी सब्सिडियरी कंपनी के शेयर्स को होल्ड कर रही है तो सिर्फ होल्ड, सिर्फ शेयर्स को होल्ड करने की वजह से होल्डिंग कंपनी कोई सप्लाई वगैरह थोड़ी दे रही है, कोई सर्विसेज थोड़ी दे रही है, तो उसको सप्लाई बिल्कुल भी नहीं माना जाएगा। ठीक है, अलग अलग प्रकार की सप्लाईज होती हैं GST लॉ में, एक एक करके हम लोग यहाँ पर पढ़ते हैं। इसको चार पार्ट्स में देखेंगे, हर सप्लाई के लिए डेफिनेशन देखेंगे, उनके की कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे, इंक्लूजन क्राइटेरिया देखेंगे और एक्सक्लूजन क्राइटेरिया भी हम लोग देखते हुए चलेंगे। ठीक है, सबसे पहले बात करेंगे टैक्सेबल सप्लाई के बारे में। तो सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और both which is leviable to tax, ये हो गई आपकी टैक्सेबल सप्लाई। इसमें गुड्स और सर्विसेज आने चाहिए। Must fall within the definition of supply leviable to GST, should not be specified under schedule 3।
ठीक है, अगर कोई भी सप्लाई Schedule 3 में स्पेसिफाइड है तो वो आपकी टैक्सेबल सप्लाई नहीं होगी। Schedule 3 साफ-साफ ये कहता है कि इन चीजों को ना तो सप्लाई ऑफ गुड्स मानना है, ना ही सप्लाई ऑफ सर्विसेज मानना है। ठीक है, नॉन टैक्सेबल सप्लाई के बारे में बात करते हैं तो सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और both not leviable to tax under GST और आईजीएसटी एक्ट। ठीक है, एक ऐसी सप्लाई जिस पर GST लगेगा ही नहीं, एक ऐसी सप्लाई जिस पर GST लगेगा ही नहीं, वो आपकी नॉन टैक्सेबल सप्लाई है। Excludes alcoholic liquor for human consumption. क्या आप alcoholic liquor for human consumption को नॉन टैक्सेबल सप्लाई बोल सकते हो? आपके मन में आएगा मे बी हाँ सर, लेकिन नहीं बोल सकते। ठीक है, नहीं बोल सकते क्योंकि alcoholic liquor for human consumption GST के स्कोप में सप्लाई ही नहीं है। ठीक है, GST के स्कोप में सप्लाई ही नहीं है। तो यहां पर वही लिखा हुआ है कि non taxable supply excludes alcoholic liquor for human consumption. मतलब we can not call alcoholic liquor for human consumption a non taxable supply. Why? Because it's, because it is not even a supply. Alcoholic liquor for human consumption तो सप्लाई ही नहीं है ना, तो इसलिए ये नॉन टैक्सेबल, टैक्सेबल तो दूर की बात है, right. It must be a supply as defined, excluded from GST scope. ठीक, supplies covered by exemptions, nil rated और zero rated are not non taxable. तो जो nil rated supplies होंगी या जीरो रेटेड सप्लाईज होंगी या नॉन टैक्सेबल सप्लाईज होंगी, ठीक है, उनको, सॉरी, जो nil rated supplies होंगी, एग्जेम्प्ट सप्लाईज होंगी, exempt supplies, nil rated supplies या जीरो रेटेड सप्लाईज, इनको, इनको नॉन टैक्सेबल सप्लाई नहीं बोला जाएगा, इनको नॉन टैक्सेबल सप्लाई नहीं बोला जाएगा। निल रेटेड सप्लाईज कौन सी होती हैं? वो, वो सप्लाईज होती हैं जो GST के रेट में, GST का जो रेट वाला शेड्यूल है उस रेट शेड्यूल के आगे उन सप्लाईज के सामने जीरो लिखा हुआ है, वो गई आपकी nil rated supplies. Exempt supplies कौन सी होती हैं? जिनको गवर्नमेंट एक नोटिफिकेशन के जरिए बताती है कि ये सप्लाईज आपकी एग्जेम्प्ट सप्लाईज है। तो supply of any goods और सर्विसेज और both which attracts nil rate of tax और होली एग्जेम्प्ट फ्रॉम टैक्स। तो या तो वो सप्लाईज निल रेटेड है या तो होली एग्जेम्प्ट है, ये सारी की सारी एग्जेम्प्ट आ जाएंगी। इंक्लूड्स नॉन टैक्सेबल सप्लाई। तो एग्जेम्प्ट सप्लाई एक बड़ा ब्रॉडर टर्म है, ये तीन चीजों को कंसिडर करके हुए चलता है, non taxable supply, nil rated supply और exempt by way of notification. ठीक, तो इंक्लूड क्या क्या हो गया इसमें? Taxable at nil rate, wholly exempted by notification, includes non taxable supplies. लेकिन इसमें क्या क्या नहीं आएगा? Zero rated supplies not considered as exempt, ये एग्जेम्प्ट सप्लाई में नहीं आएगा। ठीक है, जीरो रेटेड सप्लाईज कौन सी होती हैं? जीरो रेटेड सप्लाईज वो होती हैं जिनको या तो आप गुड्स का एक्सपोर्ट कर रहे हो या तो सर्विसेज का एक्सपोर्ट कर रहे हो, तो ये आपकी जीरो रेटेड सप्लाईज होंगी, या फिर आप एसईजेड डेवलपर को या एसईजेड यूनिट को सप्लाई कर रहे हो तो उसको जीरो रेटेड सप्लाई बोला जाएगा। ठीक है, इसकी खास बात क्या होती है कि आउटपुट्स पर देखो, क्योंकि ये जीरो रेटेड होती है तो जब आप सामान बेचते हो, जब आप एक्सपोर्ट करते हो या एसईजेड डेवलपर को देते हो, तो उससे आप GST तो लेते नहीं हो, तो आपके इनपुट तो वैसे वेस्ट हो जाते। ठीक है, निल रेटेड में, एग्जेम्प्ट सप्लाईज में, <coughs> <coughs> नॉन टैक्सेबल सप्लाईज में, इन सब में आपके जो इनपुट्स हैं वो वेस्ट हो रहे हैं, क्योंकि इनपुट का क्रेडिट आपको मिल ही नहीं रहा है। इनपुट का क्रेडिट आप लोगे किसके अगेंस्ट, ठीक है। लेकिन जीरो रेटेड टैक्स में क्या होता है, जो भी आपके इनपुट्स होते हैं वो रिवर्स हो जाते हैं, तो वो आपको वापस मिल जाता है। तो input tax credit is available for inputs used, enables tax free output without blocking input tax credit, और ये एक्सक्लूजन्स आपका नॉन, uh, नॉट एप्लीकेबल आ जाता है। इनवर्ड सप्लाई क्या होती है? रिसीट ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ बाय परचेज, एक्विजिशन और एनी अदर मींस, ठीक है। तो यहाँ पर रिसीट्स के बारे में बात हो रही है। This covers all the persons whether registered और अनरजिस्टर्ड। ध्यान दो, does not use the term supply, hence has a broader scope. तो इनवर्ड सप्लाई के अंदर जो वर्ड यूज किया है वो है रिसीट ऑफ गुड्स और सर्विसेज, ठीक है। आउटवर्ड सप्लाई का मतलब क्या है? सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और both made by a taxable person in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, ठीक है। तो आउटवर्ड सप्लाई क्या हो गई? सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस। तो अगर किसी चीज को आउटवर्ड सप्लाई बोलना है तो उसके लिए उस चीज को सप्लाई होना पड़ेगा, ठीक है। तो it must be in the course और furtherance of business, must first be a supply as per GST law and recipients not amounting to, receipts not amounting to supply, personal use not included, ठीक। फिर हमारे पास आता है कॉम्पोजिट सप्लाई और मिक्स्ड सप्लाई, ठीक है। तो जब आप दो या दो से ज्यादा चीजों को मिलाकर सप्लाई करते हो तो या तो वो कॉम्पोजिट सप्लाई होंगी या तो वो मिक्स सप्लाई होंगी। अगर वो नेचुरली बंडल्ड है तो कॉम्पोजिट सप्लाई है, अगर वो नेचुरली बंडल्ड नहीं है तो वो मिक्स सप्लाई है। कॉम्पोजिट सप्लाई में क्या होता है, जो टैक्सेबिलिटी होगी वो प्रिंसिपल सप्लाई के रेट के हिसाब से पूरी की पूरी वैल्यू पर टैक्स लगेगा। मिक्स सप्लाई में क्या होता है कि जो भी हाईएस्ट रेट ऑफ टैक्स होगा वो वहां पर अट्रैक्ट हो जाता है। देखो definition, a supply comprising two or more taxable supplies that are naturally bundled and supplied in conjunction with each other, with one being a principal supply. Mixed, two or more individual supplies made together for a single price which do not constitute a composite supply. Principal supply, तो composite supply के अंदर principal supply present होती है. The composite supply is treated as a supply of the principal supply. Mixed supply not applicable as the supplies are independent. <clears throat> ठीक, बंडलिंग के बारे में बात करें तो supplies are naturally bundled in the ordinary course of business और यहाँ supplies are not naturally bundled, यहाँ पर supplies are not naturally bundled. Determination of tax liability के बारे में अगर हम लोग यहाँ बात, बात करें तो this is taxed as single supply based on the principal supplies GST rate. तो वही मैंने आपको बताया कि टैक्सेबिलिटी कैसे होगी, सिंगल सप्लाई का एक ही रेट लगेगा, जो प्रिंसिपल सप्लाई का रेट है वो पूरे के पूरे उस पर लग जाएगा। Tax based on the supply that attracts the highest rate of tax among the included supplies. Indicators of bundling ये केस टू केस बेसिस पर डिपेंड करता है, ठीक है। Example, mobile phone sold with a factory, hotel stay with complimentary meals, ये नेचुरली बंडल्ड है, ठीक। लेकिन मिक्स सप्लाई में क्या हो गया, gift basket containing taxable goods of different tax rate sold for a single price, ये सारे के सारे आपके क्या हो गई, आर्टिफिशियल बंडलिंग है। Taxation criteria, entire value classified as a principal supply. यहां पर each supply in the bundle can have independent tax rates, highest rate is applied to the entire bundle. बाकी considerations depends on the natural necessity and customer expectation of the bundling. और ये क्या है, मिक्स सप्लाई में applies when supplies carry independent significance and are offered for single, single price without being a composite supply.
कुछ कॉम्पोजिट सप्लाईज के ऊपर सीबीआईसी ने क्लैरिफिकेशंस दिए हैं, ठीक है। एक तो प्रिंटिंग इंडस्ट्री के ऊपर दिया हुआ है। डिलेमा क्या था? Difficulty in deciding whether the supply is categorized as goods or services due to contracts involving both. तो प्रिंसिपल जो प्रिंटिंग इंडस्ट्री है वो गुड्स और सप्लाई दोनों चीजें आ रही थी, तो इसको कॉम्पोजिट बोलना है या इसको मिक्स्ड बोलना है, ठीक है। तो इसमें प्रिंसिपल सप्लाई क्या होगी, depends on the determination of the principal supply, और इसका क्लासिफिकेशन किया गया है कॉम्पोजिट में, ठीक है। तो जो प्रिंटिंग इंडस्ट्री आपको सप्लाई देती है वो हमेशा कॉम्पोजिट सप्लाई होगी, वो हमेशा कॉम्पोजिट सप्लाई होगी। अब कॉम्पोजिट सप्लाई तो हो गई, अब ये सप्लाई ऑफ सर्विसेज है या सप्लाई ऑफ गुड्स है, ये डिपेंड करेगा अलग-अलग केसेस पर। तो पहला केस है प्रिंटिंग ऑफ Books एटसेट्रा। देखो, for printed items like books, pamphlets, brochures etcetera where content is provided by the recipient and physical inputs, uh, by the printer, printing services is a principal supply. ठीक है, मैं किसी किताब में जैसे शुचिता प्रकाशन को जाकर मैं अपना कंटेंट देता हूं, अब वो वहां पर प्रिंटर और वो सारी चीजें कर रहे हैं, तो वो मेरे को सर्विसेज दे रहा है, ठीक है। तो Shuchita Prakashan is providing me services, मैं उसको कंटेंट दे रहा हूं, ठीक है, और वो अपना कागज और बाइंडिंग वगैरह करके मेरे को किताब बनाकर दे रहे हैं। तो that Shuchita Prakashan is basically providing me a printing service, और ये हो जाएगा आपका सप्लाई ऑफ सर्विसेज, ठीक है। Printing of envelopes etcetera, printing of envelopes etcetera, इसमें क्या हो गया कि मैं आर्चीज पर जाता हूं, कोई एक मग उठाता हूं, कोई एक एनवेलप उठाता हूं और कहता हूं यार इसमें मेरी गर्लफ्रेंड का नाम छाप के मेरे को दे दो, ठीक है। तो अब आर्चीज पे जाकर मैं वो मग या वो मैं, अ, एनवेलप्स खरीद रहा हूं, तो ये हो गया आपका सप्लाई ऑफ गुड्स, और यहां पर जो प्रिंसिपल सप्लाई है वो आपकी गुड्स की मान ली जाती है, ठीक। आगे देखो, food supply to patients, food supply to patients, तो अगर हॉस्पिटल के अंदर पेशेंट्स हैं उनको खाना दिया जा रहा है, ठीक है, हॉस्पिटल के अंदर पेशेंट्स हैं, उन पेशेंट्स को डॉक्टर्स के रिकमेंडेशन के ऊपर, अ, डॉक्टर्स के रिकमेंडेशन के बेसिस पर खाना दिया जा रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, ये आपकी कॉम्पोजिट सप्लाई हो जाएगी, ये हेल्थ केयर सर्विसेज में आ जाएगी, ठीक है। लेकिन कोई बाहर जो अटेंडेंट्स वगैरह है वो अगर खाना खरीद कर खा रहे हैं तो वो आपकी टैक्सेबल सप्लाई हो जाएगी, वो टैक्सेबल सप्लाई हो जाएगी। क्यों? देखो, हॉस्पिटल के अंदर अगर आप जा रहे हो और वहां पर आप हेल्थ केयर सर्विसेज ले रहे हो, हेल्थ केयर सर्विसेज के साथ नर्स आपको बीच-बीच में खाना भी खिला रही है, तो फिर यहां पर क्या हो गया, ये बेसिकली कॉम्पोजिट सप्लाई है जहां पर हेल्थ केयर के साथ-साथ खाना नेचुरली बंडल्ड है। तो ऐसे में जो प्रिंसिपल सप्लाई है वो हेल्थ केयर सर्विसेज हो गई और ये आपकी कॉम्पोजिट सप्लाई मान ली जाती है, ठीक है। लेकिन अगर कोई अटेंडेंट है जो वहां पर है, उसके कैफेटेरिया में खाना खा रहा है, तो ये आपकी टैक्सेबल सप्लाई हो जाती है, ठीक है, ये आपकी टैक्सेबल सप्लाई हो जाती है। Bus body building, bus body building मतलब बसेस की, ट्रक्स की अगर आउटर बॉडी को बनाया जा रहा है तो ये कंप्लीटली डिपेंड करेगा केस टू केस बेसिस पर, ठीक है, ये completely case to case basis पर डिपेंड करेगा। Combination of goods and services classification depends on the principal supply which varies case by case, ठीक।
And similarly retreading of tyres भी है। तो रीट्रेडिंग ऑफ टायर्स मतलब क्या होता है, जो टायर होता है ट्यूब के ऊपर अलग से रबर लगी हुई होती है, ठीक है, तो या फिर लोहे का एक ढांचा होता है उसके ऊपर ट्यूब लगी हुई होती है और उसके ऊपर रबर लगी हुई होती है। अगर मैं अपना कोई पुराना टायर ले जाकर कह रहा हूं कि इसकी रीट्रेडिंग कर दो, तो जो दुकानदार है वो मुझे सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन अगर मैं जाकर दुकानदार से पुराना रीट्रेडेड टायर खरीद रहा हूं तो ये सप्लाई ऑफ गुड्स मान लिया जाता है, ठीक है। एक और हमारा लास्ट अमेंडमेंट जो यहां पर आया हुआ है वो ये है, clarification on taxability of supply of food and beverages in cinema halls. ठीक है, सिनेमा हॉल्स में जो फूड और बेवरेज मिल रहा है उसकी टैक्सेबिलिटी कैसे होगी, तो देखो, it has been clarified that supply of food or beverages in a cinema hall shall be taxable as restaurant service. Restaurant service की तरह उसकी टैक्सेबिलिटी होगी as long as अगर the food or beverages are supplied by way of or as part of a service. ठीक है, अब सिनेमा हॉल्स बेसिकली क्या कर रहे हैं, पिक्चर दिखा रहे हैं आपको, एंटरटेनमेंट सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। तो अगर एंटरटेनमेंट सर्विस के अंदर ही वो फूड और बेवरेजेस भी आपको सप्लाई किए जा रहे हैं तो इसको रेस्टोरेंट सर्विस की तरह से टैक्सेबल किया जाएगा। And supplied independent of the cinema exhibition service, and supplied independent of the cinema exhibition service, ये इंडिपेंडेंट है, ठीक। It is further clarified that when the sale of cinema ticket and supply of food and beverages are clubbed together and such bundled supply satisfies the test of a composite supply, the entire supply will attract GST at the rate applicable to the service of exhibition of cinema, that is the principal supply. That is the principal supply. ठीक है, तो यहां पर <clears throat> दो चीजों का क्लैरिफिकेशन दिया हुआ है, यहां पर दो चीजों का क्लैरिफिकेशन दिया हुआ है। सबसे पहली बात इसको देख लो, ये बड़ा सिंपल सा है, ये बड़ा सिंपल सा है कि अगर मूवी का टिकट बेचा जा रहा है, ठीक है, मूवी का टिकट बेचा जा रहा है और उसके साथ जैसे जब आप बुक माई शो पे टिकट परचेज करते हो तो वहां पर वो स्नैक्स वगैरह ऐड करने के लिए पहले से ही बोल देता है, ठीक है, वहां पर वो स्नैक्स वगैरह ऐड करने के लिए पहले से ही बोल देता है। तो अब वो मूवी के टिकट के साथ उसमें पॉपकॉर्न वगैरह भी वो ऐड करने का ऑप्शन दे देता है, तो क्लब करके वो पूरा का पूरा एक प्राइस बताया जा रहा है। तो ऐसे में क्या हो गया, ये आपका कॉम्पोजिट, कॉम्पोजिट सप्लाई हो गई और जो सिनेमा का एग्जीबिशन है, ठीक है, यही आपकी प्रिंसिपल सप्लाई है और इसके बेसिस पे पूरा का पूरा टैक्सेबल हो जाएगा, राइट। दूसरी चीज जो यहां पर दी हुई है कि सिनेमा हॉल के अंदर अगर आपको फूड या बेवरेजेस सप्लाई किए जा रहे हैं उनको रेस्टोरेंट सर्विस माना जाएगा अगर food and beverages are supplied by way of और एज पार्ट ऑफ सर्विस, ठीक है, वो सिनेमा की सर्विस के साथ साथ दिया जा रहा है, उसके पार्ट का है, and supplied independent of the cinema exhibition service, मतलब सिनेमा एग्जीबिशन सर्विस अलग है और ये वाला अलग है। काउंटर से जाकर खरीद रहे हो रेस्टोरेंट सर्विस, ठीक है, काउंटर से जाकर आप खरीद रहे हो तो रेस्टोरेंट सर्विस, अगर क्लब करके खरीद रहे हो तो एग्जीबिशन सर्विस, ठीक है। काउंटर से जाकर आप अगर खरीद रहे हो, जैसे काउंटर पे जाता ना, पीवीआर का टिकट लिया मैंने, पिक्चर ले लिया, पिक्चर का टिकट लिया और वहां पर काउंटर पे जाके ऑर्डर कर दिया, काउंटर पे जाके ऑर्डर किया, मैंने कहा भाई सीट पे पहुंचा देना मेरा ऑर्डर, अब वो सीट पर पहुंचा रहा है मेरा ऑर्डर, तो इसको रेस्टोरेंट सर्विस बोलेंगे, ठीक है, इसको हम रेस्टोरेंट सर्विस बोलेंगे कि वो बर्गर दे रहा है, वो पॉपकॉर्न लाकर दे रहा है, कोल्ड ड्रिंक लाकर दे रहा है, तो ये हो गई रेस्टोरेंट सर्विस, ठीक है। तो मूवी का टिकट अलग दिया, मूवी का टिकट अलग दिया और खाने पीने का पैसा मैंने अलग दिया। अगर मूवी का टिकट और खाने पीने का पैसा मिलाकर मैंने दिया तो इसको हम लोग कॉम्पोजिट सप्लाई मानेंगे और जो प्रिंसिपल सप्लाई होगी वो होगी एग्जीबिशन ऑफ सिनेमा। उस रेट पर पूरे पैसे पर, उस रेट पर पूरे के पूरे अमाउंट पर GST लग जाएगा। मेरी बुक में इस पर 96 क्वेश्चंस हैं and trust me all the questions are important. लेकिन सर एग्जाम से एक दिन पहले ये 96 के 96 क्वेश्चंस कैसे होंगे? हो जाएंगे, क्योंकि सारे छोटे-छोटे क्वेश्चंस हैं। ठीक है, देखो अभी हम लोगों को एक घंटा पांच मिनट यहां पर हो चुका है। ठीक है, मैंने आपको पूरा बड़ा सा चार्ट दिखाकर सप्लाई का रिवीजन करवाया है, लेकिन जब तक आप क्वेश्चंस के थ्रू उसको अप्लाई नहीं कर पाओगे ना, तब तक ये पूरा चार्ट आपके दिमाग में बैठेगा नहीं। ठीक है, एक चीज और मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आप इस चार्ट को अपने आप से बनाओ। मैंने आपको बनाकर दे दिया, पीडीएफ में भी अवेलेबल है, लेकिन फिर भी आप इस चार्ट को अपने आप से बनाओ। अपने आप से बनाओगे ना तो चीजें आपके दिमाग में और बैठेंगी। और सभी क्वेश्चंस आपको करने, सब बहुत छोटे-छोटे क्वेश्चंस हैं, सारे के सारे बहुत छोटे-छोटे क्वेश्चंस हैं। इन सभी क्वेश्चंस को आप लोगों को करना जरूर है। ठीक है, this completes our revision on supply under GST. चलिए सर शुरू किया जाए अपना revision of the chapter place of supply. तो प्लेस ऑफ सप्लाई पहले CA फाइनल में होता था, ठीक है, अभी भी पूरा का पूरा CA फाइनल में ही है, लेकिन उसका थोड़ा सा पोर्शन, जितना भी सेक्शन सेक्शन वाइज वाला पोर्शन था उसको CA Intermediate में इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। तो जितने भी क्वेश्चंस CA फाइनल में आए हुए थे for all those sections and for everything that we have studied so far, those questions are relevant for CA intermediate as well, and you can find all those questions in my book, चाहे वो RTP हो, MTP हो, past examination questions हो, a lot of, uh, extra practice questions हो, everything is there in the book. मैं आप लोगों को क्विकली ये वाला चैप्टर बता देता हूं कि ये है क्या। देखो बड़ी सिंपल सी चीज है। प्लेस ऑफ सप्लाई का मतलब क्या है? आपको गुड्स या सर्विसेज कहां पर सप्लाई किए जा रहे हैं। ठीक है, अब इसमें ज्यादा दिमाग बिल्कुल नहीं लगाना है। जो लोग इसमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाएंगे, कॉमन सेंस से चलेंगे ना, उन लोगों को ये वाला चैप्टर बहुत जल्दी समझ में आएगा। ठीक है, जो लोग ज्यादा दिमाग लगाएंगे या थोड़ा सा इसको कॉम्प्लिकेट करने की कोशिश करेंगे, वहां पर दिक्कत होगी। ठीक है, प्लेस ऑफ सप्लाई, सप्लाई की जगह, ठीक है, कहां पर आपको गुड्स सप्लाई किए जा रहे हैं, कहां पर आपको सर्विसेज सप्लाई की जा रही हैं, वो हो गया प्लेस ऑफ सप्लाई। ठीक है, वो हो गया प्लेस ऑफ सप्लाई। अब जाहिर सी बात है, this is not so much easy as it sounds, ठीक है, लेकिन it's actually not as difficult as people make it to be, right? तो बहुत ही कॉमन सेंस वाली चीजें हैं प्लेस ऑफ सप्लाई। और, uh, सवाल ये उठता है कि why do we need to find out the place of supply? ठीक है, प्लेस ऑफ सप्लाई जानने की हम लोगों को जरूरत क्या है? क्योंकि प्लेस ऑफ सप्लाई से ही पता चलता है कि कोई भी सप्लाई इंट्रा स्टेट है या इंटर स्टेट है। ठीक है, तो द थिंग is, कि जब भी सप्लायर की लोकेशन, जब भी सप्लायर की लोकेशन और प्लेस ऑफ सप्लाई अलग-अलग स्टेट्स में या अलग-अलग यूनियन टेरिटरीज में या कोई एक स्टेट में कोई दूसरा यूनियन टेरिटरी में होता है तो इसको इंटर स्टेट सप्लाई बोला जाता है। ठीक, तो इंटर स्टेट सप्लाई होने के लिए जो दो चीजें आप लोगों को देखनी है, एक तो लोकेशन ऑफ सप्लायर और दूसरा प्लेस ऑफ सप्लाई। ठीक है, सप्लायर कहां पर बैठा हुआ है और सप्लाई कहां हो रही है, सप्लाई कहां पर कंज्यूम की जा रही है। ठीक है, और अगर मान लो ऐसा नहीं है, मतलब लोकेशन ऑफ सप्लाई और प्लेस ऑफ सप्लाई एक ही स्टेट के अंदर है तो वो आपकी इंट्रा स्टेट सप्लाई हो जाएगी। ठीक है, इसीलिए प्लेस ऑफ सप्लाई को जानना बहुत जरूरी हो जाता है, राइट। अब हम लोगों के पास यहां पर CA Intermediate के लेवल पर दो सेक्शंस हैं, एक तो है सेक्शन 10 ऑफ द आईजीएसटी एक्ट। ठीक है, तो अभी तक हम लोगों ने जितने भी सेक्शंस पढ़े हैं, अभी तक हम लोगों ने जितने भी सेक्शंस पढ़े हैं, चाहे वो सेक्शन 7 हो सप्लाई वाला, चाहे वो सेक्शन 8 हो मिक्स्ड सप्लाई कॉम्पोजिट सप्लाई वाला, चाहे वो सेक्शन 9 हो लेवी ऑफ GST वाला, चाहे वो सेक्शन 10 हो कॉम्पोजिशन लेवी वाला, लेकिन ये जो 7 8 9 10 सेक्शंस हम लोगों ने पढ़े हैं ये सीजीएसटी एक्ट 2017 के सेक्शंस पढ़े। ठीक है, अभी हम लोग जो सेक्शन पढ़ रहे हैं आज वो हम लोग सेक्शन 10 और सेक्शन 12 पढ़ेंगे आईजीएसटी एक्ट के। ठीक है, आईजीएसटी एक्ट के। तो देखो सेक्शन 10 जो है वो गुड्स की प्लेस ऑफ सप्लाई डिटरमिन करने में मदद करता है और सेक्शन 12 जो है वो सर्विसेज की प्लेस ऑफ सप्लाई डिटरमिन करने में मदद करता है। ठीक है, तो एक एक करके हम लोग चलते हैं यहाँ पर। सेक्शन 10 के अंदर, सेक्शन 10 के अंदर सबसे पहले सेक्शन 10 1A। ठीक है, ये कह रहा है अगर सप्लाई में मूवमेंट ऑफ गुड्स इन्वॉल्व है, अगर सप्लाई में मूवमेंट ऑफ गुड्स इन्वॉल्व है तो सिंपली क्या हो जाएगा, place of supply will be what, जहां पर गुड्स फाइनली जा रहे हैं। ठीक है, कॉमन सेंस कि सप्लाई कहां हो रही है, जहां पर गुड्स फाइनली जा रहे हैं। मैं यहां पर अगर प्रयागराज में बैठ के, प्रयागराज उत्तर प्रदेश में बैठ के कोई सामान भेज रहा हूं, सपोज बैंगलोर कर्नाटका, तो place of supply will be what, Bangalore Karnataka, क्योंकि गुड्स सप्लाई कहां हो रही है, सप्लाई अल्टीमेटली वहां पर हो रही है। ठीक है, तो location of the goods at the time the movement terminates for delivery. ठीक है, एडिशनल इंफॉर्मेशन क्या है, applies to movement by supplier, recipient और अदर पर्सन। चाहे मैं मूवमेंट करवाऊं, चाहे रेसिपिएंट मूवमेंट करवाए, चाहे कोई और तीसरा बंदा मूवमेंट करवाए, ये हो जाता है। ठीक है, 10(1)(b जो है वो bill to ship to model में बात करता है। ठीक है, कि सपोज मैंने आपसे बोला कि आप किसी तीसरे बंदे को सामान भिजवा दो, ठीक है, तो अब आप सप्लाई कहां पर कर रहे हो, आप सप्लाई कर तो उस बंदे को रहे हो, आप सामान उधर भिजवा रहे हो, लेकिन आप सप्लाई तो मुझे दे रहे हो। ठीक है, मैं आपसे कुछ काम करने के लिए कह रहा हूं, मैं आपसे क्या कह रहा हूं कि you supply these goods where there, तो आप सप्लाई कर क्या रहे हो, आप सप्लाई मेरे को दे रहे हो। ठीक है, I am basically the third person. तो देखो, goods delivered on the direction of a third person, तो अगर मैं आपको कह रहा हूं कि आप तीसरे बंदे को गुड्स डिलीवर कर दो, आप उस बंदे को गुड्स डिलीवर कर दो, तो आप किसकी डायरेक्शन पे गुड्स उधर डिलीवर कर रहे हो, मेरी डायरेक्शन पे गुड्स उधर डिलीवर कर रहे हो। ठीक है, तो principal place of the business of the third person, तो क्योंकि आप सप्लाई मुझे दे रहे हो तो place of supply will be what, मेरा प्लेस ऑफ बिजनेस। ठीक है, applies when goods are delivered by supplier to a recipient on another और अनदर ऑन थर्ड पर्सन्स डायरेक्शन। ठीक है, फिर एक ही हो गया ten one C, supply does not involve movement of goods, ठीक है। Supply does not involve movement of goods मतलब जो भी गुड्स हैं वो आपकी प्लेस पर असेंबल हो रहे हैं, ठीक है, या गुड्स का मूवमेंट ही इन्वॉल्व नहीं है। असेंबली वाली तो खैर अलग वाली चीज है, यहाँ पर टेन वन डी में बात करेंगे असेंबली के बारे में, लेकिन यहाँ पर अगर मूवमेंट ऑफ गुड्स है ही नहीं, ठीक है, कस्टमर आ रहा है वहीं पर आपकी जगह से ही वो लेकर जा रहा है सामान को, तो आपको मूवमेंट करवाने की कोई जरूरत नहीं है। तो supply to a person other than a registered person, sorry ये तो दूसरा पढ़ लिया मैंने। Supply does not involve movement of goods में क्या हो गया, location of the goods at the time of delivery to recipient, ठीक है। तो मूवमेंट ऑफ गुड्स ना तो आपको करवाना है, ना तो रेसिपिएंट करवा रहा है, ना कोई तीसरा बंदा करवा रहा है, बस जो भी रेसिपिएंट है वो आ रहा है, आप ही की जगह से गुड्स उठाकर ले जा रहे हैं। तो supply does not involve movement of goods, ये हो गया, ठीक है। अब ये जो टेन वन सी ए है, ये एक नया सेक्शन यहां पर आ गया, आया गया है, आ, लाया गया है। Ten one C A is as per the IGST amendment act 2017, ठीक है। तो आईजीएसटी अमेंडमेंट एक्ट टेन वन सी ए को लाया है और इसके पीछे का जो लॉजिक है वो बड़ा सिंपल सा है, ठीक है। जैसे मैं गोवा गया, राइट, अब मैं गोवा गया घूमने, मैंने वहां की किसी लोकल शॉप से कोई सामान खरीद लिया, ठीक। अब वो सामान खरीद कर मैं यहां पर प्रयागराज उत्तर प्रदेश में ले आया, ठीक है। मैं गोवा गया, वहां से मैंने कुछ सामान खरीदा, मैं प्रयागराज उत्तर प्रदेश में ले आया, प्लेस ऑफ सप्लाई क्या हुआ, ठीक है, प्लेस ऑफ सप्लाई क्या हुआ। तो इस टाइप के कई सारे इश्यूज आए जहां पर ओवर द काउंटर सेल हो रही थी, अनरजिस्टर्ड पर्संस को सेल हो रही थी, जहां पर ओवर द काउंटर सेल हो रही थी, अनरजिस्टर्ड पर्संस को सेल हो रही थी। ये टूरिस्ट लोग थे, ठीक है, ये लोग सारे के सारे टूरिस्ट लोग थे और भी इस टाइप के कुछ और लोग थे। तो इनके लिए प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगी, तो उसके लिए आईजीएसटी अमेंडमेंट एक्ट ने सेक्शन 10 के अंदर सेक्शन टेन वन सी ए को इंट्रोड्यूस किया, ठीक है। तो supply to a person other than a registered person, unregistered person को हो रहा है, तो फिर अब क्या होगा, address of the person recorded on the invoice, if not available location of the supplier, ठीक है। तो क्या होगा कि अगर मैंने सपोज गोवा में जाकर कोई सामान खरीदा, उसने मेरे से पूछ लिया कि भाई ये कहां से हो, ठीक है, कहां से आए हो, और मैंने बता दिया प्रयागराज उत्तर प्रदेश, उसने सिर्फ इतना लिख दिया प्रयागराज उत्तर प्रदेश, उसने अपने बिल पर लिख दिया प्रयागराज उत्तर प्रदेश, तो, <clears throat> तो जो आपकी प्लेस ऑफ सप्लाई होगी वो प्रयागराज उत्तर प्रदेश हो जाएगी। और अगर मान लो उसने बिल पर मेरा एड्रेस नहीं लिखा, बिल पर अगर उसने मेरा एड्रेस नहीं लिखा, तो वो जहां पर है तो place of supply will be Goa, ठीक है। It's very simple. अगर बिल पर मेरा एड्रेस मेंशन्ड है तो प्लेस ऑफ सप्लाई मेरा एड्रेस हो जाएगा, जहां से मैं हूं, जो मेरा एड्रेस वाली स्टेट है वो हो जाएगा। Otherwise place of supply will be जहां से वो सप्लाई कर रहा है, जो भी लोकेशन ऑफ द सप्लायर है। अब यहां पर मेरा पूरा का पूरा एड्रेस लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ अगर स्टेट लिख दिया तो बात एकदम खत्म हो जाती है, ठीक है। तो address must be recorded, state name in the invoice deemed as address, ठीक है। इनवॉइस पर सिंपली स्टेट नेम भी अगर मेंशन हो गया तो उसको एड्रेस मान लिया जाएगा। देखो टेन वन सी ए से रिलेटेड पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन मैंने आप लोगों को यहाँ पर एकदम सिंपल भाषा में दिया हुआ है। Goods purchased over the counter in one state and transported to another state by the buyer. ठीक है, किसको अप्लाई कर रहा है ये? This often happens with people like migrant workers और tourists who go to one state, buy something and then bring it back to their home state. It also applies when people buy cars in a different state to save money on taxes and registration fee. ठीक है, कि किसी दूसरी स्टेट से गाड़ी खरीदी, उसके बाद उसको चलाकर अपनी स्टेट में ले आए। Why is it important for GST? When goods move across state lines like this, it can get confusing to figure out where the sale really happened for tax purposes. ठीक है, अब वो, अ, प्लेस ऑफ सप्लाई क्या मानी जाएगी, वो बात है। Therefore, it's important to determine the place of supply. What's the new rule? To clear up this confusion, a new part of the law, section 10(1) CA, was added on 1st October 2023. तो ये कब से आया है? ये 1st October 2023 के बाद से applicable होगा। It says that if you're not registered for GST and you buy goods to take under take to another state, अगर आप registered नहीं हो और आप सामान खरीद कर दूसरे state में लेकर जा रहे हो, the place of supply is considered to be, if your address is on the receipt, अगर आप रिसीट पर आपका एड्रेस है तो wherever you live according to the address written on the sales receipt. ठीक है, तो जो भी सेल्स रिसीट पर आपका एड्रेस लिखा होगा that will be the place of supply. If your address isn't on the receipt, अगर वो रिसीट पर आपका एड्रेस नहीं मेंशन्ड है तो where the store is located from where you bought the goods. ठीक है, तो जहां से आप सामान खरीद रहे हो वो वाला स्टोर आपके लिए प्लेस ऑफ सप्लाई हो जाएगा। एड्रेस का मतलब क्या हो गया? Just writing down the state you from on the receipt is enough, they don't need your full address. तो रिसीट पर आप अगर सिर्फ अपना स्टेट का, अ, स्टेट का नाम बता दोगे तो वो भी काफी हो जाएगा, पूरा एड्रेस आप लोगों को बताने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो प्लेस ऑफ सप्लाई का ये पहला अमेंडमेंट था सेक्शन 10(1) CA। ठीक है, 10(1) CA एक नया सेक्शन इंट्रोड्यूस किया हुआ है। कंटिन्यू करते हैं अपना रिविजन। 10(1) D, तो 10(1) D पहले भी था। ठीक है, अगर गुड्स असेंबल किए जा रहे हैं या इंस्टॉल किए जा रहे हैं ऑन साइट, तो जहां पर गुड्स, अ, अ, इंस्टॉल किए जा रहे हैं या जहां पर असेंबल किए जा रहे हैं वही आपकी प्लेस ऑफ सप्लाई हो जाएगी। तो प्लेस ऑफ इंस्टॉलेशन और assembly applies to composite supply involving goods and installation services. इसमें मैं आप लोगों को हमेशा पेपर फ्राई का एग्जाम्पल देता हूं। ठीक है, कि पेपर फ्राई से अगर मैंने कोई फर्नीचर का पीस मंगाया, वो मेरे घर पे पार्ट्स भेज रहे हैं और उन्हीं के बंदे आकर यहाँ पर उसको असेंबल कर रहे हैं, तो ये कॉम्पोजिट सप्लाई हो गई। Alright, 10(1) E, goods supplied on board conveyance. ठीक है, goods supplied on board conveyance, train में जो खाना वगैरह मिल रहा है, तो जहां पर गुड्स चढ़ रहे हैं ट्रेन में, that will be the place of supply. तो location at which the goods are taken on board, क्योंकि रास्ता लंबा है, ठीक है, रास्ता लंबा है। अब आप कैसे डिटरमिन करोगे कि कौन से, अच्छा बीच में छोटे-छोटे स्टेशंस भी बहुत सारे आ रहे हैं, तो पूरी ट्रेन जर्नी में आप कैसे डिटरमिन करोगे कि आपको वो सामान कब दिया गया? ठीक है, ट्रेन लेट भी होती रहती हैं वगैरह वगैरह, बहुत कुछ होता रहता है। तो इसलिए बड़ा सिंपल सा रूल रखा गया है, जिस स्टेट पे आपने ट्रेन में सामान चढ़ाया वो state will be the place of supply.
तो applies to conveyances like vessels, aircraft, trains और मोटर व्हीकल्स, ठीक है। तो ये छह क्लॉजेज हैं आपके सेक्शन 10(1 के अंदर, A B C C A D E, जिसमें 10(1 सी ए नया है, ठीक है। और फिर 10(2 क्या कह रहा है? 10(2 कह रहा है कि अगर इन छह क्लॉजेस से आपको नहीं समझ में आ पा रहा है तो फिर आप रूल्स पर जाइए और उसके लिए आपको CA Intermediate क्लियर करके CA Final में जाना होगा, ठीक है। तो place of supply can not be determined, determined in a prescribed manner, empowers government to establish a method for ascertaining the place of supply, ठीक है। ये हमारा हो गया है गुड्स का प्लेस ऑफ सप्लाई का रिविजन। सर्विसेज के बारे में बात करते हैं तो सर्विसेज में एक सेक्शन 12 है। जनरल रूल क्या कहता है? General rule place of supply of services का ये कहता है कि अगर रेसिपिएंट रजिस्टर्ड है, ठीक है, जनरल रूल है सेक्शन 12(2, बहुत सिंपल है। अगर रेसिपिएंट रजिस्टर्ड है, अगर रेसिपिएंट रजिस्टर्ड है तो जहां पर वो जो भी रजिस्ट्रेशन, जैसे मैं सिंपली मैं क्या कर रहा हूं, मैं एकाग्रता को सर्विसेज सप्लाई कर रहा हूं, ठीक है, मैं एकाग्रता को अपनी सर्विसेज सप्लाई कर रहा हूं। एकाग्रता रजिस्टर्ड है क्या? हाँ, एकाग्रता रजिस्टर्ड है, GST में रजिस्टर्ड है। कौन से स्टेट में रजिस्टर्ड है? मध्य प्रदेश में रजिस्टर्ड है। तो मैं जो एकाग्रता को सर्विसेज सप्लाई कर रहा हूं वो कौन से, उसके लिए प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगा? मध्य प्रदेश होगा, ठीक है, क्योंकि सर्विसेज है मेरी कहां पर कंज्यूम हो रही है, वो मध्य प्रदेश में कंज्यूम हो रही है, ठीक है, तो place of supply will be Madhya Pradesh, right. लेकिन ऐसे बहुत सारे और केसेस होते हैं जहां पर हम लोगों को 12(2 के अलावा कहीं और देखना होता है। तो जहां पर 12(2 के अलावा कोई और स्पेसिफिक केस किसी चीज के बारे में दिया हुआ है या किसी चीज के बारे में स्पेसिफिक रूल दिया हुआ है, तो वहां पर आप लोग 12(2 नहीं देखोगे, वहां पर आप लोग 12(2 बिल्कुल भी नहीं देखोगे, ठीक है। मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूं। अभी कुछ ही दिन पहले मेरे घर पे इस चीज को लेकर थोड़ी सी बहस हुई थी, ठीक है। बात यह हुई थी कि अगर मैं किसी दूसरे स्टेट में जाकर होटल में रहता हूं, अगर मैं किसी दूसरे स्टेट में जाकर होटल में रहता हूं, ठीक है, मैं प्रयागराज उत्तर प्रदेश में रजिस्टर्ड हूं, सपोज मैं कर्नाटका में होटल में जाकर रह रहा हूं, ठीक है, मैं कर्नाटका में बैंगलोर में कोई होटल बुक करके रह रहा हूं। अब होटल वाला जब मुझे बिल बनाकर देगा तो उसमें सीजीएसटी एसजीएसटी चार्ज करेगा या उसमें आईजीएसटी चार्ज करेगा? मैं कह रहा था उसमें सीजीएसटी एसजीएसटी चार्ज करना चाहिए, बाकी सब लोग कह रहे थे नहीं उसमें आईजीएसटी चार्ज करना चाहिए। मैंने कहा क्यों चार्ज करना चाहिए? क्योंकि सब लोग कह रहे थे कि तुम रजिस्टर्ड हो उत्तर प्रदेश में। मैंने कहा उससे फर्क क्या पड़ता है, मैं रजिस्टर्ड हूं या नहीं उससे फर्क क्या पड़ता है? तो बोले अरे तुम्हारी तो प्लेस ऑफ सप्लाई होगी। मैंने कहा बड़ा सिंपल सा रूल है, देखो, location of supplier place of supply. Location of supplier क्या हो गया? जो बंदा मेरे को होटल में अपनी सर्विसेज दे रहा है, कहां पर है वो? कर्नाटका में। Place of supply immovable property, place of supply, अगर जनरल रूल को छोड़ भी दो तो इसको एकदम और जनरल रूल देखो ना यार, मैंने एकदम बोला ना, एकदम कॉमन सेंस देखो, सप्लाई कंज्यूम कहां पर हो रही है, सप्लाई कंज्यूम कहां पर हो रही है? क्या उसने मेरे को उत्तर प्रदेश में होटल बना कर दिया, मैं उत्तर प्रदेश में रुक रहा हूं? नहीं ना। सप्लाई कंज्यूम कहां हो रही है? बैंगलोर कर्नाटका में। होटल कहां पर सिचुएटेड है? बैंगलोर कर्नाटका में। मैं कहां पर रुका हूं? बैंगलोर कर्नाटका में। मैं उसकी सर्विसेज कहां ले रहा हूं? बैंगलोर कर्नाटका में। How the hell does it matter कि मैं रजिस्टर्ड उत्तर प्रदेश में हूं? Make sense?
Location of supplier, place of supply, इन दो चीजों से फर्क पड़ता है, that's it. Location of supplier Bangalore Karnataka, place of supply जहां इमूवेबल प्रॉपर्टी सिचुएटेड है। कॉमन सेंस, सप्लाई कहां कंज्यूम होगी? जहां इमूवेबल प्रॉपर्टी सिचुएटेड है। कॉमन सेंस है ना यार ये तो, कि इमूवेबल प्रॉपर्टी अगर बैंगलोर में सिचुएटेड है, मैं वहीं के होटल में जाकर रह रहा हूं, तो मैं सप्लाई को कहां कंज्यूम कर रहा हूं? मैं बैंगलोर में कंज्यूम कर रहा हूं ना, तो place of supply will be what? The place of supply will be the place where the immovable property is located. And if the immovable property is located in Karnataka, if the supplier is also from Karnataka, तो इंट्रा स्टेट सप्लाई होगी ना, तो सीजीएसटी एसजीएसटी लगेगा। ठीक है, मैंने कहा बिल देख लो यार आप लोग, तो कह रहे नहीं होटल वाले गलत चार्ज कर रहे हैं। मैं कहा यार हद होती है। फिर फाइनली मेरे को ये रूल दिखाना पड़ा, तब जाके विश्वास हुआ उन लोगों का। मैं बता रहा हूं घर की मुर्गी दाल बराबर वाला सीन होता है। ठीक है, घर पे एक जीएसटी का टीचर बैठा है, कोई इज्जत ही नहीं उसकी, कोई बात नहीं भाई, हम रूल दिखा देंगे। मैं अपनी किताब लेकर गया था, देखो मेरी किताब में लिखा हुआ है ये। ठीक है, पहले तो इन्होंने ये तुम्हारी किताब तो बेकार है, <laughs> यार ऐसे थोड़ी होता है। ठीक, एनीवे, तो जनरल रूल फॉर सर्विसेज, घर वाले घर वाले ही रहेंगे, कुछ भी कर लो। एक बार ऐसे ही सुबह सुबह बात हो रही थी मेरी अंशुल सर से, ठीक है, और अंशुल सर कुछ कुछ तो बता रहे थे एकाग्रता में ये, एकाग्रता में वो वो वो, तो अचानक से मैंने हॉर्न बजाया, बोले कहीं बाहर निकले हो? मैंने कहा सर ब्रेड लेने आया हूँ। कहते हैं इंसान कितना भी बड़ा हो जाए घर वालों के लिए वही होगा, जा जाके ब्रेड लेके आ, जा जाके अंडे लेके आ, होगा तो ठीक है, अच्छी बात है, ग्राउंडेड रहना चाहिए। एनीवे आओ देखो, तो जनरल रूल क्या हो गया? General rule for services is location of recipient for registered persons or location of supplier for unregistered persons where recipient's location is not known. ठीक है, तो अगर रजिस्टर्ड है तो लोके, तो फिर जहां पर भी वो रजिस्टर्ड है वो, और अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो जहां पर भी सप्लायर है वो। ठीक है, applies when specific rules do not cover the service. अब स्पेसिफिक रूल्स में क्या क्या है? सबसे पहले है 12(3 services related to immovable property और लॉजिंग। ठीक है, अब इमूवेबल प्रॉपर्टी में क्या हो गया? Location of the immovable property boat या वेसल, यही आपकी प्लेस ऑफ सप्लाई हो गई। ठीक है, इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड अगर आपका है, अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड आपका वो है, वो हो रहा है, क्या बोलते हैं, सर्विस उससे रिलेटेड हो रही है, तो जहां पर इमूवेबल प्रॉपर्टी लोकेटेड है वो वाली आपकी प्लेस ऑफ सप्लाई हो जाएगी। Includes architectural, surveying, hotel stays, events etcetera. ठीक है, लेकिन अगर, लेकिन अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी इंडिया के बाहर है, अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी इंडिया के बाहर है, लेकिन, लेकिन सप्लायर और रेसिपिएंट दोनों के दोनों इंडिया में है, ठीक है, if the, if both the supplier and recipient are in India but the property is outside India, तो फिर location of the recipient will be the place of supply. Location of the recipient will be the place of supply. ठीक है, अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी बोट या वेसल एक स्टेट से ज्यादा स्टेट में है तो एरिया के हिसाब से या कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू के हिसाब से या फिर आईजीएसटी के रूल्स के हिसाब से प्रोपोर्शनेटली उसको डिवाइड किया जाएगा। ठीक है, तो applies to property spanning multiple locations. ये हो गया इमूवेबल प्रॉपर्टी वाला।
12 4 restaurant and catering, personal grooming, fitness, beauty and health services. अब इसमें देखो एकदम सिंपल सी चीज है, आप कहां कंज्यूम करते हो? कहीं अगर आप सैलून में जाकर बाल कटवा रहे हो, आप बाल कटवाने वाली सर्विसेज कहां कंज्यूम कर रहे हो? सैलून में कंज्यूम कर रहे हो ना, तो location where the services are performed, common sense, एकदम common sense, place of supply. Next, training and performance appraisal. Training and performance appraisal, location of the registered entity अगर बी टू बी है, और where the services physically conducted अगर बी टू सी है तो, ठीक है। तो यहां ट्रेनिंग या परफॉर्मेंस अप्रेजल के लिए इसने कहा कि अगर रजिस्टर्ड रेसिपिएंट है, अगर रेसिपिएंट रजिस्टर्ड है तो जहां पर भी वो रजिस्ट्रेशन रजिस्टर्ड एंटिटी की लोकेशन है वो, अदरवाइज जहां पर भी ये सर्विसेज फिजिकली कंडक्ट हो रही है वो वाली, मतलब ट्रेनिंग वाली सर्विसेज हो रही है वो। Differentiates based on the nature of the recipient, ठीक। Admission to events, amusement parks. अब आप कॉमन सेंस से बताओ इसके लिए प्लेस ऑफ सप्लाई कहां होगी? जहां पर वो पार्क सिचुएटेड होगा, ठीक है। प्लेस वेयर द इवेंट या पार्क इज सिचुएटेड, तो covers cultural, sporting, educational, entertainment events etcetera. आगे देखो 12 7 ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इवेंट्स, ठीक है, कहां होगा? जहां पर आप इवेंट्स ऑर्गेनाइज कर रहे हो, ठीक है। तो रजिस्टर्ड एंटिटीज के लिए location of the entity, unregistered entities के लिए वेयर the event is held. तो बस यहां पर आपको कुछ कुछ जगहों पर याद करना पड़ेगा, क्योंकि कुछ कुछ जगहों पर इन लोगों ने वो जनरल रूल को भी घुसा के रखा हुआ है कि रजिस्टर्ड है तो ये, अनरजिस्टर्ड है तो ये, ठीक है। Applies to various types of events and their ancillary services. आगे देखो, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स, मेल और कोरियर, ठीक। रजिस्टर्ड पर्संस के लिए location of such person, unregistered persons के लिए जहां पर गुड्स वो हैंड ओवर किए जा रहे हैं। नेक्स्ट, पैसेंजर ट्रांसपोर्ट सर्विसेज। अब देखो पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज में रजिस्टर्ड रेसिपिएंट्स के लिए location of the recipient, unregistered के लिए जहां से पैसेंजर चढ़ा है, एम्बार्क्स का मतलब जहां से पैसेंजर शुरू हुआ है अपनी जर्नी, ठीक है। Rules for issuance of rights to passage when boarding point is unknown. अब हो सकता है मेरे पास मेक माई ट्रिप का कोई वाउचर हो, ठीक है, या मेरे पास किसी कहीं का कहीं का, हाँ मेरे पास सपोज मेक माई ट्रिप का वाउचर है। अब मेक माई ट्रिप का वाउचर है, होगी वो पैसेंजर ट्रांसपोर्ट सर्विस ही एक तरह से, ठीक है। या सपोज आईआरसीटीसी का मेरे पास कोई कूपन है, ठीक है, आईआरसीटीसी का मेरे पास अब कूपन है तो मैं उसको किसी भी ट्रेन जर्नी में अप्लाई कर सकता हूं। तो कौन सी ट्रेन जर्नी में अप्लाई करूंगा ये तो पता ही नहीं चलेगा। तो if the address of the unregistered person is unavailable, is available in the records of the supplier, location of such unregistered person, in other cases location of supplier of services, ठीक है। तो अगर मेरे को राइट दिया जा रहा है, बोर्डिंग पॉइंट अननोन है, लेकिन मेरे को पैसेज का राइट दिया जा रहा है कि हाँ ठीक है तुम चाहो तो यहां पर चढ़ सकते हो। जैसे एयरलाइंस वालों के पास ऐसा होता है, जो इंडिगो वगैरह में काम करते हैं उन लोगों के पास ये अधिकार होता है, उन लोगों की एक सीट रिजर्व्ड होती है, ठीक है। तो वो लोग स्टाफ कोटा में अपने किसी भी रिलेटिव वगैरह को भी चढ़वा सकते हैं, ठीक है। तो एनीवे, तो यहां पर यही दिया हुआ है कि अगर राइट्स टू पैसेज का आपको इश्यू किया हुआ है तो फिर क्या होगा, if the address of the unregistered person is available, if the address of the unregistered person is available on the records, then location of the unregistered person, other cases location of supplier of services.
1211 service supplied on board a conveyance, service supplied on board a conveyance, ठीक है। पहले हम लोगों ने बात की थी goods supplied on board a conveyance, तो उसके लिए प्लेस ऑफ सप्लाई क्या थी, जहां से गुड्स चढ़े हैं। यहां पर अब सर्विस कैसे चढ़ेगी, ठीक है, कोई सिंगर है वो गाना गा रहा है वहां पर, तो सर्विस कैसे चढ़ेगी, तो initial scheduled departure point of the conveyance. बात एक तरह से वही हो गई कि जहां से आपने स्टार्ट किया, initial scheduled departure point applies to services offered on vessels, aircraft, trains or motor vehicles. Then we have telecommunication services. ठीक है, अब यहां देखो, services involving fixed line, leased and internet leased circuits, dish antenna etcetera, location of such fixed equipment. तो जहां पर अगर फिक्स्ड लाइन है, लीज्ड है, इंटरनेट लीज्ड सर्किट्स है, तो जहां पर वो, जहां पर ये फिक्स्ड इक्विपमेंट लोकेटेड है वहां पर हो जाएगा। मान लो ये मल्टीपल लोकेशंस पे स्पैंड है तो पॉइंट टू पॉइंट बेसिस पर देखा जाएगा, प्रोपोर्शनेट देखा जाएगा। तो if the leased circuit is installed in more than one state, each respective state or union territory based on the value of the service specified in the contract or agreement, ठीक है, तो या तो कॉन्ट्रैक्ट में मेंशन्ड हो और proportionately according to rule 6 of the IGST rules if there is no contract या agreement, या फिर अगर कॉन्ट्रैक्ट या एग्रीमेंट में वैल्यू स्पेसिफाइड नहीं है तो फिर इस रूल के हिसाब से होगा। और ये रूल क्या कहता है, based on the number of points within each state or union territory, ठीक है। तो ये क्वेश्चन में आपको दिया रहता है कि लीज, जो आपकी फिक्स्ड लाइन है, this is spanning these these many multiple states, और हर स्टेट में इतने इतने पॉइंट्स हैं, तो जितने पॉइंट्स होंगे उस हिसाब से आपको प्रोपोर्शनेट करना होगा। क्वेश्चंस दिए हुए हैं बुक में, ठीक है। Then you have postpaid mobile and internet services, तो location of billing address of the recipient and if the same is not available, location of supplier. तो billing address अगर mentioned है तो वो, otherwise location of supplier हो जाएगा। प्रीपेड मोबाइल या internet DTH services provided through selling agent, ठीक है, अगर प्रीपेड, प्रीपेड वाली सर्विसेज आपको दी जा रही हैं तो अगर सेलिंग एजेंट के थ्रू दी जा रही हैं, रीसेलर के थ्रू दी जा रही हैं, डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू दी जा रही हैं, तो address of such selling agent, reseller, distributor in the records of the supplier at the time of supply, या by any person to final subscriber, location where prepayment is received और प्लेस ऑफ सप्लाई और प्लेस ऑफ सेल ऑफ वाउचर्स, या when the payment is made through electronic mode, location of recipient in the records of supplier. तो ये कुछ चीजें जो आप लोगों को याद रखनी पड़ेंगी, इसमें कोई और ऑप्शन नहीं है। Other cases, address of the recipient in the records of the supplier and if the same is not available, location of the supplier. एक ही तरह की है मोटे-मोटी सारी चीजें, ठीक, ओके। आओ 12 12 financial and stock broking services. Financial and stock broking services में क्या हो गया, recipient's location as per service providers records, otherwise location of the service provider. तो अगर सप्लायर के पास वो है, आपका रिकॉर्ड है, आपका एड्रेस वगैरह मेंशन है तो वो, अदरवाइज जो जहां पर location of the service provider है वो। इंश्योरेंस सर्विसेज रजिस्टर्ड लोगों के लिए location of the recipient, unregistered लोगों के लिए as per recipient's location in the providers records. अब ये है काफी इंपॉर्टेंट सबसेक्शन 12(4।
एडवर्टीजमेंट सर्विसेज टू गवर्नमेंट, ठीक है। तो यहां पर प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगी, ईच स्टेट या union territory where the advertisement is disseminated, proportional to the services provided in respective locations. अब ये जो proportional to the services provided है, ये प्रोपोर्शन कैसे कैसे आएगा, इसके कई सारे केसेस यहां पर दिए हुए हैं। तो टाइप ऑफ एडवर्टीजमेंट है, क्या क्या वैल्यू मानी जाएगी, प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगी, एग्जाम्पल भी यहां पर दिया हुआ है। बुक में अगर आप देखोगे पूरा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन इसके बारे में दिया हुआ है अलॉन्ग विद क्वेश्चंस, ठीक है। तो देखो सबसे पहला है advertisement in newspapers and publications, ठीक है। तो अब यहां पर क्या हो गया कि आपने अगर न्यूज़पेपर में कोई एडवर्टीजमेंट दिया तो वो न्यूज़पेपर हर अलग-अलग स्टेट में जाएगा, तो हर स्टेट के न्यूज़पेपर के प्रिंटिंग प्रेस को आप कितना पैसा दे रहे हो, that will be the value of supply, that will be the value of service for each state, ठीक है। और अगर आपने किसी को क्या किया, जैसे यहां पर ABC advertises in various editions of the newspaper, ठीक है, तो आपने किसी एडवर्टाइजिंग एजेंसी को पैसा दिया, अब वो एडवर्टाइजिंग एजेंसी जिस जितनी वैल्यू का सर्विस प्रोवाइड करवा दिया अलग-अलग स्टेट्स में, उस वैल्यू के हिसाब से प्लेस ऑफ सप्लाई भी डिटरमिन होगी, उस वैल्यू के हिसाब से आपका जीएसटी का रेट भी निकल कर आएगा कि हर स्टेट में इतना इतना दिया हुआ है। Proportional to the editions published in different states या union territories based on payment, payment के बेसिस पर डिटरमिन होगा ये, ठीक है। Value of services, amount payable for publishing in each state या union territory edition. Advertisements to printed material, printed material मतलब क्या हो गया, ये आपके पैम्फलेट्स वगैरह हो गए, ठीक है। तो amount payable for distribution in each state या यूनियन टेरिटरी, तो ABC distributes pamphlets in Haryana, Uttar Pradesh and Rajasthan, ठीक है। तो proportional to distribution in each state या यूनियन टेरिटरी। सिमिलर टाइप की चीजें एग्जांपल्स के थ्रू जब आप लोग देखोगे ना बुक में, तो आपको और क्लैरिटी के साथ समझ में आएगा if you reading for the first time. अगर आप लोग पहले पढ़ चुके हो ऑफ कोर्स, क्योंकि ये रिवीजन सेशंस है तो यहां पर मैं एकदम डीप डाउन एग्जांपल्स आपके सामने नहीं ले सकता, तो यहां पर आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। Advertisement on hoardings excluding trains, advertisement on hoardings excluding trains. अगर होर्डिंग्स पर आप एडवर्टीजमेंट करवा रहे हो तो क्या होगा, तो amount payable for hoardings in each state, हर स्टेट की होर्डिंग्स पर आप जितना पैसा दे रहे हो वो। Example, ABC installs hoardings in major cities across different states, और यहाँ प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगा, based on the location of each hoarding in state या यूनियन टेरिटरी, ठीक है। अगर आप ट्रेन्स में एडवर्टीजमेंट करवा रहे हो तो क्या होगा, ratio of the track length in each state या union territory for that train, ठीक है। तो आपकी ट्रेन चल रही है यहां से, सपोज उत्तर प्रदेश से मेरे को दिल्ली जाना है, तो अब बीच में जो भी स्टेट्स पड़ेंगी, ठीक है, बीच में जो भी स्टेट्स पड़ेंगे, ऑल्दो बीच में कोई बहुत ज्यादा स्टेट्स पड़ती नहीं है, लेकिन सपोज मेरे को यहां से ट्रेन से मुंबई जाना है, तो बीच में जो भी स्टेट्स पड़ेंगे, प्रयागराज, उत्तर प्रदेश से महाराष्ट्र में जो जितने भी बीच में स्टेट्स पड़ेंगी ट्रेन ट्रैक में, तो हर स्टेट पे वो ट्रेन ट्रैक की लेंथ कितनी होगी उसके बेसिस पर वैल्यू डिटरमिन होगी, और उसी के बेसिस पर उतनी ही वैल्यू पर वो वाली प्लेस ऑफ सप्लाई के हिसाब से सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी लगेगा।
ABC places ads on a train traversing multiple states, तो proportional to the track length in each state या यूनियन टेरिटरी। नेक्स्ट देखो, advertisements on the back of utility bills, ठीक है, तो बिल्स के पीछे भी एडवर्टीजमेंट आता है, तो amount payable for ads on bills of each state और union territory proportional to consumers in each state या यूनियन टेरिटरी, ठीक है, तो कंज्यूमर्स के डेटा के बेसिस पे प्रोपोर्शनेट किया जाएगा। एडवर्टीजमेंट ऑन रेलवे टिकट्स, कभी-कभी रेलवे टिकट्स के पीछे भी एडवर्टीजमेंट्स होता है, होता ही है, आईआरसीटीसी के भी थ्रू अगर आप टिकट बुक करोगे तब भी वहां पर होगा। तो ratio of number of railway stations in each state या यूनियन टेरिटरी, तो अगर ट्रेन टिकट के पीछे एडवर्टीजमेंट है, ट्रेन टिकट पे एडवर्टीजमेंट है, तो फिर वो, अ, उस ट्रेन में आप देखोगे, ठीक है, जैसे वो ट्रेन टिकट है, सपोज यहां से बैंगलोर में जा रहा हूं, अब जितनी भी स्टेट्स हैं उन स्टेट्स में जितने रेलवे स्टेशंस हैं, जितने भी रेलवे स्टेशंस हैं उसके बेसिस पर वैल्यू डिटरमिन की जाएगी। तो ABC advertises on tickets sold in Madhya Pradesh and Chhattisgarh proportional to the number of stations in each state या यूनियन टेरिटरी। ईच स्टेट या यूनियन टेरिटरी की, अ, अ, ईच स्टेट या यूनियन टेरिटरी के नंबर ऑफ स्टेशंस पर डिपेंडेंट होगा ये। एडवर्टीजमेंट ऑन रेडियो स्टेशंस, तो amount payable to stations part of each state, ठीक है, तो जितना भी आप हर, हर रेडियो स्टेशन के लिए दोगे उतना वो हो जाएगा। ABC advertises on a radio station covering multiple states proportional to allocation for each state या union territory based on station coverage. Next, television channels based on viewership ratio in each state या यूनियन टेरिटरी. इस पर एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन बुक में दिया हुआ है, वो आपको करना ही करना है, ठीक है, वो करना ही करना है। टेलीविजन चैनल्स वाला बहुत तगड़ा क्वेश्चन है, आरटीपी का क्वेश्चन है। ABC advertises on a channel broadcasting in multiple states proportional to the viewership figures derived from Broadcasting Audience Research Council data. Advertisement in cinema halls, so payable to each cinema hall screen in, uh, in a state or union territory. ABC advertises in cinema halls in Chennai and Hyderabad proportional to cinemas in each state or union territory. Then we have advertisement on the internet. अगर आप इंटरनेट पे कर रहे हो तो, तो इंटरनेट के जितने भी सब्सक्राइबर्स होंगे हर स्टेट में उसके बेसिस पर वैल्यू डिटरमिन होगी और उसी के बेसिस पर प्लेस ऑफ सप्लाई। और अगर आप एसएमएस के थ्रू, अ, एडवर्टीजमेंट कर रहे हो तो based on telecom subscribers in each state या यूनियन टेरिटरी, क्योंकि एसएमएस किसको जाएगा, जितने भी सब्सक्राइबर्स होंगे उतने उन लोगों को एसएमएस जाएगा, तो उसके बेसिस पर यहाँ पर वैल्यू डिटरमिन होगी और उसी के बेसिस पर, अ, प्लेस ऑफ सप्लाई भी डिटरमिन हो जाएगी। अब क्लैरिफिकेशंस आए हैं एडवर्टीजमेंट सेक्टर को लेकर, ये भी अमेंडमेंट है, ठीक है। बुक में कुछ और क्लैरिफिकेशंस भी मैंने दिए हुए हैं, लेकिन वो आईसीएआई ने नोटिफाई नहीं किया, ठीक है। सरकार ने कुछ क्लैरिफिकेशंस दिए थे तो वो मैंने आपको बुक में दे दिए थे, I told you, क्योंकि बुक में, अ, बुक, अ, कब आई थी, स्टैट्यूटरी अपडेट रिलीज होने से पहले आई थी, तो बुक में मैंने कुछ और क्लैरिफिकेशंस भी दे दिए थे। लेकिन, अ, अ, अब मैं आप लोगों को जितना यहां पर कराऊंगा आपको उतना ही करना है, बाकी आप बुक में से क्रॉस आउट कर देना, ठीक है। आओ देखो, Clarification regarding place of supply in case of supply of services in respect of advertise, uh, advertising sector. ठीक है, अब दो केसेस यहां पर दिए हुए हैं, दो केसेस यहां पर दिए हुए हैं। मैं आपको पहले इन दोनों केसेस का जिस्ट बता देता हूं और उसके बाद फिर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि करना क्या है। ठीक है, पहला जो केस है, पहला जो, चलो मैं पढ़वाई देता हूं तो पढ़ के आपको थोड़ी और क्लैरिटी आएगी, अच्छे से आपको तभी समझ में आएगा। देखो, Advertising companies are often involved in procuring space on hoardings या billboards erected and mounted on buildings या land in different states from various suppliers vendors for providing advertising services to its corporate clients. ठीक है, तो अब ये लोग करते क्या हैं, ये लोग करते क्या हैं, कुछ एडवर्टाइजिंग कंपनीज होती हैं, ठीक है, और कुछ सप्लायर्स होते हैं जिनको हम लोग वेंडर्स बोलेंगे। ठीक, अब ये लोग क्या करते हैं, वेंडर्स से होर्डिंग्स और बिलबोर्ड्स की स्पेस को ले लेते हैं, ठीक है, और इस स्पेस पर ये अपने एडवर्टीजमेंट्स चलवाते हैं। There may be variety of arrangements between the advertising company and the and its vendors as below. अब देखो, there may be a case wherein there is a supply of space or supply of rights to use the space on hoarding a structure, immovable property belonging to the vendor to the client advertising company for display of their advertisement on the said hoarding या structure. ठीक है, यहां पर जो मेन मुद्दा है वो क्या हो रहा है, आप कोई चीज रेंट कर रहे हो, क्या रेंट कर रहे हो, आप स्पेस रेंट कर रहे हो होर्डिंग पर या स्ट्रक्चर पर, इमूवेबल प्रॉपर्टी पर वो लगा हुआ है होर्डिंग, ठीक है, उस होर्डिंग पर आप स्पेस को रेंट कर रहे हो। What will be the place of supply of services provided by the vendor to the advertising company in such a case? तो यहां पर बोला गया कि यहां पर इमूवेबल प्रॉपर्टी की तरह से इसको ट्रीट किया जाएगा और 12-3 लगेगा। 12-3 मतलब जहां पर इमूवेबल प्रॉपर्टी लोकेटेड है। I think this is common sense, ये समझ में आ रहा होगा, ठीक है, इसके लिए कोई अलग से क्लैरिफिकेशन की जरूरत नहीं थी, ठीक है। तो यहां पर क्या हो गया, इमूवेबल प्रॉपर्टी पर मैं स्पेस रेंट कर रहा हूं। सपोज मैं कह रहा हूं कि कर्नाटका में, कर्नाटका में इस वाली होर्डिंग पर मेरे को अपना एडवर्टीजमेंट चाहिए, ठीक है, तो अब सप्लाई कंज्यूम का हो रही है, कर्नाटका में हो रही है ना, तो प्लेस ऑफ सप्लाई कैसे डिटरमिन की जाएगी, 12-3 से डिटरमिन की जाएगी। 12-3 क्या कहता है कि जहां पर इमूवेबल प्रॉपर्टी लोकेटेड है, ठीक है। एक दूसरा केस यहां पर आया, इश्यू नंबर 1 तो ये हो गया, इश्यू नंबर 2 ये है कि मैंने किसी को बस बोल दिया कि सुनो ऐसा ऐसा करना है, ठीक है, अब तुम्हारी मर्जी, तुम जहां पर भी लगाओ, ठीक है। मैंने अपने किसी एडवर्टीजमेंट वाले एजेंसी को बोला कि मुझे कर्नाटका में चाहिए, मेरे को यहां चाहिए, मेरे को यहां चाहिए, यहां चाहिए, अब मुझे नहीं पता तुम कैसे करोगे, कहां करोगे, क्या करोगे, लेकिन तुम अपनी मर्जी से लगाओ। अब ऐसे केस में क्या मैं इमूवेबल प्रॉपर्टी को रेंट आउट कर रहा हूं? मतलब ही नहीं है। ऐसे में तो मैं उसकी साफ साफ एडवर्टीजमेंट सर्विसेज ले रहा हूं ना, तो अगर मैं उसकी एडवर्टीजमेंट सर्विसेज ले रहा हूं तो हमारा जनरल रूल जो था कि अगर रेसिपिएंट रजिस्टर्ड है तो location of the recipient, otherwise location of the supplier, तो यही हमारा प्लेस ऑफ सप्लाई हो जाएगा। इन दो चीजों को लेकर बस क्लैरिफिकेशन आया हुआ है, ठीक है। तो पहला है कि अगर आप इस इमूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर सिचुएटेड होर्डिंग्स वगैरह पर स्पेस को रेंट आउट करते हो तो फिर क्या होगा? तो फिर place of supply will be the location of such immovable property जहां पर होर्डिंग सिचुएटेड है, ऑब्वियसली। ठीक, देखो, the hoarding या structure erected on land should be considered as immovable structure or fixture as it has been embedded on earth. Further, place of supply of any service provided by way of sale of space of an immovable property or grant of rights to use an immovable property shall be governed by the provisions of section 12(3)A of the IGST Act. As per section 12(3)A of the IGST Act, the place of supply of services directly in relation to an immovable property, including services provided by architects, interior decorators, surveyors, engineers, and other related experts or estate agents, any services prov-, any service provided by way of grant of rights to use immovable property or for carrying out coordination of construction work shall be the location at which the place of property place, uh, uh, shall be the location at which the immovable property is located. Therefore, the place of supply of service provided by way of supply of sale of space on hoarding a structure for advertising or for grant of rights to use the hoarding or structure for advertising in this case would be the location where such hoarding or structure is located. ठीक, फिर मैंने आप लोगों को यहां पर अपने सिंपल टर्म्स में दिया हुआ है, since billboards are fixed to the ground, they are considered part of the immovable property like land or buildings. The place of supply in such, such cases is the place where the billboard is located. Simple. दूसरा इशू क्या हुआ? Again a very simple issue. There may be another case, there may be another case where the advertising company wants to display its advertisement on hoardings या billboards at a specific location availing the services of a vendor. जैसे मैंने कहा कि मेरे को कर्नाटका में चाहिए, लेकिन अब कहां वो तुम डिसाइड करो। The responsibility of arranging the hoardings या billboards lies with the vendor who may himself own such structure or may be taking it on rent or rights to use the basis, uh, use, uh, rights, uh, to use or right to use basis from another person. अब ये जो एडवर्टाइजिंग एजेंसी है ये लेगी इसका राइट, या तो इसके पास खुद से होगा या तो ये इसका राइट लेगी। The vendor is responsible for displaying the advertisement of the advertisement company at the said location. अब रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? एडवर्टाइजमेंट एजेंसी के वेंडर की है। During the entire time of display of the advertisement, the vendor is in possession of the hoarding or structure at the said location on which the advertisement is displayed, and the advertising company is not occupying the space of the structure. In this case, what will be the place of supply of such services provided by the vendor to the advertising company? In this case, as the service is being provided by the vendor to the advertising company and there is no supply of space या supply of rights to use the space on the hoarding or structure, uh, immovable property by the vendor to the advertising company for display of their advertisement on the said display, uh, board या structure, the said service does not amount to the sale of advertising space or supply by way of grant of rights to use the immovable property. ठीक है, तो यहाँ एकदम सिंपल है, यहाँ सिंपली मैं वेंडर की सर्विसेज ले रहा हूं, यहां मैं इमूवेबल प्रॉपर्टी को रेंट आउट नहीं कर रहा हूं। Accordingly, the place of supply of the same shall not be covered under section 12(3)A of the IGST Act. 12(3)A क्या था? इमूवेबल प्रॉपर्टी वाला।
Vendor is in fact providing advertisement services by providing visibility to an advertising company's advertisement for a specific period of time on a structure possessed या taken on rent by him at specified location. Therefore, such services provided by the vendor to the advertising company are purely in the nature of advertisement services, in respect of which place of supply shall be determined in terms of section 12(2 of the IGST Act, यानी वो जनरल रूल जो है, according to which the place of supply of services shall be the location of the recipient. ठीक है, location of the recipient, जो registered recipient होगा वो। In simple terms, since the advertising, since the advertising company isn't buying the space or rights to, uh, rights to the space directly, but instead just hiring a service to display its ads, the place of supply would be determined as per section 12(2, according to which the place of supply of services shall be the location of the recipient. अगर recipient registered है तो ठीक है, अब ये तो यहां पर लिखने से रह गया, अगर रेसिपिएंट रजिस्टर्ड है तो ये आप लोगों को Notes में लिखा हुआ वही मिल जाएगा, location of the recipient if the recipient is registered, otherwise the location of the supplier. ठीक है, 12(2 में यही तो था, 12(2 में यही तो था। जनरल रूल क्या है? जनरल रूल ये तो है, location of the recipient for registered persons या location of the supplier for unregistered persons where recipient's location is not known. ठीक है, तो यही वाली 12(2 में यही वाली चीज आ जाएगी, इसको मैं लिख दूंगा, जब आप लोग Notes डाउनलोड करोगे तो आप लोगों को वो अपडेटेड Notes मिल जाएंगे। ठीक है, एनीवे बाकी प्रोविजंस बस इतना ही था हमारा। तो, अ, ये वाली चीज ये हो गई, यहां पर आकर आपका अमेंडमेंट जो इसमें था वो खत्म हो जाता है प्लेस ऑफ सप्लाई से रिलेटेड। एक तो अमेंडमेंट 10(1 CA वाला हो गया और एक अमेंडमेंट ये दो क्लैरिफिकेशंस यहां पर आ गए हैं, मतलब एक ही क्लैरिफिकेशन है उसके अंदर इन दो इश्यूज का क्लैरिफिकेशन दिया हुआ है। ठीक है, तो यहां पर आपके प्लेस ऑफ सप्लाई के अमेंडमेंट्स आकर खत्म हो जाते हैं। कुछ और प्रोविजंस भी हैं, बड़े सिंपल सिंपल से प्रोविजंस हैं। सेक्शन 7(1 IGST act का सप्लाई ऑफ गुड्स इंटरस्टेट, तो क्राइटेरिया क्या है? Suppliers location and place of supply in different states. Notes क्या है? Focus on supplies within India. Basically हम लोग यहाँ पर इंडिया के ही अंदर की सप्लाईज के बारे में बात कर रहे हैं। फिर हमारे पास 7(3 है, तो supply of services interstate, suppliers location and place of supply in different states, focus on supplies within India. 7(5)C, supply of goods और services interstate, residual clause for supplies neither intrastate nor covered elsewhere in section 7(5 applies to both goods and services. ये सारी चीजें, इसको आप लोग अगर छोड़ भी दोगे तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। ठीक है, ये 7, 8, 9 वाले जो सेक्शंस हैं हम लोग पहले भी पढ़ते ही थे, चार्ज ऑफ GST में हम लोगों ने इनके बारे में बात की ही हुई है। ठीक है, ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। अरे सर ये तो बहुत सारे हैं, हाँ यार, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर, इसके अंदर इतने सारे केसेस हैं और अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस इन्वॉल्व हैं, तो हर कैटेगरी का क्वेश्चन यहां पर करना बहुत जरूरी है। और क्योंकि एक नया चैप्टर इंट्रोड्यूस हुआ है तो चांसेस हैं कि इससे आप लोग 4 टू 5 मार्क्स का क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो। ठीक है, इसी के साथ हमारा प्लेस ऑफ सप्लाई का रिवीजन यहां पर कंप्लीट हो जाता है। Let's get started with the discussion of exemptions from GST. अब मेरी बात जरा बहुत ध्यान से आप लोग सुनो।
ऑनेस्टली मैं आपको बताऊं, इसमें मेरे लायक, मेरे रिवीजन कराने लायक कुछ भी नहीं है इस चैप्टर में, ठीक है। मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूं, ठीक है। एक्चुअली इस चैप्टर के जो मेरे नोट्स हैं वो मैंने इस तरह से दिए हैं कि वो एग्जैक्टली एग्जाम ओरिएंटेड है। कैसे दिए हैं अगर आप देखो तो मैंने सारी की सारी चीजें ना टैब्यूलर फॉर्म में दी हुई हैं, ठीक है। हम लोगों को यहां पर जब इसका रिवीजन करना है या जब इस चैप्टर को पढ़ना है तो पूरा एग्जैक्टली एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ना है, ठीक है। और क्या होता है कि आप लोग जब इस चैप्टर को पढ़ना स्टार्ट करते हो ना तो बहुत डर लगता है, क्योंकि कंफ्यूजिंग कंफ्यूजिंग बहुत सारे इसमें एस्पेक्ट्स होते हैं, कई सारी चीजें एग्जेम्प्ट हैं, कई सारी चीजें टैक्सेबल हैं, कैसे याद रखें, कैसे होगा, क्या होगा वगैरह वगैरह, बहुत सारा कंफ्यूजन आता है, ठीक है। तो अब इसके लिए एक चीज तो यह है कि मैंने सारी की सारी सर्विसेज को, ये जो अगर आप मेरी बुक में देखोगे, ठीक है, so this is the book, right, this is my GST book. तो अगर आप सारी की सारी सर्विसेज को देखोगे, और वो नोट्स मैंने आप लोगों को यहां पर भी दिए हुए हैं, ठीक है, तो हर सर्विस में आपको ऐसी टेबल दिख जाएगी, राइट। जैसे यहां पर हम लोगों ने किया चैरिटेबल एक्टिविटीज। अब चैरिटेबल एक्टिविटीज में क्या-क्या चीजें हैं उसके बारे में बात कर ली, मीनिंग ऑफ चैरिटेबल एक्टिविटीज क्या-क्या है उसके बारे में बात कर ली। अब एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है वो क्वेश्चन कैसे आता है आप लोगों ने देखा होगा। तो एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है वो आपको एक लिस्ट ऑफ सर्विसेज देता है, ठीक है, और उसके आगे उनकी वैल्यूज दी हुई होती हैं और बताता है, वो पूछता है आपसे कि बताओ कितनी टैक्सेबल वैल्यू इसमें से आएगी, राइट। तो फिर आपको देखना होता है अच्छा ये एग्जेम्प्ट है, ये टैक्सेबल है, ये एग्जेम्प्ट है, ये टैक्सेबल है, और जो जो एग्जेम्प्ट होती हैं आप उसको इग्नोर करते हुए चलते हो, जो जो टैक्सेबल होती हैं आप उसको इंक्लूड करते हुए चलते हो, और फाइनली जो भी टैक्सेबल सर्विसेज होती हैं उनकी वैल्यूज को आप टोटल करते हो और ये आपकी टैक्सेबल वैल्यू ऑफ सप्लाई निकल कर आ जाती है, राइट। अब इसमें जो क्वेश्चंस आते हैं वो काफी बार जम्बल्ड अप आते हैं। इनफैक्ट मोस्टली जो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं वो जम्बल्ड अप क्वेश्चंस ही होते हैं, ठीक है। मैं आपको एक चीज अपनी रेगुलर क्लासेस में बताता हूं, अभी भी बता रहा हूं, 70% कोई भी बंदा बहुत आराम से ला सकता है इस क्वेश्चन में। ये जो क्वेश्चंस होते हैं ये 5 टू 7 मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। 5 नंबर का क्वेश्चन होता है, ऑन एन एवरेज ये 5 नंबर का क्वेश्चन आता है, ठीक है। 70% ऑफ 5 नंबर अगर आप देखो तो आपके 3.5 मार्क्स मिलते हैं। मतलब अगर 3 से 4 नंबर आप इस क्वेश्चन में लेकर आ रहे हो, इस चैप्टर में लेकर आ रहे हो, तो इट्स मोर देन इनफ। बहुत ज्यादा कि नहीं मेरे को 5 ऑन 5 ही लाने, उसके चक्कर में पढ़ने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, ठीक है। Because the more you try to memorise each and every little little aspect of this chapter, the more confused you will keep on getting, and इतना टाइम देना इस चैप्टर के लिए बिल्कुल भी वर्थ इट है नहीं, राइट। अगर आप आईसीएआई का स्टडी मटेरियल देख लो या आप कहीं पर भी कुछ भी देख लो तो सारी चीजें काफी जम्बल्ड अप तरीके से दी हुई होती हैं, ठीक है। जैसे अगर एजुकेशनल सर्विसेज स्टार्ट हुई तो वहां पर कुछ दिया होगा और फिर बट इसमें ये ये एक्सेप्शंस हैं, बट ऐसा है, बट वैसा है, बट वैसा है, तो याद रखना ना बड़ा कंफ्यूजिंग हो जाएगा कि हम ऑलरेडी एग्जेम्पशंस पढ़ रहे हैं, अब एग्जेम्पशंस के अंदर एक्सेप्शंस, इसका मतलब क्या है, एग्जेम्पशंस के अंदर एक्सेप्शंस का मतलब वो टैक्सेबल हो गया वगैरह वगैरह।
तो जो मेरे Notes हैं, मैंने सारी के सारी सर्विसेज में से एक एक एस्पेक्ट इस तरह से दिया हुआ है जैसा वो एग्जाम के क्वेश्चन में आने वाला है। जैसे grant of advertising rights to a person on the premises of charitable या रिलीजियस ट्रस्ट और on publications of the trust. अब ये यहां पर मैंने लिख दिया है, ये टैक्सेबल होगा। एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा आपको यही वाली लैंग्वेज मिलेगी, और अगर आपने इस तरह से प्रिपरेशन की हुई होगी ना, तो एग्जाम में जब भी कोई क्वेश्चन आएगा तो क्या आपको दिक्कत आएगी? बिल्कुल भी नहीं। आपको इसको पढ़ने का जो सबसे सही तरीका है वो पता है क्या है? ये टेबल मैंने दी हुई है हर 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 सर्विस के लिए, हर सर्विस के लिए ये वाली टेबल है, क्या टैक्सेबल है क्या एग्जेम्प्ट है, वो सारी की सारी चीजें यहां पर मैंने दी हुई है प्रॉपर टैब्यूलर फॉर्म में। आपको करना क्या है, आपको एकदम छोटे बच्चों की तरह से करना है। आपको एकदम छोटे बच्चों की तरह से जो सेकंड थर्ड क्लास के बच्चे होते हैं उनको याद करना होता है। आपको क्या करना है, ये जो टैक्सेबिलिटी वाला कॉलम है इस पर अपना हाथ रखना है, ठीक है। ये प्रिंट निकाल लो आप, या आपके पास बुक है तो बुक है तो बेस्ट है, ठीक है, बुक है तो बेस्ट है, बुक तो लेनी ही चाहिए क्योंकि क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपको बुक से ही करनी है, ठीक है। तो बुक में आपको क्या करना है, ये टेबल आपको मिल जाएगी, आप ये टैक्सेबिलिटी वाले कॉलम के ऊपर हाथ रखो, ठीक है, लेफ्ट वाले कॉलम से एक एक चीज पढ़ना स्टार्ट करो। और फिर मैं आपको जेन्युइनली बताऊं, सीरियसली बताऊं, अपनी अकल लगाकर, अपना दिमाग लगाकर, अपने दिल से पूछकर ये बताओ कि ये टैक्सेबल है या एग्जेम्प्ट है, और उसके बाद उसमें से चेक करते रहो, ठीक है। तो मैंने अगर इस टेबल के ऊपर अपना हाथ ऐसे रखा और मैं देख रहा हूं granting admission to events, function, celebration, shows against admission tickets और फीस, हम्म, टैक्सेबल होना चाहिए ये तो। एडमिशन टू इवेंट्स में ग्रांट कर रहे हो ना, इसमें चैरिटेबल क्या हो गया, ये तो टैक्सेबल है, ठीक है। Advancement of any other object of general public utility, any other object of general public utility, हो सकता है मेरे मन में आए कि यार ये तो एग्जेम्प्ट होना चाहिए, लेकिन जैसे ही मैं कॉलम के ऊपर से हाथ हटाऊंगा मुझे दिख जाएगा क्या कि ये टैक्सेबल है, और ये पॉइंट हो जाएगा मेरे लिए इंपॉर्टेंट, ये पॉइंट हो जाएगा मेरे लिए इंपॉर्टेंट। क्यों मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा? क्योंकि ये वाली चीज मुझे याद नहीं रही, ठीक है। एग्जाम में जब क्वेश्चंस आएंगे तो इन्हीं पॉइंट्स के बेसिस पर आएंगे। एग्जाम में कभी भी नहीं बोलेगा कि charitable, charitable organisation, charitable activities के ऊपर एक एसे लिख दो कि चैरिटेबल एक्टिविटीज में क्या एग्जेम्प्ट है क्या टैक्सेबल है। एग्जाम में कभी भी ये नहीं बोला जाएगा। एग्जाम में एक क्वेश्चन दिया रहेगा जिसमें बहुत सारी सर्विसेज दी रहेंगी, उसमें से आपको चूज करना होगा कि कौन सी टैक्सेबल है कौन सी एग्जेम्प्ट है। And the only way you will be able to do that question is if you practice it accordingly, right? Hence this table. अब इस टेबल में क्या होगा, आपने प्रिंट निकलवा लिया या आपके पास बुक है, आपने इस टेबल के ऊपर हाथ रखा टैक्सेबिलिटी पर, एक एक सर्विस आप पढ़ते गए, 70% ऑफ the times आप खुद देखना, जैसे इसमें कितने पॉइंट्स हैं, इसमें 11 पॉइंट्स है ना, मेरी गारंटी है 70% ऑफ द टाइम्स आपका आंसर सही होगा, 70%। अभी ये 11 पॉइंट्स हैं, 11 में से 70 आप देखो कितना आता है, 7.7 आएगा। 11 में से 70 कितना आएगा, 7.7 आएगा।
सेवन पॉइंट सेवन आ गया, मतलब सेवन आउट ऑफ इलेवन, हंड्रेड परसेंट मैं आपको बता रहा हूं, सेवन आउट ऑफ इलेवन आपका जवाब सही होगा। ठीक है, आप लोग जो पैनिक करते हो ना, वो उस चार पॉइंट्स के लिए पैनिक करते हो जो आपके हो नहीं पाए। मतलब जो थर्टी परसेंट आपसे नहीं हो पा रहा है आप उसके लिए पैनिक करते हो और उसकी वजह से आप इस पूरे चैप्टर में बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड करते हो और वो जो इतना ज्यादा टाइम आप स्पेंड कर रहे हो उसकी कोई जरूरत होती नहीं है। ठीक है, तो the best way to do is कि आप एक तो मान के चलो कि सेवेंटी परसेंट तो आपको आने ही आने हैं। अगर पांच या छह नंबर का क्वेश्चन आता है तो उसमें से सेवेंटी परसेंट जितना भी होता है, सेवन सिक्स फोर्टी टू हो जाता है, चार नंबर आपके आने ही आने। छह नंबर का क्वेश्चन है, चार नंबर आपके आने ही आने, और वो इस चैप्टर के लिए मोर देन इनफ है, उससे ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। इस चैप्टर को एक बार में कभी मत पढ़ना, ठीक है, क्योंकि अच्छा खासा बड़ा चैप्टर है, तो इस चैप्टर को एक बार में तो कभी मत पढ़ना, राइट। इसको आपको स्प्लिट कर करके पढ़ना चाहिए। स्प्लिट करके कैसे कि आज मैंने चार पांच सर्विसेज निपटा ली। जैसे अगर हम लोग ये रिविजनरी Notes देखें, ठीक है, तो ये पच्चीस पेजेस के Notes हैं, if I am not wrong, अट्ठाईस पेजेस के Notes हैं ये, ठीक है, सॉरी पच्चीस पेजेस के ही हैं, शुरू के तीन चार पेज तो ऐसे ही हैं, ठीक है, वो इंट्रोडक्शन और ये सब, तो पच्चीस पेजेस के Notes हैं। अब आप क्या कर सकते हो कि पांच दिन है आपके पास, ठीक है, पांच दिन में आप इस चैप्टर को डिवाइड कर दो कि मैं रोज पांच पांच पेजेस की सर्विसेज को याद करूंगा या रोज पांच पांच पेजेस की सर्विसेज को मैं रिवाइज करूंगा, ठीक है। अब आपने क्या किया, सपोज आज आपने पेज नंबर वन उठाया। अब पेज नंबर वन में आपने देखा चैरिटेबल एक्टिविटीज का ये चार्ट है, ये चार्ट तो ऐसे ही शोकेस के लिए, ठीक है। उसके बाद आपने मीनिंग ऑफ चैरिटेबल एक्टिविटीज फटाफट से अपने मन में दोहराई और उसके बाद आपने इन अदर एस्पेक्ट्स को रिवाइज करना शुरू कर दिया, ठीक है। फिर आप अगले वाले में गए, रिक्रिएशनल ट्रेनिंग और कोच, रिक्रिएशनल ट्रेनिंग और कोचिंग में गए, उससे रिलेटेड जितने भी जिस जितने टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में आते रहते हैं वो आपने taxable exempt, taxable exempt, taxable exempt इस तरह से करना शुरू किया, ये आपका होता गया। रिलीजियस सर्विसेज पर आ गए, कौन सी टैक्सेबल कौन सी एग्जेम्प्ट, ये सब आपने करना शुरू कर दिया, ठीक है। इस तरह से अगर आप रोज पांच पांच पेज करोगे, रोज पांच पांच पेज करोगे तो पांच दिन में सारा का सारा खत्म, पांच दिन में सारा का सारा खत्म। और जो जो सर्विसेज आप यहां से रिवाइज करते जाओ उसके हाथ की हाथ किताब से क्वेश्चंस करते रहो और प्रैक्टिस आ गई, ठीक है। जो जो सर्विस आप यहां से रिवाइज करते जा रहे हो उसके साथ के साथ आप किताब में से क्वेश्चन करते रहो। ट्रस्ट मी गाइस, एग्जेम्पशंस को लेकर मैं एज अ स्टूडेंट बहुत परेशान हुआ हूं, बहुत परेशान हुआ हूं। मैंने बहुत सारी रिविजनरी वीडियोस देखी हैं, बहुत सारा पता नहीं क्या क्या देखा है, लेकिन कभी कोई चीज फायदेमंद होती नहीं है, ठीक है। फायदेमंद क्या होता है कि आप खुद से इन सर्विसेज को करो, इस तरह से करो और आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो, ठीक है। अभी मैं भी यहां पर क्या करूंगा, मैं यहां पर एक एक चीज बोलता रहूंगा, हाँ ये टैक्सेबल है, ये एग्जेम्प्ट है, ये टैक्सेबल है, ये एग्जेम्प्ट है, उसके पीछे का कोई लॉजिक तो है नहीं, ठीक है। अब उसके पीछे मैं कोई लॉजिक तो दूंगा नहीं, या फिर मैं लॉजिक बना बना कर दे दूंगा, देखो ये काम आप अच्छा कर रहे हो तो इसमें ऐसा है। अब उसमें जो लिमिट्स आएंगी हजार रुपए से ऊपर, दस हजार रुपए महीने से ऊपर, हजार रुपए दिन से ऊपर, इसका मैं क्या लॉजिक दूंगा आपको, ठीक है। इसमें समझाने का भी कुछ नहीं है। पूरा का पूरा चैप्टर सिर्फ और सिर्फ याद करने का चैप्टर है। इसलिए मैं आपको अभी इस सेशन में याद करने के और इस चैप्टर को टैकल करने का तरीका बता रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है। रेगुलर क्लासेस में बताता ही रहता हूं, अभी मैं एक बार मैं फिर से बता रहा हूं। 25 पेज के रिविजनरी Notes हैं, 25 पेज के रिविजनरी Notes हैं, ठीक है। 5 पेजेस पर डे आप करो, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव, पांच दिन में आपका पूरा चैप्टर खत्म। जो जो सर्विसेज आपकी नहीं आ पा रही हैं, मतलब आपने यहां पर कवर करके, इसको कवर करके आप रिकॉल करने की कोशिश कर रहे हो, अगर आपको रिकॉल हो जा रहा है कि ये टैक्सेबल है, ये एग्जेम्प्ट है, वेरी गुड। अगर सही हो जा रहा है वेरी गुड, नहीं तो उसको इंपॉर्टेंट मार्क करते रहो, उसको इंपॉर्टेंट मार्क करते रहो। भाई साहब मेरी गारंटी है 5 दिन के अंदर अंदर ये चैप्टर आपका ऑन योर टिप्स होने वाला है, ऑन योर टिप्स, ठीक है। और जैसे जैसे एक सर्विस पूरी होती जाए वैसे वैसे किताब से क्वेश्चन करते रहो, वैसे वैसे आप लोग किताब से क्वेश्चन करते रहो, बात खत्म। तो इस चैप्टर का जो रिवीजन है, एज सच मैं कोई क्विक रिवीजन नहीं करा सकता, और आप लोग इस बात को अग्री करोगे कि इसमें मैं सिर्फ अगर बोलता रहूंगा ना कि ये टैक्सेबल होगा, ये एग्जेम्प्ट होगा, ये टैक्सेबल होगा, ये एग्जेम्प्ट होगा, उससे आपको चीजें याद थोड़ी होंगी। एक टाइम के बाद वो इतना मोनोटोनस साउंड करने लगेगा, because I face that, ठीक है, क्योंकि मैंने ये सारा फेस किया हुआ है इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूं। तो all you have to do is print out these notes, get the book, ठीक है। बुक से आपको क्वेश्चंस करने होंगे, क्योंकि जब आप क्वेश्चंस करोगे तो आपका कॉन्फिडेंस और ज्यादा बढ़ेगा, ठीक है। जब आप क्वेश्चंस करोगे तो आपका कॉन्फिडेंस और ज्यादा बढ़ेगा। अगर 70 से ऊपर आपका आ रहा है, और मैं आपको 70 का टारगेट दे रहा हूं, मैं आपको गारंटी से कह रहा हूं, 5 दिन अगर आपने मेरे कहे अनुसार इसको कर लिया ना, ठीक है, and it will hardly take your 20 minutes. अगर ये 5-5 पेज आप करते हो, या चलो ठीक है 25 पेजेस है ना, आप 5 नहीं 6 दिन 7 दिन 10 दिन में कर लो, रोज 2-2 3-3 पेजेस कर लो, क्या जा रहा है, ठीक है। Today we sitting at thirteenth of March, ठीक है। अगर आपने रोज 2-2 पेजेस 3-3 पेजेस भी कर लिए तब भी 10 दिन में हो गया ना आपका। और 10 दिन मतलब क्या, मार्च एंड से पहले पहले 25 मार्च तक हो गया, होली मनाओ फिर मजे से, ठीक है। 13 मार्च से आपने स्टार्ट किया, 23-24 मार्च तक अगर आपने इसको कंप्लीट भी कर लिया तो 25-26 की होली मनाओ ना आराम से, क्या जा रहा है। रोज थोड़ा थोड़ा करके इस चैप्टर को पढ़ना चाहिए, कभी भी एक साथ इस चैप्टर को नहीं पढ़ना चाहिए। थोड़ा थोड़ा करके जब आप इस चैप्टर को पढ़ोगे, साथ साथ इसके क्वेश्चंस लगाओगे, ट्रस्ट मी आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, and that is the only way that you can revise this chapter. मैं यहां पर बोलता रहूंगा, उससे कोई रिवीजन नहीं होने वाला है। जितने भी अमेंडमेंट्स हैं उनको मैंने यहां पर इनकॉर्पोरेट कर दिया है और वो बोल्ड में मेंशन है। तो मैं अभी आपको इस वाले सेशन में वो बोल्ड वाले जो अमेंडमेंट्स हैं वो मैं एक बार दिखा देता हूं, ठीक है, जिससे एक, एक थोड़ा सा उसमें एम्फेसिस आ जाता है, राइट, कि हाँ ये वाली चीज है, इसको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना ज्यादा है, तो वो एक तरह से इंपॉर्टेंट वाली चीज आ जाती है। बाकी इस वाले चैप्टर का रिवीजन आप लोगों को खुद ही करना पड़ेगा। इसमें समरी Notes मैं आपको दे चुका हूं, हाथ रखो, ये टैक्सेबल है, ये एग्जेम्प्ट है, ये टैक्सेबल है, ये एग्जेम्प्ट है। मैं बताऊं 50% चीजें तो दिल से आप एकदम सही बता लोगे, 50% चीजें दिल से सही बता लोगे, थोड़ी बहुत आपको याद करनी पड़ेंगी। जब पूरा कर लोगे 70% में मिनिमम बोल रहा हूं आपके आएंगे, ट्रस्ट मी। अगर आपने ऐसे 10 दिन लगाकर रोज 2-2 3-3 पेजेस भी कर लिए ना, आपके बहुत आराम से इसमें से 10 ऑन 10 आ जाएंगे, ठीक है। 100% इसके क्वेश्चन में आपके आ जाएंगे बहुत आराम से। It's not difficult at all, बिल्कुल इसमें लोड लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मैं आपको जो बोल्ड बोल्ड वाली चीज है वो बता दे रहा हूं।
जो अमेंडमेंट वाली चीजें, तो देखो जैसे ये होता है ना एग्रीकल्चरल सर्विसेज, अब इसमें ध्यान देना, एग्रीकल्चरल सर्विसेज में ये जो पॉइंट नंबर 10 है, एग्रीकल्चरल सर्विसेज में जो पॉइंट नंबर 10 है इस पे ध्यान दो। Processes carried out at an agricultural farm including tending, pruning, cutting, harvesting, drying, cleaning, trimming, sun drying, fumigating, curing, sorting, grading, cooling or bulk packaging and such like operations which do not alter the essential characteristics of agricultural produce but make it only marketable for the primary market. ये आपका exempt है, ठीक है। प्राइमरी मार्केट के लिए प्रोडक्ट को तैयार कर रहे हो एग्जेम्प्ट है, सेकेंडरी मार्केट के लिए प्रोडक्ट को तैयार कर रहे हो ये टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। ऑलराइट, एजुकेशनल सर्विसेज में देखते हैं, ये देखो ये एक नया आया है, ये एक नया आया है। Services by any authority, board और body set up by the central government और state government including national testing agency by way of conducting, uh, conduct of entrance examination for admission to educational institutions. तो आप लोगों को पता है CUET, अब CUET का एग्जाम कौन करवा रहा है? नेशनल टेस्टिंग एजेंसी करवा रही है। और CUET के एग्जाम से होता क्या है, कॉलेजेस में एंट्री होती है। तो ये जो CUET एग्जाम्स करवाता है ये कंप्लीटली एग्जेम्प्ट है, इस पर GST नहीं लगता है, <clears throat> इस पर GST नहीं लगता है, ठीक है। हेल्थ केयर में एज सच कोई अमेंडमेंट वगैरह है नहीं। गवर्नमेंट, अब देखो इधर ये इंपॉर्टेंट है, सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय गवर्नमेंट, ये काफी इंपॉर्टेंट है, इस पे ध्यान देना, ठीक है, इस पे ध्यान देना। गवर्नमेंट अथॉरिटी का मतलब क्या होता है, ये सारी चीजें तो आपको पता ही है। देखो services by government authority in relation to municipality functions, ये आपके एग्जेम्प्ट हो जाते हैं, ठीक है। गवर्नमेंटल अथॉरिटी का मतलब यहां पर दिया हुआ है, म्यूनिसिपैलिटी फंक्शंस आप लोगों को मालूम है, ये इसमें हम लोगों ने बात भी की हुई थी कॉन्स्टिट्यूशन के टू फोर्टी थ्री के अंदर जो म्यूनिसिपैलिटी को फंक्शंस दिए हुए हैं वो एग्जेम्प्ट है, और जो कॉन्स्टिट्यूशन के टू फोर्टी थ्री जी के अंदर जो पंचायत को फंक्शंस दिए हुए हैं वो भी आपके एग्जेम्प्ट हो जाते हैं। अब आगे देखो, services by government authority in relation to panchayat functions, ये एग्जेम्प्ट है, ये हम लोगों को मालूम है। Look at points 3, 4 and 5, look at points 3, 4 and 5, ध्यान देना। Services by Department of Posts and the Ministry of Railways, Indian Railways, effective from 20th October 2023, ये एक अमेंडमेंट आया हुआ है। तो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट्स जो भी सर्विसेज दे रहा है वो टैक्सेबल है, ठीक है। इसमें मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज यानी इंडियन रेलवेज भी जो सर्विसेज दे रही है वो भी टैक्सेबल है। Services in relation to aircraft और वेसल इनसाइड और outside the precincts of a port और एयरपोर्ट, वो भी आपका टैक्सेबल है। अब आप देखो ना, खुद रेलवे टिकट बुक करते हो GST लगता है ना यार, ठीक है। ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स और पैसेंजर्स, ये भी आपका टैक्सेबल हो जाता है। ये, ये तीन चीजें आपकी टैक्सेबल है। अब सुनना मेरी बात ध्यान से, Services provided by government, union territory, local authority to a business entity with aggregate turnover below the threshold limit for registration. Threshold limit for registration क्या है? गुड्स के लिए 40 लाख, सर्विसेज के लिए 20 लाख, ठीक है। Except services mentioned in points 3, 4 and 5, ये आपकी एग्जेम्प्ट हो जाती हैं। मतलब अगर गवर्नमेंट बिजनेस एंटिटी को, बिजनेस एंटिटी को सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, एक ऐसी बिजनेस एंटिटी को जो कि रजिस्टर्ड नहीं है, जो कि थ्रेशोल्ड फॉर रजिस्ट्रेशन मीट नहीं कर रहा है, तो ये सर्विसेज एग्जेम्प्ट हो जाती हैं एक्सेप्ट फॉर पॉइंट्स 3, 4 एंड 5, ठीक है। एक्सेप्ट फॉर पॉइंट्स 3, 4 एंड 5 मतलब डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट्स वाली सर्विसेज अगर बिजनेस एंटिटीज को मिलेंगी, even though the business entity doesn't meet the threshold criteria for registration, it will be taxable, ठीक है। सिमिलरली एयरक्राफ्ट या वेसल वाली सर्विसेज अगर गवर्नमेंट देगी बिजनेस एंटिटीज को, even if the business entities do not meet the criteria, the threshold criteria for registration, it will still be taxable. And similarly transport of goods और पैसेंजर्स वाला भी टैक्सेबल हो जाएगा। जो अमेंडमेंट आया है ना, वो ये आया है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज वाला, ठीक है। तो सिमिलरली ये आपका पॉइंट नंबर 16 भी देखो, services provided by government local authority to another government या local authority except points mentioned in 3, 4, 5, तो ये भी आपका एग्जेम्प्ट है, ठीक है। इधर देखो, I think that's it, yes that's it, ठीक है। तो ये सारी चीजें, बस आपको इतना ध्यान रखना है कि यहां पर ये आपका ministry of railways, Indian railways यहां पर ऐड हुआ है and this is effective from twentieth of October 2023, ठीक है। ये आपको यहां पर याद रखना है। इसके बाद ये देखो, ये this is an important amendment, services provided to government, uh, या यूनियन टेरिटरी या local authority, and this is very important, point number 9। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आने ही वाला है, पक्का पक्का इससे रिलेटेड क्वेश्चन आने वाला है। Services provided to a governmental authority, मतलब आप गवर्नमेंटल अथॉरिटी को सर्विस दे रहे हो, कैसी सर्विसेज दे रहे हो? वाटर सप्लाई की सर्विसेज दे रहे हो, पब्लिक हेल्थ की सर्विसेज दे रहे हो, सैनिटेशन एंड कंजर्वेंसी की सर्विसेज दे रहे हो, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की सर्विसेज दे रहे हो, स्लम इंप्रूवमेंट एंड अपग्रेडेशन की सर्विसेज दे रहे हो, नाइनटीन्थ अक्टूबर ऑनवर्ड्स। अगर आप ये सर्विसेज नाइनटीन्थ अक्टूबर के बाद दे रहे हो, ठीक है, sorry twentieth October onwards, notification आया था 19 अक्टूबर को and this is effective from twentieth October. अगर आप सरकार को ये सारी सर्विसेज दे रहे हो ट्वेंटियथ अक्टूबर ऑनवर्ड्स, तो ये सर्विसेज एग्जेम्प्ट है, आप पर GST नहीं लगेगा, ठीक है। तो ये पांच सर्विसेज आपको याद रखनी है, water supply, public health, public health, sanitation and conservancy, solid waste management और स्लम इंप्रूवमेंट एंड अपग्रेडेशन। ये पांच चीजें आप लोगों को याद रख के चलनी है, ठीक। इसके बाद आज सच कोई दिक्कत नहीं है।
पैसेंजर ट्रांसपोर्ट सर्विसेज में ये पॉइंट नंबर 5, ये एक अमेंडमेंट है, इसको देखो। Transportation taking place over predetermined route on a predetermined schedule in non-air conditioned contract carriage, ये आपका एग्जेम्प्ट हो जाता है। Therefore, engagement of non-air conditioned contract carriages by firms for transportation of their employees to and from work is exempt. ठीक है, तो नॉन एसी की अगर प्री डिटरमिन्ड, जैसे होती है ना कि जो, अ, कंपनीज होती हैं वो अपने एम्प्लॉइज को pickup and drop facilities provide करती हैं, तो अगर वो नॉन एसी में प्रोवाइड कर रही हैं तो ये क्या हो जाता है, ये एग्जेम्प्ट हो जाता है, ये एग्जेम्प्ट हो जाता है। गुड्स ट्रांसपोर्टेशन में ये है, एक ये है satellite launch services supplied by all other entities, ये आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा। बाकी इसमें कुछ खास नहीं है और, और कोई खास अमेंडमेंट मेरे हिसाब से तो, मेरे ख्याल से तो नहीं आया हुआ है। कुछ एक आध दो चीजें और हैं, रुक जाओ उसको देखते हैं। ठीक है, एक आध दो बोल्ड वाले पॉइंट्स और हैं, वहां मैं वो मैं आप लोगों को बता देता हूं। उसके बाद आप लोग देख रहे हो किस तरह से यहाँ पर सारी की सारी चीजें टैब्यूलर फॉर्म में दी हुई हैं और एग्जैक्टली ऐसा ही क्वेश्चन उठकर आता है एग्जाम में। ठीक है, एग्जैक्टली इसी तरह से एग्जाम में क्वेश्चन उठकर आता है कि ये ये सर्विस है, बताओ ये टैक्सेबल है एग्जेम्प्ट है। तो मतलब instead of giving it in a paragraph manner या कुछ, ये टैबुलर फॉर्म में दिया ना, इससे याद रखने में बड़ी आसानी होगी। And if you skip on a certain point, if you miss out on a certain point, आप उसको वहीं पर मार्क कर सकते हो कि ये इंपॉर्टेंट है। और जैसे जैसे एक चीज होती जाए साथ साथ उसका क्वेश्चन करते रहो, बढ़िया हो जाएगा काम। Trust me guys, this is the only way you can excel at this exemptions वाला चैप्टर। मैं खुद एज अ स्टूडेंट बहुत परेशान रहा हूं और जब मैंने ये किया है तभी मैं भी अपने स्टूडेंट के टाइम पे कायदे से कर पाया था। ठीक है, ये भी हो गया। ये अब देखो, ये अदर एग्जेम्प्ट सर्विसेज में एक ही point number 3, this is important, this is new, this is an amendment. Services by way of renting of residential dwelling for use as a residence. ठीक है, रहने के लिए अगर आप घर दे रहे हो तो वो एग्जेम्प्ट होता है। रहने के लिए अगर आप घर दे रहे हो, सर्विस दे रहे हो रेंटिंग करने के लिए, अ, मतलब अगर आप रहने के लिए घर किराए पर दे रहे हो तो ये एग्जेम्प्ट है, इस पर GST नहीं लगेगा, except where the residential dwelling is rented to a registered person. लेकिन अगर आप रेजिडेंशियल ड्वेलिंग एक रजिस्टर्ड पर्सन को दे रहे हो, मतलब मैं ca Nishant Kumar, अगर क्योंकि मैं रजिस्टर्ड हूं, क्योंकि मैं रजिस्टर्ड हूं GST में, तो अगर मैं किराए पर घर लेने जाऊंगा तो मुझे GST देना पड़ेगा। For the purpose of exemption under this entry, this entry shall cover services by way of renting of residential dwelling to a registered person where the registered person is proprietor of a proprietorship concern and rents the residential dwelling in his personal capacity for use as his own resident. ठीक है, <coughs> तो ये, अ, ये कवर हो जाएगा। And such renting is on his own account and not that of proprietorship concern. ठीक, ये भी बात यहां पर हो गई है। ठीक है, बाकी आप लोग इस चैप्टर को आराम से करो, जैसे मैंने आप लोगों को बताया, आराम से 10 दिन लगा कर करो, रोज दो दो तीन तीन पेजेस करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपका हार्डली 15 से 20 मिनट अगर आप दोगे ना तो ये वाला चैप्टर होगा। अगर आप ये कोशिश करोगे, ये सोचोगे कि सारा का सारा मैं एक ही दिन में कर लूंगा, तो नहीं होगा, ठीक है। और रोज क्या करो, पिछला वाला साथ साथ रिवाइज करते रहो, तो रोज आप क्यूम्युलेटिवली जब रिवाइज करोगे ना तो फिर आपका ये बढ़िया हो जाएगा 10 दिन के अंदर अंदर, ठीक। मतलब आज आपने 2 पेज किए तो कल जो आपको नए वाले 2 पेज करने हैं तो वो नए 2 पेज के साथ साथ पुराने वाले 2 पेज रिवाइज करो। फिर परसों आप ये 4 पेजेस रिवाइज करो, 2 और नए पेज करो, फिर उसके अगले दिन ये पूरे 10 पेजेस रिवाइज करो, ये मतलब पूरे 8 पेजेस रिवाइज करो एंड सो ऑन, ठीक है। इस तरह से आपको करना होगा, तभी ये वाला चैप्टर आपको अच्छे से दिमाग में बैठेगा और साथ साथ क्वेश्चंस आप लोग करते रहोगे तो ये आपका हो जाएगा, ठीक है। चलो sir, let's start with the discussion of on time of supply, ठीक है। तो टाइम ऑफ सप्लाई बेसिकली ये आपको बताता है कि कब माना जाएगा कि सप्लाई हुई है, ठीक है, कब माना जाएगा कि सप्लाई हुई है। इससे इसकी इंपॉर्टेंस क्या है कि जब आपकी सप्लाई होती है तभी GST अट्रैक्ट होता है, ठीक है। तो GST के लिए जो टैक्सेबल इवेंट है वो क्या है, वो सप्लाई है। तो सप्लाई कब हुई है अगर हमें ये पता चलेगा तभी हम बता पाएंगे कि GST कब लगाना है, ठीक है। तो गुड्स के लिए अलग है, सर्विसेज के लिए अलग है। पहले हम लोग बात कर रहे हैं फॉरवर्ड चार्ज के बारे में। फॉरवर्ड चार्ज के लिए अलग है, रिवर्स चार्ज के लिए अलग है, गुड्स के लिए अलग है और सर्विसेज के लिए अलग है, ठीक है। आओ तो पहले हम लोग डिस्कस करते हैं फॉरवर्ड चार्ज वाला। तो time of supply when taxes paid under forward charge. Goods के लिए क्या हो गया, गुड्स के लिए earlier of the following, earliest of the following क्या, date of issue of invoice by the supplier और the last date on which he is required to issue invoice under section 31, ठीक है, या फिर date on which the supplier receives the payment. अब पेमेंट में क्या होगा, या तो entering the payment in the books of accounts और crediting the payment in the bank account whichever is earlier with respect to that supply. मैं आपको सिंपल भाषा में इसको बता देता हूं, ठीक है, मैं आपको सिंपल बताता हूं। आपको क्या करना है, इनवॉइस और रिसीट व्हिचएवर इज अर्लियर, ठीक है, हमेशा इतना आपको ध्यान रखना है, इनवॉइस और receipt whichever is earlier. Time of supply अगर आप लोगों को निकालना है तो हमेशा क्या करो, date of invoice, date of invoice या date of receipt of payment, date of receipt of payment, date of receipt of payment whichever is earlier, ठीक है। अब डेट ऑफ इनवॉइस में क्या हो जाएगा, डेट ऑफ इनवॉइस या तो actual date of issue of invoice, actual date, या फिर last date on which invoice should have been issued, ठीक है, आखिरी डेट जब इनवॉइस इशू हो जानी चाहिए थी, तो इन दोनों में से जो भी अर्लियर होगा वो आपका डेट ऑफ इनवॉइस आ जाएगा, ठीक है। डेट ऑफ रिसीट हम क्या मानेंगे, या तो मैंने अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एंट्री कर दी है, ठीक है, या तो मैंने अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एंट्री कर दी है, या फिर मेरे बैंक अकाउंट में पेमेंट क्रेडिट हो चुका है, ठीक है। तो इन दोनों में से जो भी अर्लियर होगा वो डेट ऑफ रिसीट हो जाएगी। तो अब इसको पढ़ो फिर से, date of issue of invoice by the supplier or the last date on which he is required to issue the uh, uh, required under section 31 to issue invoice with respect to the supply, या फिर date on which supplier receives the payment, entering the payment in the books of accounts or crediting of payment in the bank account whichever is earlier with respect to that supply, ठीक है। तो इनवॉइस और रिसीट whichever is earlier. अभी हम लोग ये भी बात करेंगे कि last date of issue of invoice होती क्या है, ये जो सेक्शन 31 है ना कि last date of issue of invoice है क्या, इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। अब देखो, इस रूल के हिसाब से अगर मेरे को पेमेंट पहले मिल गया तो सप्लाई मान लिया जाएगा, टाइम ऑफ सप्लाई वो हो जाएगा। लेकिन एक आई थी नोटिफिकेशन नंबर 66, एक आई थी नोटिफिकेशन नंबर 66 बाई 2017, इसने कहा था कि गुड्स के केस में अगर आपको कुछ भी एडवांस मिल रहा है तो आप उसको इग्नोर कर सकते हो। जब उस एडवांस के अगेंस्ट में आप एक्चुअल सप्लाई दोगे तभी आपका टाइम ऑफ सप्लाई माना जाएगा। ठीक है, मैं रिपीट कर रहा हूं, जनरल रूल क्या कहता है, इनवॉइस और रिसीट व्हिचएवर इज अर्लियर। इस रूल के हिसाब से अगर पेमेंट मेरे को पहले मिल गया, अगर मेरे को पेमेंट पहले मिल गया और मैंने इनवॉइस नहीं जनरेट की या मैंने अभी सप्लाई भी नहीं की, एडवांस मिल गया, तो वो भी टैक्सेबल होना चाहिए, वो भी कायदे से टैक्सेबल होना चाहिए था। तो इसके लिए एक नोटिफिकेशन नंबर 66 बाई 2017 आई थी जिसने कहा था कि नहीं, अगर गुड्स के केस में आपको एडवांस मिल रहा है तो आप उसको इग्नोर कर दो, जब भी आप उसके अगेंस्ट में सप्लाई करोगे तभी आप उसको टाइम ऑफ सप्लाई आपका वही माना जाएगा। ठीक है, तो देखो, In case of supply of goods by a registered person under forward charge, excluding composition supplier, GST is to be paid on outward supply of goods on the date of issue of invoice or the last date on which the invoice ought to have been issued in terms of section 31. ये था नोटिफिकेशन नंबर 66 बाई 2017। ये नोटिफिकेशन आई थी कब? 15 नवंबर 2017 को ये नोटिफिकेशन आ गई थी। ठीक है, लेकिन अब यहां पर एक ट्विस्ट आया है, यहां पर एक अमेंडमेंट आया है, एक नई नोटिफिकेशन आई है, नोटिफिकेशन नंबर 50 बाई 2023, नोटिफिकेशन नंबर 50 बाई 2023, और ये कहती है कि फर्स्ट अक्टूबर से अगर आपको स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स के लिए एडवांस मिल रहा है, अगर आपको स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स के लिए एडवांस मिल रहा है तो time of supply will be the date of receipt of advance. ठीक है, नॉर्मल गुड्स के लिए नहीं, सिर्फ स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स के लिए। और हम लोगों को मालूम है ना स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स क्या होते हैं, तो वो, वो भी इसी बार का अमेंडमेंट है। ठीक है, तो स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स कौन से हो गए? लॉटरी, बेटिंग, गैम्बलिंग तो थे ही पहले से, हॉर्स रेसेस, कसिनोज और ऑनलाइन मनी गेमिंग, ये छह अभी आपके स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स हैं। तो अगर इन छह स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स के अगेंस्ट में आपको एडवांस मिल रहा है तो जिस दिन आपको एडवांस मिला वही दिन आपका टाइम ऑफ सप्लाई हो जाएगा। बाकी, बाकी सभी गुड्स के केसेस में अगर आपको एडवांस मिला है तो ये टाइम ऑफ सप्लाई नहीं होगा। ठीक है, तो उस वाले एडवांस को आपको इग्नोर करना होगा। लेकिन अगर इन स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स के अगेंस्ट में आपको इनवॉइस मिल, आपको अगर एडवांस मिल रहा है तो जिस दिन आपको एडवांस मिला वही आपका टाइम ऑफ सप्लाई हो जाएगा। ठीक है, जो आईसीएआई का स्टैट्यूटरी प्रोविजन है, सॉरी, जो आईसीएआई का स्टैट्यूटरी अपडेट है, उसमें ये वाली नोटिफिकेशन वैल्यू ऑफ सप्लाई वाले चैप्टर के अंदर दी हुई है, जो कि मेरे हिसाब से नहीं होना चाहिए था। मेरे हिसाब से this is an amendment specifically related to time of supply, क्योंकि यहाँ पर ये एडवांस मनी रिसीव्ड के टाइम ऑफ सप्लाई के बारे में बात हो रही है। ठीक है, तो जब आप आईसीएआई का स्टैट्यूटरी अपडेट देखोगे तो आपको टाइम ऑफ सप्लाई के अंदर कोई अमेंडमेंट नहीं मिलेगा, लेकिन जब आप वैल्यू ऑफ सप्लाई वाला देखोगे तो वहां पर आपको ये वाली नोटिफिकेशन मिल जाएगी। बट मेरे हिसाब से ये टाइम ऑफ सप्लाई के थ्रू पढ़ाना चाहिए था, साथ पढ़ाना चाहिए, तो मैंने आपको टाइम ऑफ सप्लाई के साथ पढ़ा दिया। ठीक है, ये तो हो गया आपका गुड्स के लिए टाइम ऑफ सप्लाई। अब गुड्स के केस में इनवॉइस कब रेज करनी चाहिए? तो नॉर्मल केसेस में बिफोर और at the time of removal of goods for supply to the recipient, whether supply includes movement of goods, whether supply involves movement of goods और delivery of goods और making available thereof to the recipient in any other case. ठीक है, मतलब क्या हुआ, नॉर्मल केसेस का मतलब क्या हो गया कि मैं कोई सामान आपको बेच रहा हूं, ठीक है, तो अगर गुड्स का मूवमेंट इन्वॉल्व है, मतलब गुड्स का मूवमेंट इन्वॉल्व मतलब एक जगह से दूसरी जगह गुड्स को भेजना है, तो ऑन और बिफोर, मतलब बिफोर या at the time of removal, या तो रिमूवल के पहले या तो रिमूवल के समय मुझे इनवॉइस बनाकर दे देनी चाहिए। लेकिन अगर मान लो गुड्स मेरे को आपकी साइट पर पहुंचाकर असेंबल करवाने, जैसे मैं यहां पर हमेशा पेपर फ्राई का एग्जांपल देता हूं कि पेपर फ्राई से जब बेड मंगाया तो वो लकड़ी के पार्ट्स भेज देते हैं और यहां पर अपने बंदे भेजते हैं और यहां पर उसको असेंबल करवाते हैं। तो बेड भी है तो गुड्स, लेकिन उसका मूवमेंट इन्वॉल्व नहीं था, मतलब एज इट इज बना बनाया बेड मूव नहीं हो रहा है, बेड के पार्ट्स मूव हो रहे हैं और यहां पर आकर उसकी असेंबली की जा रही है। तो ऐसे केस में क्या हो गया, जब असेंबली की गई उस दिन या उससे पहले इनवॉइस रेज हो जानी चाहिए, ठीक। कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स अगर है, कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स का मतलब क्या होता है, जैसे पाइपलाइन वाला होता है जहां पर सक्सेसिव स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स आते हैं और कंटिन्यूअसली आपको गुड्स का सप्लाई होता रहता है। तो in case of continuous supply of goods where successive statements of accounts or successive payments are involved, the invoice shall be issued before or at the time each successive uh, statement is issued or as a case may be each such payment is received. तो इसमें मैंने आपको बताया था जैसे गैस की पाइपलाइंस वाला सिस्टम कई सारे शहरों में लगा हुआ है, राइट। तो उसमें क्या हो गया कि बंदा आएगा आपके घर पे, गैस का मीटर लगा हुआ है, उस मीटर से रीडिंग लेगा और उसके बाद उसके बेसिस पर वो स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट इशू करेगा, ठीक है। और दूसरी चीज क्या हो गई, या कि हम ही लोग उसको हर मंथ कुछ लमसम पैसा देते रहे, ठीक है, स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट के थ्रू वो एडजस्ट होता रहेगा, राइट। तो अगर उसको पेमेंट पहले मिल गया तो वो उसको तब इनवॉइस इशू कर देनी चाहिए, या अगर उसने अपना स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट भेजा तो जब भी वो स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट भेजेगा तो उसको इनवॉइस इशू करनी होगी, ठीक है। ध्यान रखो ये time limit for raising invoices है, ठीक है। जो time of supply for goods है वो वही है, इनवॉइस अगर टाइमली इशू हो गई या फिर इनवॉइस या फिर रिसीट, which ever is earlier, ठीक है। तो अगर इनवॉइस आपने टाइमली इशू कर दी तो डेट ऑफ इनवॉइस, अगर इनवॉइस आपने टाइमली इशू नहीं की तो फिर last date on which the invoice should have been issued by section 31, as per section 31। तो यहां पर हम लोग वो चीजें पढ़ रहे हैं कि लास्ट डेट जब आपकी इनवॉइस इशू हो जानी चाहिए एज पर सेक्शन 31, ठीक, ये हो गया। गुड्स सेंट ऑन सेल और अप्रूवल बेसिस, इसकी इनवॉइस कब इशू होनी चाहिए? इसकी इनवॉइस इशू होनी चाहिए अर्लियर ऑफ द फॉलोइंग में, बिफोर और at the time of supply, date on which the recipient accepted. Sale of sale और अप्रूवल बेसिस पर अगर आप गुड्स को सेंड कर रहे हो तो फिर इनवॉइस कब इशू हो जानी चाहिए, जिस दिन उस बंदे ने जो रेसिपिएंट है उसने गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है, उस दिन इनवॉइस इशू हो जानी चाहिए, या फिर six months from the date of removal, six months from the date of removal, जिस दिन गुड्स का रिमूवल हुआ उसके छह महीने के अंदर अंदर, उसके छह महीने तक अगर उसने एक्सेप्ट नहीं किया, मान लो रेसिपिएंट ने छह महीने तक एक्सेप्ट नहीं किया तो छह महीने के इमीडिएट अगला दिन जो भी होगा उस दिन इनवॉइस इशू हो जानी चाहिए, ठीक है, उस दिन इनवॉइस आपकी इशू हो जानी चाहिए। I hope this is clear, right. So this was time limit for raising invoices, right. और ये था हमारा time of supply forward charge में जब गुड्स के बारे में बात आ रही है तो, ठीक है। अब यहां पर रिवर्स चार्ज के बेसिस पे, रिवर्स चार्ज में क्या होगा उसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे, पहले अब हम लोग आते हैं सर्विसेज पर।
ठीक है, कि time of supply in case of services क्या होगा। अभी तक हम लोग time of supply for goods बात कर रहे थे, तो डेट ऑफ इनवॉइस और last date of issue of invoice whichever is earlier, या फिर receipt of payment whichever is earlier. ठीक है, तो इनवॉइस और receipt whichever is earlier. Invoice के लिए क्या डेट लेगी, या तो एक्चुअल डेट ऑफ इनवॉइस अगर इनवॉइस टाइमली इशू हो गई तो, नहीं तो last date on which the invoice should have been issued. Date of receipt हम लोग क्या लेंगे, जिस दिन बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एंट्री की या फिर जिस दिन बैंक में पेमेंट आ गया। नॉर्मली नोटिफिकेशन नंबर 66 बाई 2017 के हिसाब से जो एडवांस मनी रिसीव होता है गुड्स के केस में उसको हमें इग्नोर करना होता है, जब एक्चुअल सप्लाई देते हैं तभी उसका टाइम ऑफ सप्लाई माना जाता है। लेकिन अभी नोटिफिकेशन नंबर 50 बाई 2023 में ये अमेंडमेंट आ गया है। क्या अमेंडमेंट आया है कि अगर आपको एडवांस मनी रिसीव होता है फॉर स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स, जो छह स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स हैं, लॉटरी बेटिंग गैम्बलिंग पहले से थे, कसिनोज, हॉर्स रेसेस और ऑनलाइन मनी गेमिंग, ठीक है, ये छह स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स के लिए अगर आपको एडवांस मिलता है तो इनके लिए time of supply will be the date on which the advance money is received. What is the time limit for issue of invoice? अगर गुड्स का मूवमेंट इन्वॉल्व है तो ऑन और बिफोर the time before removal. अगर गुड्स सिर्फ आपको असेंबली करवानी है तो फिर क्या हो जाएगा, जिस दिन असेंबल हुआ या तो उस दिन या तो उस दिन से पहले। अगर goods continuous supply of goods है तो फिर क्या हो गया, कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स के केस में पेमेंट अगर मिल गया तो आप इनवॉइस इशू कर दो, या फिर सक्सेसिव स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट जब आप इशू कर रहे हो तो आप इनवॉइस को इशू कर दो। और सेल ऑफ गुड्स और अप्रूवल, रिटर्न, रिटर्न और अप्रूवल के बेसिस में क्या था कि जब रेसिपिएंट ने गुड्स को एक्सेप्ट किया तब आप इनवॉइस भेज दो, तब आप इनवॉइस को इशू कर दो, या फिर रिमूवल के छह महीने बाद आप इनवॉइस को इशू कर दो। ठीक है, ये था time of supply of goods along with the invoicing provisions for goods as per section 31 under forward charge. ये फॉरवर्ड चार्ज की बात थी। सर्विसेज के बारे में बात करते हैं तो invoice issued within time period prescribed under section 31, तो time, time limit for issue of invoice क्या है सर्विसेज के लिए, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। अगर इनवॉइस टाइमली इशू हो गई तो, अगर इनवॉइस टाइमली इशू हो गई तो date of issue of invoice या date of receipt of payment whichever is earlier. ठीक है, अगर इनवॉइस टाइमली इशू हो गई तो date of issue of invoice या फिर date of receipt of payment whichever is earlier. Receipt में वही हो जाएगा, या तो मैंने अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एंट्री कर दी या तो मेरे बैंक अकाउंट में पेमेंट आ गया तो। ठीक है, यहां पर एडवांस मनी रिसीव्ड को हम इग्नोर नहीं करते हैं, यहां पर अगर एडवांस मनी मिल गया तो उसको टैक्सेबल कर देते हैं। ठीक, अगर इनवॉइस टाइमली इशू नहीं हुई तो, अगर इनवॉइस टाइमली इशू नहीं हुई तो गुड्स के केस में क्या था, अगर इनवॉइस टाइमली नहीं इशू होती थी तो हम कहते थे last date on which the invoice should have been issued. यहां पर क्या है, अगर इनवॉइस टाइमली इशू नहीं हुई तो date of provision of service या date of receipt of payment whichever is earlier. ठीक है, date of provision of service या date of receipt of, date of receipt of payment whichever is earlier. ठीक है, when the above events are unascertainable, ना तो इनवॉइस की डेट पता चल पा रही है, ना तो date of provision of services पता चल पा रही है, तो हम देखेंगे कि रेसिपिएंट ने अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में कब उन सर्विसेज की रिसीट मेंशन की हुई है।
ठीक है, हम देखेंगे कि रेसिपिएंट ने अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में कब वो सर्विसेज की रिसीट मेंशन की हुई है, वो आपका टाइम ऑफ सप्लाई मान लिया जाएगा। ठीक है, अब सेक्शन 31 के हिसाब से time limit for issue of invoice क्या होती है? देखो, नॉर्मल केसेस में बिफोर और after the provision of service but within 30 days from the date of supply of service. ठीक है, तो मैंने सप्लाई, मैंने सर्विस का सप्लाई किया, या तो सप्लाई करने से पहले मैं इनवॉइस दे दूं, ठीक है, या फिर डेट ऑफ सप्लाई, जिस दिन मैंने सर्विस को सप्लाई किया उसके 30 दिन के अंदर अंदर मेरे को, मेरे को इनवॉइस दे देनी होती है। ठीक है, 30 दिन के अंदर अंदर मेरे को इनवॉइस दे देनी होती है। हाँ, लेकिन अगर मैं बैंक या कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हूं तो सर्विस सप्लाई करने के 45 दिन तक भी मैं इनवॉइस को रेस कर सकता हूं। ठीक है, अगर कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस होता है, अगर कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस होता है तो क्या होता है, अगर ड्यू डेट, अगर due date of payment contract से एसर्टेनेबल है तो जो भी ड्यू डेट ऑफ पेमेंट है उससे पहले पहले इनवॉइस इशू हो जानी चाहिए। ठीक है, अगर due date of payment contract से आप पता नहीं लगा पा रहे हो तो फिर the invoice shall be issued before और at the time when the supplier of service receives the payment. तो पेमेंट मिलने से पहले या पेमेंट मिलते समय आपको इनवॉइस रेज कर देनी चाहिए। Where the payment is linked to the completion of an event, where the payment is linked to the completion of an event, इसका मतलब क्या हो गया कि सपोज आप मेरे से क्लासेस ले रहे हो और मैं आपसे कह, हमारा शुरुआत में अग्रीमेंट है कि हर चैप्टर कंप्लीशन के बाद आप मेरे को सपोज लेट्स से 500 रुपए दोगे, ठीक है, तो जितना भी हमारी फीस है उसको हमने चैप्टर बाय चैप्टर डिफाइन कर रखा है कि इतने चैप्टर कंप्लीट होने के बाद आप मेरे को इतनी फीस दोगे, इतने चैप्टर कंप्लीट होने के बाद आप मेरे को इतनी फीस दोगे। तो जैसे ही वो चैप्टर कंप्लीट होगा I have to raise an invoice accordingly. ठीक है, the invoice shall be issued on or before the date of completion of that event. ये हो गया। फॉरवर्ड चार्ज में सर्विसेज वाली चीज आ, आ, समझ में आ गई है। ठीक है, फॉरवर्ड चार्ज में सर्विसेज वाली चीज समझ में आ गई है। अगर इनवॉइस टाइमली इशू हो गई तो इनवॉइस और रिसीट व्हिचएवर इज अर्लियर। अगर इनवॉइस टाइमली इशू नहीं हुई तो date of provision of service और रिसीट व्हिचएवर इज अर्लियर। ठीक है, date of provision of service और receipt whichever is earlier. Continuous, अच्छा बस और तो कुछ नहीं है। हाँ, when the above events are not ascertainable तो फिर हम देखेंगे कि रेसिपिएंट ने अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में कब रिसीट ऑफ सर्विसेज मेंशन कर रखा है, वही आपकी टाइम ऑफ सप्लाई हो जाएगी। Now what are the time limits of issue of invoices? Normal cases में सर्विस प्रोवाइड करने से पहले या फिर प्रोवाइड करने के 30 दिन के अंदर अंदर इनवॉइस इशू हो जानी चाहिए। बैंक्स वगैरह के लिए 45 दिन का समय यहां पर दिया हुआ है। अगर कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विसेज है तो हम देखेंगे क्या, आ, आ, क्या कॉन्ट्रैक्ट से डेट्स एसर्टेनेबल है, डेट ऑफ पेमेंट क्या हम लोग कॉन्ट्रैक्ट से एसर्टेन कर सकते हैं, अगर हाँ तो डेट ऑफ पेमेंट से पहले या उस दिन को आपको इनवॉइस इशू कर देनी चाहिए। अगर डेट ऑफ पेमेंट एसर्टेनेबल नहीं है तो जब पेमेंट मिले तब इनवॉइस को इशू कर दो, या फिर अगर डेट ऑफ पेमेंट लिंक्ड है कंप्लीशन ऑफ सर्टेन इवेंट से तो जैसे जैसे वो इवेंट्स कंप्लीट होते हैं वैसे वैसे आप इनवॉइस इशू करते जाओ।
ठीक है। Time of supply when tax is payable under reverse charge. Reverse charge में क्या हो गया, गुड्स के केस में देखें अर्लीएस्ट ऑफ द फॉलोइंग, तो date of receipt of goods और date of payment as entered in the books of accounts by the recipient और the date on which the payment is debited from his bank account whichever is earlier, और thirty first day from the date of issue of invoice by the supplier. ठीक है, अब रिसीट, अब रिवर्स चार्ज में है क्या कि मैं गुड्स खरीद रहा हूं, मैं गुड्स खरीद रहा हूं और मुझे ही GST पे करना है। ठीक है, अब ऐसे में टाइम ऑफ सप्लाई क्या होगा, जिस दिन मेरे को गुड्स मिले या तो वो, ठीक है, या जिस दिन जिस दिन मैं गुड्स खरीद रहा हूं ना तो मैं अब पेमेंट करूंगा, अब पैसा मुझे मिलेगा नहीं, अब मुझे पैसा देना होगा। तो या तो जिस दिन मैंने अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में पेमेंट एंटर किया, या जिस दिन मेरा बैंक अकाउंट डेबिट हुआ। ठीक है, अभी तक हम लोग बात कर रहे थे जिस दिन मेरा बैंक अकाउंट क्रेडिट हुआ नॉर्मल फॉरवर्ड चार्ज में, अभी हम बात करेंगे जिस दिन मेरा बैंक अकाउंट डेबिट हुआ। ठीक है, या तो वो, या फिर thirty first day from the date of issue of invoice by the supplier. मेरे सप्लायर ने इनवॉइस इशू कर दी, उसके इकतीसवें दिन पर टाइम ऑफ सप्लाई आ जाएगा। इनमें से जो भी अर्लीएस्ट होगा वो मेरा टाइम ऑफ सप्लाई आ जाएगा। ठीक है, सर्विसेज में देखें तो earliest of the following date of payment as entered in the books of accounts and the recipient of the recipient और the date on which the payment is debited from his bank account whichever is earlier. मतलब ये जो यहाँ पर पॉइंट टू था यही यहाँ का पॉइंट नंबर वन हो गया। ठीक है, और दूसरा sixty first day from date of issue of invoice by the supplier, यहां थर्टी फर्स्ट डे था और यहां सिक्सटी फर्स्ट डे आ गया है। ठीक है, यहां date of receipt of services नहीं है क्योंकि सर्विसेज तो आप थ्रू आउट भी ले सकते हो। ठीक, where the above events are not ascertainable, the time of supply shall be the date of entry in the books of accounts of the recipient of supply. ठीक, ये तो वही बात है। अब देखो, import of services from associated enterprises, अगर आप एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस से सर्विसेज को इंपोर्ट कर रहे हो तो date of entry in the books of accounts of the recipient और the date of payment whichever is earlier. ठीक है, date of entry in the books of accounts या फिर date of payment whichever is earlier, ये आपका हो जाता है। अगर हम लोग वाउचर्स के बारे में बात करें तो गुड्स और सर्विसेज में वाउचर्स की एक ही बात है, आ, मतलब टाइम ऑफ सप्लाई के प्रोविजन एकदम सेम है। गुड्स के लिए ट्वेल्व फोर और सर्विसेज के लिए थर्टीन फोर। तो बड़ा सिंपल है, देखो अगर आपको जब भी वाउचर मिला और सप्लाई उससे एसर्टेनेबल है तब तो जिस दिन इशू वाउचर इशू हुआ वही डेट आपका टाइम ऑफ सप्लाई हो जाएगी। बाकी केसेस में अगर आपको एक जनरल वाउचर दे दिया, जैसे Amazon gift card is a general voucher, अब आप उससे अमेजॉन में कुछ भी खरीद सकते हो, राइट। तो जिस दिन आपने वाउचर को रिडीम किया वो आपका टाइम ऑफ सप्लाई हो जाएगा। ठीक, रेजिडुअल केसेस में क्या हुआ, रेजिडुअल केसेस में अगर आप अपना रिटर्न पीरियोडिकली फाइल कर रहे हो तो date of filing such return ये आपका टाइम ऑफ सप्लाई हो जाएगा। बाकी केसेस में date of payment of tax यही आपका टाइम ऑफ सप्लाई हो जाएगा। ठीक है, अगर मान लो आप कुछ इंटरेस्ट, लेट फी, पेनल्टी वगैरह लगाते हो तो जब भी ये वाला एक्स्ट्रा पैसा आपको रिसीव होगा, आप सप्लायर हो तो जब भी ये एक्स्ट्रा पैसा आपको रिसीव होगा, इंटरेस्ट, पेनल्टी, लेट फी वगैरह, तभी ये टाइम ऑफ सप्लाई हो जाएगा। इतना सा था टाइम ऑफ सप्लाई। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ये आप लोग यहां पर कर सकते हो। अगर ये सेशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा सेशन कैसा लगा। Thank you, take care, bye bye.